हलो प्यारे बच्चों और दोस्तों मैं सर्वेस कुमार देच्छित आज आपके लिए लेके आया हूँ वन सौर्ट में आइनिक इक्लूब्रियम देखो यार उम्मीज सीरीज बहुत तेजी से आंगे बढ़ रही है और अब फिनिस लाइन को टच करने वाली है कमेश्टी में देख कि नीग सीरीज में जो उमीज जगाई गयी है उस उमीद को आप हमेशा जगाय रखो उर इसको उमीद को किस May convert करो उम्मीद को convert करो success में इससे select होकर तो अब आप लोग की बारी है क्यों मैंने अपना अपना रोल जो अपना रोल है वो कम से कम 80% तक अदा कर दिया है ठीक है मेरे सिर्फ दो से तीन चैप्टर अब रहे गए तो इसलिए ध्यान नक्किए अब आपकी बारी है ठीक है बॉ दोगे तो selection पक्का है जब हम लोग मिलेंगे तो आप white color के coat में रहोगे और हम लोग अपनी black color के टीशेट में रहेंगे पीडवलू की ठीक है तो इस उम्मीद को जगाय रखिए जी जान लगा के पढ़िए अब आपकी बारी आ गई है हम लोगों की बारी लगभग खतम होने वाली है क्यों क्योंकि 80% के आसपास तक का slavers खतम हो गया है तो आपका काम है maximum practice करना maximum test देना जैसे आप ये चेक कर सक को कि हां यार हम selection की ओर जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं सभी बच्चों से request है मेरी मैं पांच मिनट आ लूँगा फिर क्लास चालू करूंगा सभी बच्चों से request है कि जैसे ही स्लेवर्स खतम हो जाए वो कम से कम 30-40 mock test paper जरूर दे फुल स्लेवर्स के 30-40 mock test paper जरूर दे या किसी test reach को join करें ठीक है क्यों क्योंकि कौन बताएगा कि आप select है रहे हो या नहीं भाई self analysis जो होता है उसमें error कम से कम 20% का होता है बच्चा सोचता है मेरे 6500-700 number आ जाएंगे मगर paper देने जाओ तो कम से कम उसमें 80-100 number कमाते है तो तुम्हें कौन बताएगा कि तुम्हारे 700 number आ रहा है या नहीं कौन बताएगा तुम तुम्हारे पास अभी इतना knowledge नहीं है क्यों क्यों क्योंकि तो जो self analysis तुम करते हो उसमें error का percentage बहुत जादा है around 20% के आसपास तो फिर कैसे पता चलेगा कि हम selection के आसपास हैं selection वाले criteria को cross कर गए यह बताता है full flavor test यदि लगाता है आपके full flavor test में number आ रहा है तो इसका मजब तुम select होगे या selection के पास में हो और नह select नहीं होगे तुम्हें पढ़ना पड़ेगा तभी number आइंगे तुम यह देश्क्यूज दोगे कि नहीं आरा आज हमने याला chapter नहीं पढ़ा इसलिए number कमा गए आज हमने chemistry रिवाइस नहीं कि इसलिए number कमा है थोड़ी बायो कम रिवाइस की इसलिए number कमा है तो जब final paper होग तब भी तुम्हारा excuse यही होगा मगर इस excuse के साथ तुमने satisfy किसको किया है अपने को अपने के साथ मतलब खूद के साथ एक छलावा किया है क्यों कि तुम्हें पहले से पता था कि number इसलिए कमाया है क्योंकि हमने पढ़ा ही नहीं किये मगर तुमने क्या किया अपने मन को बैलाने के लिए यह एक कहानी रची और यही कहानी जाकर गारजन को भी चिपका दी यह कहानी टीचर पर नहीं चिपकती है टीचर सब जानते वो इस बात पर विश्वास नहीं करते हैं कि उंको पता है कि जो पड़ेगा उसके नमबर आएंगे तो ध्यान लखिए आपका काम स्टार्ट हो गया है अब हम लोगों काम धीरे-धीरे कम हो रहा है काम बढ़ रहा है अब लेवर को खूब अच्छे से पेपेर करेंगे और कम से कम 30-40 मौक टेश्ट पेपर दीजिए ठीक है अब मौक टेश्ट पेपर से एनलीसिस कैसे की जाती है इसकी कहानी हम लोग को नेक्स क्लास में डिसकस करेंगे आज हम लोग चैप्टर को अब इस्टार्ट करते हैं ठीक है चलो आइने के क्लूब्रियम देखो एक अच्छा चैप्टर है इससे कोश्चन आने की प्रॉवल्टी हाई रहती है ठीक है यह मान के चलो सॉल्बिल्टी प्रोड़क्ट और प सबसे पहले हम कुछ बेसिक बाते करेंगे ठीक है और वह बेसिक बाते हैं इसलिए थोड़ा फास्ट भी चलेंगे तो देखो सबसे पहले आपको बताते हैं एसिड और बेस थियोरी एसिड बेस थियोरी के बारे में डिसकसन करते हैं कि acid base theory क्या है तो आप सभी बच्चों को पता है कि acid base theory हमारे पास क्या है तीन है तीन acid base theory में हम लोगों ने divide किया है मतलब acid और base को classify करने की हमारे पास total तीन theory है कौन कौन सी है देखो एक एक करके इनको discuss कर देते हैं देखिए हमारे पास acid और base को divide करने की define करने की जो तीन theory है वो theory कौन सी है मेरे प्यारे बच्चों उनको जड़ा ध्यान दिजिए अ कि acid और base का सबसे पहले classification किस ने किया आरीनियस भाई साब ने किया है तो हमारे पास पहली theory जो है वो आरीनियस theory है या आरीनियस concept है कि दूसरी प्यारे बच्चों किस ने बताया दूसरी acid और base को define किया किस ने बोस्टन और लोरी दो फ्रेंड थे ठीक है उन्होंने उन्होंने बताया कि acid क्या होता है बेस क्या होता है फिर last and final यह क्या है लवाईस concept इन्होंने बताया acid और base क्या होते हैं तो सबसे पहले हम लोगों को यह क्योंकि बेसिक चीजे हैं सबसे पहले आई आरीनियस थियोरी में क्या कहा गया इन्होंनों प्यारे बच्चों बताया कि acid जो होते हैं वो होते हैं जो प्रोटॉन देते हैं प्रोटॉन गिवेन इन वाटर जो वाटर में प्रोटॉन देते हैं वो एसिड है इनसे पूछा गया बेस कौन होते हैं तो उन्होंने का यार जो वाटर में ओचाइन छोड़ते हैं वो बेस होते हैं इन वाटर आरीनियस थियोरी के इसाब से क्या था है पीं आस्ट है जो वाधर में चैर चोड़ते हैं और बेस वह जो वाधर में आज होड़ते हैं इन से बोला गया और जपिका दो तो इनोंने का यार बिल्कुल जरूर बता आ थेंगे देखो इनों क्या बता है इन्होंने का देखो यार यह एसले जब इसको पानी में डाला जाएगा तो यह क्या छोड़ा है है एक छाइन रिलीस कर रहा है इसलिए यह एसी तरह इन्होंने यह भी बात बताई कि देखो यार यह चनो थ्री है पानी में डाला इस ने क्या रिलीस किया इसलिए यह क्या है यह बेश तो लोगों ने का ठीक यार आप कहा रहा है हो माल लेते हैं इन्हों ने फिर बैस के भी स्जापसरी आचाइन उसू कर रहा है इसलिए चलुचा गया यह बता दो तो इन्हों कहा कि यह बताया इनोंने और इस तरह से कि यह देखो कि इसको इनोंने क्या कहाँ गाहा क्यों क्योंकि वाटर में यह क्या जोड़ते है हो एच चाएन छोड़ते हैं इसलिए इनको बेस कहा अधी आर अरीनियस ने rocky बात को वह सा और आंगे बहाई इसी बात को थोड़ा सा और आंगे बढ़ाया फिर न कि RED मॉटीफाइड अझा अधित पॉस्त आरीनियस ने अपने कॉंसेप्ट को थोड़ा सा मॉडिफाई किया क्या मॉडिफाई किया जरा देखो आरीनियस ने अपने कॉंसेप्ट को थोड़ा सा जाके मॉडिफाई किया और क्या मॉडिफिकेशन किया इन्हों ने इस बार कहा acid वो होते हैं जो hydronium ion छोड़ते हैs water में hydronium hydronium in water इस बार इनोंने hn नहीं कया इस बार इनोंने कहां की acid वो molecule है जो water में hydronium ion छोड़ते हैं तो लोगों का मतलब क्या है इसका तो उन्होंने बताया कि ह ऊचाइन जू होता है वाटर में एक जिश्ट नहीं करता है यह नहीं करता है यह को में वाटर के पास जैसे यह जाता है तो इसका हाई हला जाता है हैं और हाइड़ेशन होके वो इस तरह का मालीक्यूल आयन बना लेता है इस तरह कि यह हाइड्रेटेट और ऑफ हाइड्रोजन है हाइड्रेटर अ आयन और हाइड्रोजन इध और इसी में जब X की वैलू one डालोगे तो यह आ है यह देखो ऐसे और इसी को कहा जाता है हाइड्रोनियम ऐन ऐसे और जब एक्स की वैलू टू डालोगे तो यह आ जाएगा और यह देखो कितना हो गया चार एक पांच और ओटो तो अपने मौडिफाइड फॉर्म में हरेनियस ने बताया कि एसिड वो होते हैं जो वार्टर में क्या करते हैं हाइड्रोनियम ऐन रिलीस करते हैं तो पूछा गया इस बार नई कॉंसेप्ट की क्या दिरूरत है आपने अपने कॉंसेप्ट को चेंज क्यों किया तो उन्होंने का इसलिए चेंज किया क्योंकि वार्टर में एक्जिस्ट नहीं करता है वो हमेशा water में hydrated form exist करता है और hydrated form में maximum amount में किसमें hydronium में में इस वजह से उन्हेंने अपने concept को modify किया acid वाले को base वाला उनका अभी भी वही था उनसे पूछा गया base कौन होते हैं तो उन्होंने अभी भी बताया oh and given in water बेस के definition अभी भी वही बताई यह concept था आरीनियस का तो आरीनियस concept में क्या होते acid कौन है जो hydronium पानी में देते हैं बेस कौन है जो ओचान पानी में देते फिर बात आई ठीक है भाई आप कह रहे हो तुमाल लेते फिर दूसरा concept आया बोस्टन और लोरी इस concept में क्या बताया गया इस concept में कहा गया इन्हों ने कहा आइसिड वो माली क्यों है जो एचान इस्टू करते है एचान गीवेन इन वाटर कि इसी बात को इन्हों ने ऐसे कहा एचान डोनर इसको ऐसे लिखो इन्हों ने ऐसे कहा एचान डोनर आर्कॉड एसेंट और बेस किसको कहा इन्हों ने कहा एचान एक साइप्टर और बेस मतलब इन्हों ने ऐसेड और बेस दोनों की स्यान की रस स्क्राइंघ idag यह नेका डोनary वो एसिद है और जो है लेते हैं वो बेस है सिंपल सी बात है इनसे पुछा गया वैरी गुडियार कितनी सिंपल डिफनीशन दिये तो जरा बताओ एक्जामपल तो इन्हों इन्हें एक्जामपल बता दिये कि देखो यार यह सील है यह क्या कर रहा है प्रोटान डोनेट कर रहा है ना चेक करो तो यह क्या है ऐसे यह क्यों क्योंकि यह प्रोटान डोनेट कर रहा है किसमें एचाइन डोनर इन वार्टर अब इसी तरह से इन स इसे ही को आप हाइड्रोनियम आयन कहते हो ति इन्होंने का बताओ इसने क्या किया है इसलिए क्या है है क्या वाग inacid और आथ यह थनोंने to Rolanda इन से पूछा गया आने वेच्प्रीन कर देखो तो और इसी कर देंगे ऐसे इनोंने यह फ्ट्वयर्टेंट कर दिया यह इत्या को है हें उस्चा यह क्या हुवा तो इन्होंने बताया देखो यह ओअच है इसने क्या क्या वाटर से प्रोटॉन ले लिया अब वाटर से प्रोटॉन ले रहा है तो कैसा हो गया बेस हो गया एचायन एसेप्टर बेस एचायन डोनर एसिड तो इस वज़े से इनके इसाब से यह बेस हो गया क्यों क्योंकि यह वाटर से प्रोटॉन गेन कर रहा है ऐसे तो इन्हों एक और concept दिया वह हम लोगों को ध्यान नखना चाहिए वो concept क्या है उसको बताते हैं a acid based a acid base कांजूगेट पेर क्या बताया हो गया जड़ा देखो यह क्या होता है एसको समझाते हैं देखिए एस बात को समझाते हैं इसको बताएं बोष्टन और ने एक मस्पेम अपने competency के बढ़ाया उन्हों ने का देखो यार जब कोई acid एक proton issue करता है तो वो एक anion generate करता है जब कोई acid एक proton issue करता है तो वो एक anion generate करता है यदि आप इसको acid बोलते हो इस anion को आपको बोलना पड़ेगा conjugate base इन्होंने ये बत बता है कि जब कोई acid proton issue करता है तो वो एक anion generate करता है उस anion को इन्होंने का conjugate base acid और conjugate base के बीच में ध्यान नखिएगा एक proton का difference होता है acid और conjugate base के बीच में हमेशा एक proton का difference होता है ध्यान नखिएगा ठीक है यहाँ पर मैं note डाल के लिख दे रहा हूं only one proton difference between acid and its conjugate base acid और उसके conjugate base के बीच में सिर्फ एक proton का difference होता है ठीक है जैसे गौर्स देखिए मैंने का यह carbonic acid है यह water में ऐसे आइनाइज हुआ यह देखो ऐसे अब बताओ इसका यह acid है तो इसका conjugate कौन होगा यह एक proton का difference होता है acid base pair इनको बोलते हैं और यह हमसे पूछा जाएगा कि इसका conjugate बताओ तो concept ध्यान लखना एक proton का difference है अब जैसे यह further ionize हो जाए तो यह आगया अब यह दोनों भी acid base pair हो गया क्यों इसने एक proton का difference है यह नहीं तो acid और उसका conjugate base का पेर बनाओ तो carbonic acid का pair कौन होगा conjugate base कौन होगा यह होगा carbonic acid का conjugate base कौन होगा HCO3 होगा अरे यहां बोलो ना यार एक proton का difference है कि नहीं क्या यह carbonic acid का conjugate base क्या होगा carbonic acid और यह होगा ओकोसटान का नहीं होगा क्योंकि 2 proton होना बोले अचाहिए लोगत आई लोगत बीच में proton का डिफरेंस होगा यह बात पूछि जाएगी तुमसे घ्जञत कोश्चनों में ध्यान नखिएगा पेपर में आती है तो एसीड बेस कांजुगेट पेर समझे जब एसीड एक प्रोटॉन रिलीस कर देगा तो उसका करस्पॉंडिंग जो कटाइन होगा एनाइन होगा वह कांजुगेट बेस बोला जाएगा अच्छा जब आप जिद कर रह हुआ इसने प्रोटौण गें कर लिया भाइब भाइबेस अथे प्रोटौन गें करेंग ना यार Enjoy और क्या बना दिया निलिनियम आयन यह क्या है बिष जो इसका कंजुगेट कै ौश कर dal को कं संगेट कर ऐस होगा याइं के बात हिए बीच में एक ही प्रोटॉन का डिफ्रेंस होगा चाहे वह वो और चाहे वो base acid pair हो, base acid pair है, दोनों के बीच में कितने का proton का difference, एक, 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 एक proton का difference हो, ठीक है, इतनी बात समझ पा रहा है, कैसे करनी है, अच्छा, अब कहानी को थोड़ा सा और आंगे खीशते हैं, यह देखो, अब concept number third, इन्हों ने क्या बताया, इन्हों ने कहा कि यार, acid वो होते हैं, जो lone pair को accept करते हैं, lone pair का मत्तब होता है, दो electron, ठीक है, lone pair को क्या करते हैं, accept करते हैं, तो lone pair acceptor are called, Lewis acid, और lone pair donor are called, Lewis base, यह क्या होते हैं, यह lone pair donor होते हैं, यह देखो, जो lone pair donate करेगा, वो Lewis base होगा, और जो lone pair accept करेगा, वो Lewis acid होगा, इनके हिसाब से यह बाते हैं, तो इनसे पूछा गया, कि यार, बताओ ज़रा, example, example दो, तो इन्होंने देखो दिया, ammonia, ammonia, lone pair donate कर रहा है, तो यह क्या है, Lewis base है, ऐसे, और यह देखो, गौर समझे, ammonia, lone pair donate कर रहा है, और BF3 lone pair ले रहा है, तो यह lone pair donor है, और यह देखो lone pair क्या है, lone pair acceptor है, donor वाला क्या बोला जाएगा, base बोला जाएगा, यह हो गया, लूइस base और acceptor वाला क्या बोला जाएगा, acid बोला जाएगा, तो यह हो गया, Lewis acid, पच्चों को एक प्रॉब्लम रहती है हम कैसे पकड़ेंगे तो जरा गौर से मेरी बात को समझना जो भी लूइस एसिड होते हैं उनके पास ये चीजे होती है लूइस एसिड जो होंगे उनके पास क्या होगा आउक्टेट कंप्लीट नहीं होगा एलक्ट्रॉन ना कि दूसरी बात इनके पास बै के आर्बिटल होते हैं आता है यह इनकी कंडिसन है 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 पहली बात इनके पास अलभे इनन वे तो तो नहीं होगा तुम्हें लिए ले लिए और ले लिए तु रखो है कि नहीं तो रखने के लिए जगह तो चाहिए न तो वेकंट आर्विटल एक नेसरी कंडिशन है तो यदि कहीं पर लुइस बेस की बात आती यह तो इतनी चीजे होनी चीए पहली यह दूसरी यह कि यह देखो अब लुइस बेस लूइस बेस किसको बोलेंगे इसके पास मिनमम एक लोन प्यर होना चाहिए वन लोन प्यर प्रजेंट और दूसरी बाप इसका ओक्टेट कम्प्लीट होना चाहिए क्यों भाईया जब अपने घर में पूरा खाना होगा तभी तुम दूसरे को बाटने निकलेंगे है कि अपने के लिए यादि खाना नहीं है तूम दूसरे को बाटने कैसे निकल सकते है यह तो ही मन नेचर है तो आउक्टेट कंप्लीट होना चाहिए जब हमारे आउक्टेट कंप्लीट होगे तब आप ही तोिस की दूसरे को दे सकते हैं अलत्रों ध्यान रखेगा होॉइसर बेस के लिए क्या है मिनमम एक और मॉर्ण अशनल व्य हो और साथ साथ मैं और कमपलीट साथ साथ में क्या और क ребята कमपलीटी और हो अब जो हो 다 ख़ीके काम कर सकता है मिनमम एक बैकन्ट अर्वीटल है इसलिए लुइस एसिड है बच्चों ने का नहीं सर एक ग्जामपल और मार दो तो मैंने मार दिया मैंने का जरा यह बताओ लोस ऐसिड है नहीं कि Aluminium chloride तो Aluminium के balance में तीन होते और तीन होते थीनों के तीनों bonding में चले गए भैया Aluminium कितना होता है 13 13 को मेरे दोस्त क्या लिखोगे ऐसे ही तो लिखोगे इसका मतलब इसने तीन बॉर्ण बनाए और जब इसने तीन बॉर्ण बनाय तो छेह लक्टरॉन तो हुए तो यह electron deficient है और electron deficient है और साथ साथ में vacant orbital भी है तो यह क्या होगा Lewis acid होगा ठीक है कि नहीं यह क्या होगा Lewis acid होगा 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 तो इनकी थियोरी समझ पाए loan pair donor loan pair donor Lewis base और loan pair acceptor Lewis acid बच्चों ने का हम को कैसे पता चलेगा जो Lewis base होगा उसके पास minimum एक loan pair होगा ही होगा और साथ साथ में उसका update complete होगा और जो Lewis acid होगा उसके पास minimum एक vacant orbital जरूर होगा क्यों क्योंकि देने वाला कोई है तो लेने वाला भी कोई होना चाहिए कभी हम लोग कह सकते हैं तो दियान नक्येगा ठीक इतनी बात क्लियर है यह हम लोगों ने खतम किया Lewis acid based concept अब कहानी को और आंगे बढ़ाते हैं अब यह बात पढ़ाते हैं यह चोटे-चोटे बेसिक पॉइंट है जल देल्दी ख़दम करते हैं एलक्ट्रोलाइट क्या होते हैं ठीक है देखो दोज मालीक्यूल इस पार्सली या कम्प्लीटली पार्सली या प्यारे बच्चोग कम्प्लीटली आयोनाइज इन वाटर आयोनाइज इन वाटर आयसे मालीक्यूल जो पानी में आयोनाइज हो जाते हैं वो सब एलक्ट्रोलाइट बोले जाते हैं वो चाहें कम्प्लीटली आयोनाइज हो चाहें पार्सली आयोनाइज हो मतलब जो पानी में आयन छोड़ देता है जैसे यह देखो आग इसितीक ऐसीड है एएसितीक असिड पानी में आयन छोड़ देता है ना तो इसका सुलूशन क्या होगा एलक्रोलाइट होगा ठीक है ना इसी तरह यह देखो जारा हमारा एपनीग यह पानीkennt छोड़ देता ना तो भी क्या होगा members होगा यो क्यों पानी में ऑन का अब बतां ग्लुकोज है किया कि अधिकी अधियन नहीं होता है नो यो requis take.glukoz का पानी में मानु होता है नहीं होता अलकोहल का पानी मन होता है बहुव मारे जाओं कि दयान लखना दलत सलत बता दिया तो इथर का पाणी में आई बता द 98 तो देखो क्या है अक धिक में आई रवए सलूं गिसको बोल देखो यह फार्स देसकर तर दिवैक कर दिया शूचित रहाizard को यह इसका क्लासिपिन जड़ा समझों हम एलक्ट्रोलाइट को फर्दर दो पार्ट में डिवाइट कर लेते हैं कौन से दो पार्ट देखिए हम एलक्ट्रोलाइट को फर्दर दो पार्ट में डिवाइट करते हैं वो दो पार्ट कौन से हैं उनको देख लेते हैं देखिए एक होता है वीक एलेक्ट्रोलाइट और एक होता है इस ट्रॉंग एलेक्ट्रोलाइट तो पूछा गया दोनों में डिफ्रेंस बताओ यह होता है वीक एलेक्ट्रोलाइट किया है इस्ट्रोंग एलेक्ट्रोलाइट किया है देखो किया डिफ्रेंट परसन आयनाइज नहीं है तो इनका एलफा लैस देन वन होगा वन से छोटा होगा जो थे उनका यृश को बराबर होता है न पर इनका एलफा वन से छोटा होगा यह पार्सली आज़े कांध वी इस्ट्रंग एलक्रलाइट किसको बोला गया जो कम्प्लीट्लिश होते हैं एप का एलफ़ा एप्रॉप्स वन के बराबर होता है परसंटेज वाइज लिखोगे तो हंडेट परसंट परशंट होता है कि दिखो तो जो स्ट्रॉंग अलेक्ति राइट है वह कंप्लीटली अयन यह और वीक रॉतर राइट पार्सली अई दो हैं तो हैं तो दोनों ही आए इसी यह सब घ्राइब कौन होंगे तो 100% कौन होता था टार इस ट्रांग एसिड स्ट्राउंग बेस फॉर्ब एस अब्सक्षाइं य तैस्क ये सब ङूँगे इस अपर एक्ट्रोमने कर से कुझत आ smoking ठीक है यह क्या होता है चलिए अभी छोटी-छोटी बाते डिसकस हो जाए फिर हम लोग कोश्चन पर आएंगे और बड़ी चीजों को डिसकस करेंगे तो छोटी-छोटी बाते पता होना बहुत जरूरी है देखो हम सबको पता है कि वाटर जो होता है सेल्फ में आईउनाइजेशन करता है करता है कि नहीं करता है यदि यह करता है तो यह क्या होता है एलक्टोलाइट होता है मगर वेरी वीक एलक्टोलाइट होता है अबिए अब होती वीटव्यू अनलाइज होता है दस हजार में से एक माली की ऐनाइज करता है कुछ सब्सक्राइब दसब्सक्राइब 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 लिखते हो आरे भाई यह समझ तो रहे हो ना यह कोई नई बात नहीं लिखी है कि तुम टेंसन में आ जाओ है इकलूब्रियम कॉस्टन तो हमेशा लिखते हैं यह कंसंट्रेशना प्रोड़क्ट अपॉन रिएक्टेंट कि बताओ कोई बुरा लग रहा है और काम करोगे कंपॉंडर वाले कितनी बात भी ने समझ पाओ यह तो करी लोगे टैलंटेट जो थेड़े अब जर देखो यार यह एकलूब्रियम कॉस्टेंट है और वाटर का कंसंट्रेशन भी लगभग कॉस्टेंट है तो बच्चों ने का आप कान खड़े हुए बच्च लगभग तो भी बात है ना तो चेंज कहां हुआ होने के बात क्या कंसंट्रेशन चेंज हुआ दस जार में से एक ब्रेक हुआ तो पहले तुम कह रहे हैं तो यह दोनों कॉस्टेंट मिलके नया कॉस्टेंट बन जाते हैं जिसको बोलते हैं के डवलू यह देखो अब गौर से यहां बाद ध्यान नखना सारे बच्चे जितने वी चीजे आप पढ़ते हो वह सब के सब होते होते जराइबता है एक्लूब्रियूम कॉस्टट है ना अर्सक्रीतों का creator आप बादwr नाम नाम चेंज कर दिया है वां ही रहेगा है याँ दोस्त कि रहे ना ऑलगम हो जाती है अ या इक चोर का नाम रमे था दूसरी चोर का नाम सुरेख जैसे तीसरे स्टोन का नाम कपिल घान तो तीनों का काम तो एक यह प्रोपर्टिट वही है और ङूलव हो जահना उसी तरह किसी कास्टन को हैसे लिखते औो कैसी यो प्रिखते हो किसी कुलियों कोश्टन को thrust behavior को कटा यह खिया क्या है है कि एक्कीलूबरियम कॉस्टेंट तो इसका मतब के डबलू क्या होगा ओनली डिपेंड अपन टमप्रेचर है इसकी वैलू सिर्फ टमप्रेचर पर डिपेंड करेगी और किसी पर नहीं दुनिया में कुछ भी हो जाए वो तब ही चेंज होगा क्यों क्योंकि उक्लूब्यूम कॉस्टन्ट हो आप आप यह सब पढ़ोगे यह सब इक्लूब्यूम कॉस्टन्ट होते हैं बस नॉमन्क्लेचर चेंज है नए कपड़े पैना के फिर से हाजिर कर दिया गया दूला चेंज कर दिया जाता है पस अब देखो के डबलू यह अब के डबलू जब आपकी यह वैलू आई तो जड़ा देखिए के डबलू की वैलू होती वन इंटू टेन की पावर माइनस 14 एक 25 डिग्री सेंटी इसका मतलब हम यह लिख सकते हैं ऐसे यह दिखते हैं तो यह दिक है कि नहीं वान इंटू टेन की पावर माइनस 14 एकवाल टू यह दिखो और प्यारे बच्चों एक खास बात बोलना हूं यह यूनिवर्सल फार्मूला है कि मतलब यह कहीं पर भी लगा सकते हो पूरे आईनिक इकलूब्रियम में और पूरी कमिष्टी में चाहे सलूशन कैसा हो एसेडिक हो बेसिक हो न्यूट्रल हो चाहे जैसा हो बफ़र हो सॉल्ट हाइड डोली सिजो कुछ भी हो बस ध्यान यह यूनिवर्सल फार्मूला किस टंप्रेचर पे लिए है एक 25 डिग्री सेंटीगेट के लिए यह यूनिवर्सल फार्मूला कहीं पर भी लगा देना मतलब उस सलूशन का एचैन और उस सलूशन के ओचैन का मल्टिपिल 10 की पावर माइनस 14 के बराबर होता है चिपका दो सही जगर खीषता हो तो जबता वहांपर यह यह रियक्शन कैसी होगे एंडो एंडो एग्सापर टीं के यह एंडोटर्मीं और वो है कि है कि नहीं होगी कि आ अरे बैसां मागी ना endothermic reaction है तो सर बताना क्या चाहते हो यह बताना चाहता हूं गौर सुनिए जरा है इस बात को देखिए है एक चायन है इंटू ओए चायन का मल्टिपिल जो होता है वो 10 ती पावर माइनस 14 के बरावर होता है ठीक है इसमें एचायन कंसंट्रेशन कितना है सॉरी इसमें एचायन कंसंट्रेशन कितना है न्यूट्रल वाला 10 की पावर माइनस से बराव ओए चायन कंसंट्रेशन कितना है 10 की पावर माइनस सही है कि नहीं जरा समस्ते जाहिएगा इस पर कोशन पूछते हैं अब कोई एसिड कब होगा कोई एसिड कब होता है जब एचायन कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस 7 से ज्यादा हो कोई बेज कब होता है जब एचायन कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस 7 से कम हो या ओचायन कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस 7 से ज्यादा हो अरे पैपत कि हैं और दूटकर्चे तो हम आरे तो हम पद ए समझ पार हो कि नहीं है अぎ इतनी बात की लिए होनी चाहिए किसी बच्चे निक्या किया बच्चे तो 뉴스 बदमाश होते हैं अन्יכ 올 टंप्रेचर उठा के चेंज कर दिया कि 90 डिग्री कर दिया अब बताओ टंप्रेचर बढ़ाने पर के डबलू की वैलू बढ़नी चाहिए यह कम होनी चाहिए टंपरेचर बढाने पर के डबलू की वेलू बढ़नी चाहिए कम होनी चीह रियक्षण कैसी है एंडो-थर्मिक रियक्षण कर टंपरेचर बढ़ाओगे तो किदर सिफ्ट होगा पिछली क्लास में पढ़ाया है केमकल इकलूब्रियम वन सौट अभी बनाया था बताओ कि अब तक हम लोग वाटर ले लेते हैं कि कुछ इकलूब्रियम अंदर कर लेते हैं कि अबताओ यह एंडो थर्मिक रियक्सन है तो टंप्रेचर बढ़ाने पर इकलूब्रियम आंगे सिफ्ट होगा और यह अधी इकलूब्रियम आंगे सिफ्ट होगा तो प्रोड़क की वैलू बढ़ेगी तो क्या होगा। कॉस्टन की वैलू बढ़ जाएगी इसका मतलब जब तुम टमप्रेचर चेंज करोगे तो है चायन और ओह चायन के मल्टिपिल की वैलू बढ़ जाएगी और बच्चों यह हो जाती है 10 की पावर माइनस 12 के आसपास अब बताओ कितने पे नूट्रल है अब नूट्रल कितने पे है 10 की पावर माइनस 6 अब नूट्रल कितने पे है 10 की पावर माइनस 6 जितना लिखा हो उसका आधा कर दिया करना है 14 लिखा है तो 7 पे नूट्रल हुआ 12 लिखा है तो 6 पे नूट्रल हुआ 10 लिखा होगा तो 5 पे निटिवर होगा हॉट जितनी प Corey लगी हो उसका आधे पर नउटाल होता है अभ ने इतना है अब मैंने का इसीड़ीक बता हुँत है को तो कॉंसेप्ट वह यह सकी कुँकी निूट्रल में यहां तो आयत brewing हो गया, अब वो लिखते क्या है है एचायन कंसेंट्रेशन इस ग्रेटर देन 6 10 की पावर 6 solution is acidic तो बच्च्चे कहते हैं नहीं यार गुट हुँँ हुँ हुँ मैं हुँ म हिची जब ईनी प्रोड़क्ट अब वाट माइना स्पूटीन होता है है तब नेट्राट टेनी आवर मायनस से बंब होता है जब अने प्रोड़क्ट अब तो नेट कि अब याईगा तो रेफ्रेंस अब यह लिया जाएगा इस या इस बात को ध्यान लखना यह important point है वैसे इन जर्नल हमेशा 10 की पावर 14 लिया जाता है जब कहीं कुछ नहीं लिखा होगा तो हमेशा 10 की पावर 14 लेंगे क्यों क्यों हमेशा यह मान के चलते हैं की temperature constant है जब तक कहा न चाहें तो इसका मतलब आयनी product of water temperature dependent quantity है और change होता रहेगा solution में यह देखो इतनी बात समझ गये इसके बारे में इतनी बात समझ गये अब इतनी बात समझ गये हो तो बस अपना खेल हो गया अब आंगे आ जाओ dissociation constant of weak acid and weak base चलो इसको discuss करता हूँ dissociation constant of weak acid और weak base यह क्या है देखो आपको बताता है यह हमारा weak acid है तो बच्चों यह dissociate होगा तो कैसे होगा ऐसे होगा ठीक है इसका equilibrium constant कितना आएगा आएसे आएगा यह देखो आए यह इसी equilibrium constant का नाम रख दिया जाता है क्यों क्योंकि यह एक specific reaction है तो इसका एक specification कर दिया जाता है specific reaction क्या है acid का dissociation है इसी वजह से इसको कहा देते है dissociation constant of acid week acid की अब आप समझ गया होगे कि मैं एक समझाना क्या चाह रहा हूं इसका मतलब इसकी वैलू भी temperature पर depend करेगी क्योंकि यह equilibrium constant है क्योंकि यह equilibrium constant है और यह equilibrium constant है तो हमाले सारे रूल लगेंगे इस पर है ठीक है अब यार यह हमारे पास एक भी बेस है कि यह इस तरह से आइज हो गया है ऐसे अब इसका equilibrium constant निकाल दो तो यह आगया है ऐसे अब इसके equilibrium constant का नाम रख दिया जाता है क्योंकि यह भी एक स्पेस्पिक रियक्शन है डिसोसियेशन आप वीग बेस है इसलिए इसको हम लोग के भी कह देते हैं यह बोल दिया जाता है डिसोसियेशन कॉस्टेंट ओफ वीग बेस है कि अब यह दोनों क्या है इसका मतलब इनकी वैलू क्या होगे वैलू ओफ के ए एंड के दी ओल्ली डिपेंड अपॉन टम्प्रेचर करेंगी और किसी पर डिपेंड नहीं करेंगी क्योंकि यह क्या है एक कुलूब्रियम कॉस्टेंट है तो सिर्फ टम्प्रेचर डिपेंडेंट होंगे अब इसी बात को थोड़ा सा और आगे अच्छा कोश्चन आ गया रुप जाइए फिर मैं अपनी तरफ से खीशता हूं देखो एक ग्यान की बात बताता हूं इसको जरा समझों हुँ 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 कि एक मैंट है कि डिसोसियेशन को पॉस्टन टॉक कि एसिड एंड इट्स कांजुगेट बेस प्यारे बच्चों यह इंपॉर्टेंट हैडिंग इस पर कोश्चन आता है और बच्चे इस पर कोश्चन जब आता है तो गल्तियां करते हैं इसलिए आपको यह थोड़ा सा ध्यान लखना है कैसे याद रखना है यह तो मैं अभी आपको समझा दूंगा कि यह किस तरह से घरना है गौर समझें कि देखो एक आपको रियक्शन लिखके दे रहा हूं जड़ा देखना है कि यह स्टीक है अच्छा अच्छा अब यह हमारा एसीड हो गया वीक एसीड और यह इसका हो गया कांजुगेट बेस कि यहां पर किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी अब यार एक रियक्शन यह दिये कि यह देखो अब यह रियक्शन कौन से है इस रियक्शन के कॉस्टन को कहेंगे के बी और के भी आप कांजुगेट यह इसका कंजुगेट है कि अब गौर समझेगा यह कंजुगेट है यह कि अब इसका काणुगेट जब प्रोटान करता है तो वह अलग रियक्शन है वार्टर से एसेप्ट कर रहा है देखो इसमें बेज बनना है इसकी जेस्ट अपोजिट रियक्शन यह नहीं लिखी है बच्चे सोस्ते इसकी जेस्ट अपोजिट रियक्शन लिखी है कि तुम देखो जड़ा दो घुट माल ले किस रियक्षन की जैस्ट अपोजिट रियक्षन यह नहीं है यह और यह डिफरेंट रियक्षन है भाईया इसकी अपोजिट तो यह होती कि कोई किसी एसीड का कांजुगेट प्रोटान एसेप्ट कर रहा हो तो यह इसमें बताना क्या चाहि रहा था मैं यह बताना चाहि रहा था कि इसका के ए और इसके के बी का मल्टीप्लाई के डबलू के बरावर होता है इस पर कोश्चन आते हैं वो करते क्या है एक रियक्षन का दे देते हैं और दूसरे का कॉश्टन पूछते हैं इंपोर्टेंट है वह क्या करेंगे इसका دिसॉसीैशन काफ्sa दे देंगे और इस रियक्षन के लिफ दियता है वान अपउन के क्यों chemical equilibrium में पढ़ाया गया है तो यह दो different reaction है same reaction थोड़ी ना है यार दोस्त तो यहां पर यह rule लगाईएगा ka into conjugate base की reaction देखो kb नहीं लिखा है मैंने conjugate base लिखा है क्योंकि kb लिखने से क्या हुआ आपको यह नहीं पता चलेगा कि b किसका है इसका के उठाया और जाके ammonium hydroxide का के भी उठाया और उनका multiply करके 10 के पर 14 के पराबर कर दिया माइनस 14 के तो यह गलत हो गया कि यह गलत हो गया यह फार्मूला बच्चे बुक में पढ़त हो लेते हैं वहांगा चिपकाते बहुत गलत तरीके से यहां पर के भी कोई दूसरा के भी नहीं है उसी acid के conjugate का के भी है उसी acid के conjugate का के भी है तो के इंटू conjugate of के भी इक्वर्टू के बराबर होता है 10 की पावर माइनस 14 यह फार्मूला याद रखना ऐसा question खुब पूछा जाएगा तुमसे ऐसा question तुमसे खुब पूछा जाएगा तो अच्छे से इस बात को आपको लगाना है ठीक है तभी आंसर सही आएगा मतब तब तुम question कर पाओगे तो ध्यान लखिएगा इस बात को कैसे अपलाई करना है ठीक है इस पर question पूछे जाते हैं हाँ अब हम लोग question पर चल सकते हैं हम लोग बेसिक सारी information कर लिए चलिए विच इस दा strongest acid in following यह तो इन और गैनिक को कोश्चन है जब भी आउक्सो एसीड़ में पूछा जाए है आउक्सो एसीड ठीक है या फिर ऑक्साइड इनकी यदि एसीड़ी की श्टरंद कभी भी पूछी जा रही है एक है इसर्डी की श्टरंद है तो पस कुछ नहीं करना है यह लिख देना है एक आउक्सीडेशन नंबर के डिरेक्टरी ब्रपोर्ट आप चाहे वह ओक्सो एसीड की और एसडी कीश्टन पूछे चाहे ऑक साइड की पूछे दोनों के लिए सेम रूल है अब बस ऑक्सीडेशन नमबर निकाल लो छे पांच साथ चार पूछ क्या रहा है इस्ट्रॉंगेस्ट एसिड है ठीक है नेक्ष्ट विच आप दा फालोइंग फ्लोरो कंपाउंड इस मोस्ट लाइकली तुबी बिएब आज ल लुइस बेस पूछ रहा है तो लुइस बेस मेरे दोस्त क्या होते हैं अभी मैंने पीछे पढ़ाया था लोन पेयर डोनर मगर साथ साथ में एक बात और बताई थी कि भाई का ऑप्टेट कंप्लीट होना चाहिए ज्यान है कॉंसेट से दुखो न बटको कॉंसेट से बटक हो चेक करो कि यह तो एलक्ट्रॉन डिफीसियंट है और टेट कंप्लीटी नहीं है तो यह लुइस बेस कैसे हो सकता है इस भाई के पास देखो फास्पोरस के पास पांच होते हैं तीन बांडिंग में गए छे अलक्ट्रॉन और दो लोन पेयर आठ ऑप्टेट कंप्लीट ह और इसके पास चार और चार आठ इसके पाल लोन पेयर नहीं है इसके पास भी लोन पेयर नहीं है क्योंकि यह कारवन फैमली यह कारवन सिल्कॉल तो बस यह आंसर हो गया रूल याद रखते हैं और टेट कंप्लीट होना चाहिए लोन पेर उना चाहिए विच आप दीज लाइकली टू एक्ट एज लुइस बेस लुइस बेस पूछ रहा है तो फिर वही का नहीं और टेट कंप्लीट है चेक करो फ्लोरीन के पास कितने लेक्ट्रॉन है साथ होते हैं और एक कहीं से आ गया है आठ हो गए तो भाइया आठ अलक्ट्रॉन है तो आफ्टेट कंप्लीट तो है यह और लोन पेर यह एक की जरुवत यह तो चाप्चाल लोन पेर है यह यह अलप्त्रॉन डिफीसियंट है अच्छा यह भी तो है भाई वीच आप दीज इस लीजड अच्छा लीस लाइक जो क्योंकि Hey तो सबसे इसली demonily policeawk लिच्ट लाइट् sli ये तो है लेइं और यह भी नहीं एंब स्विक अरुष कारंड़ डुछेट कंपलीट नहीं ये तो लीज्ट्म लाइट्ल Ikon लुए पाहिये है यहें यह सालूषण आप एसीड कशिटश अंदने अब ऄफों आप किसटी कैसीट तो आरीनियस भाइसाब ने क्या बताया था आरीमीस भाइसाब बताया था कि नैकेड आयन exist नहीं करता है Naked A-Chain exist नहीं करता है हमेशा किसमें exist करता है Hydronium Ion के फ़र्म में तो हमें Hydronium Ion वाला answer लिखना चाहिए तो वो कहारा है यह होगा यह होगा यह होगा यह होगा Equality Solution Pestic Acid Contains तो जैसा answer दिया है उसके साथ से यह क्यों कि यह पार्सली आइनाइज होता है ना तो रियक्षन होने के बाद क्या बचेगा यह बचेगा और यह बचेगा है कि यह बनेगा दुनिया जानती है मगर को सलूसना प्लच में क्या क्या होगा तो भी तो खुद भी तो होगा है तो दिमाग की बत्ती जलाते रहना है और यह गलत क्यों है क्योंकि यहां थिरी होता तो यह भी आंसर होता और फिर सबसे अच्छा आंसर यहीं होता है most appropriate answer होता है कि दा इस्ट्रॉंगेस्ट कांजुगेट बेस तो सिंपल सी बात है इनके conjugate acid बना लो acid जितना वीक होगा उसका conjugate उतना इस्ट्रॉंग होगा अब देख के पता चलना यहीं answer होगा क्यों बाकि सब strong acid है H2SO4 strong acid है तो इसका conjugate weak होगा SCL strong acid है इसका conjugate weak होगा HNO3 strong acid है तो इसका conjugate weak होगा और stick acid weak acid है stick acid कितना है क्या है weak acid है तो इसका conjugate क्या होगा strong होगा है ऐसे इसका conjugate क्या होगा strong होगा इस तरह से ठीक है चलो इसको भी करो next the conjugate acid of H and H2 negative and H2 negative conjugate कैसे बनते हैं मैंने कहा था proton का difference होता है सरीफ एक proton का तो इसका conjugate कौन होगा जब यह proton gain कर लेका तो यह होगा ऐसा कहां लिखा है बस है conjugate बनाने में क्या कहा था बहिया बूल गया conjugate बनाने में सिर्फ एक proton का difference होता है मेरे प्यारे बच्चों तो बस यह answer आगया ठीक है कर लोगे चली अब अगले topic पर बढ़ते हैं अब जड़ा देखो यार पिया चाप solution यह important heading है यह मान के चलो कि यार चार नंबर यह लिखे हैं यह हमें मिलने चाहिए हम लोगों का target यह है कि यह चार नंबर है यह कैसे कवर किये जाए पिया चाप solution से question आता ही आता है तो चलो इसको भी कर देते हैं अब जर गौर से मेरी बात को पहले सुनिएगा कि देखो कि यह हमारे पास एक container है और इसमें हमारे पास कोई solution है कि यह देखो कि यह है एक क्वस सलूशन है ऐसा और वह इसका प्याज पूछ रहा है तो हमें क्या क्या करना है कैसे कैसे करना है डिसकस करते हैं एक एक करके पहले इन बातों पर फोकस रखिएगा बहुत अच्छे से पहला प्यिया-तो फ्राइब ह一定要 आए पकर होता है कि पियर्मूला माइनज लॉग अचने कसट रूटल होता है इसको थोड़ा संद में कर दिया है अब आप सभी बच्चे जानते हैं कि टोटल एचायन कंसंट्रेशन क्या बनेगा गवर से सुनते जाईएगा टोटल एचायन कंसंट्रेशन हमेशा बनेगा 10 की पावर माइनस सेवेन प्लस एचायन कंसंट्रेशन ओफ एसिड या बेस अचायन कंसंट्रेशन आप एसिड या बेस यह देखो जब भी कहीं एचायन कंसंट्रेशन की बाप आएगी तो यह बनेगा ध्यान नख्येगा इस बात का विसेज ध्यान नख्यें कि टोटल एचायन कंसंट् होंगे इसमें आपको सिर्फ एक केस याद रखना है कि वह केस क्या है जरा समझे है कि दो को यार कॉंसेट को बहुत अच्छे समझ लेना तुम्हारा कोश्चन हो जाएगा बच्चे यहां गलती करते हैं मगर मैं चाह रहा हूं कि तुम गलती नहीं करोगे तुम गौर्स सुन सिक्स से जादा है यदि एचायन कंसंट्रेशन आप ये लिए सकते हो टोटल एचायन सलूशन गांसंट्रेशन इक्वड टूट क्या लिख सकते हो यह कब लिख सकते हो जब सिच्वेशन देख रहो क्या लिखी मैंने जब टोटल जब एसीड का कंसंट्रेशन जो है वो क्या हो एसीड का कंसंट्रेशन 10 की पावार माइनस 6 से ज्यादा और यदि कम है या इक्वल है तो हमेशा यहीं लिखोगे अब ऐसे याली बात तो हम लोगों को सुननी नहीं चाहिए कम है एक्वल क्यों इस कंडिशन में यह लिखना है नहीं तो बाकी सारी कंडिशन में क्या लिखना है वही लिखना है जो उपर लिखा हुआ है अब देखो मैंने जो बताया है और बाकी जो आप बुकों में देखते हो लगभग सिमलर है मगर उल्टा है वो कहते हैं कि जब एचायन कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस 6 से कम हो या एक्वल हो तो 10 की पावर माइनस 7 एड कर दिया करूँ यही कहते हैं न लोग मैंने इसको तो चेहन कर दिया क्यों पच्चा अइड करना विचारा भूल जाता है कि किसी बात याद रखेगा तो ऑलीयाद रखना। बच्चे से गलती हो ही नहीं सकती है क्योंकि बच्चे का कोश्चन का टोटल एचायन आप सलूशन 10 की पावर माइनस 7 प्लस एचायन आप एसीड है नहीं तो हमेशा यहीं चलेगा पहला पॉइंट समझ पाए पहला कॉंसेप्ट यह हो गया तीक इस बात को समझ रहे हो अच्छा फार्मूले अभी और भी फार्मूले लगेंगे अब दूसरा पॉइंट डिट्टो इसी तरह ओएचायन के लिए यदि कहीं हमें ओएचायन की घिर्वत पड़ती है तो टोटल ओएचायन आप सलूसन हमेशा यह होगा 10 की पावर सेवेन प्लस ओएचायन आप बेश यह होगा इसको हम सिर्फ एक ही सिचुएशन में निगलेट कर सकते हैं वह सिचुएशन क्या है डिट्टू वही सेम बात है यदि ओएचायन का कंसंट टैन की पावर माइनस सिक्स से ज़्यादा है तो आप चाहें तो आप चाहें मतलब ना भी करोगे तो कोई गलत बात नहीं है और अच्छा अंसर आएगा तो इसको निगलेट कर सकते हैं आप चाहें तो इसको निगलेट कर सकते हैं ऐसे यह देखो और यही बात वहाँ लिखिए है नहीं तो हमारा हमेशा आचायन आप सोलूसन जो होगा वो टेन की पावर माइनस सेवन प्लस एचायन ओव एचायन कंसंट्रेशन आप बेस होगा ठीक है ओट आचायन नगाल लिख गया है वो तो अच्छा हुआ बच्चों ने इसारा कर दिया है कि नहीं अपने घर से इसारा किया है ना कि सर देखो यार यहां पर साइन इधर उदर हो गया है यह देखें ऐसे बास समझ पा रहा हो क्या कहा मैंने सिर्व इतनी सी बात कही है कि जब भी हम कहीं है रखेंगे पी एच वाले फार्मूले में है रखेंगे वह स्पार्मूले तो रखेंगे 10 की पावर माइनस 7 प्लस है चायन आप बेस हम यह वह चाहिए का तो निगलेट कर देंगे और नहीं ज्यादा है तो कभी निगलेट नहीं करेंगे बात खतम हो जाते हैं एक कांसेट समझ गये कि कपकप क्या रखना है अब बच्चे हुए कुछ फार्मूले वह फार्मूले कैप Já도 पाहिए आप जामते हो पी एच पी व्व क्वक्वल टू 14 थाना by दूर्टी फायभी डिग्री सेंटी पर यह फार्मूला अपली के बने हैं की प्याचatan आром को टीन के बराबर होता है और फो टीन को ही क्या कहते है टी के डवलू कहते तो प्लस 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 आहलो तो फंस तो फ्रन लोगा पहला केस अच्छे से पर MA छॉड़ रहा है तो हम लोग कैसे निकाले जरा देखीएगा देखो गौर समझे हमने एक श्ट्रॉउड एसिड सपोस्ट किया कि क्या है स्ट्रॉण एसिड एक हमने एक इस्ट्रॉण एसपोस्ट सिर्ण कैं जब यह जोगा तो क्या होगा यह आएगा और यह हैं किलर है अब हमें पी अज निकालना है तो बच्चे कहें कह ये तो हमें आता है पिएज का फार्मूला होता है यह जो आपने बताया है कि पीएट इक्वल टू माइनस लॉग एचाएं कंसंट्रेशन आफ सलूशन तो मैंने ने लिएचा न कैसे निकालोगे तो जड़ा देखो एचायन आफ एसीड कैसे निकाले जाएंगे तो एचायन आफ एसीड हमेशा इस पॉली है यह एन इंटू मोलर कंसंट्रेशन आफ एसीड यह देखो इस फार्मूले को याद रखना भाई मेरे यहां पर एचायन आफ सलूशन रखना है जहां पर एसीड का संट्रीशन नहीं रखना में हमेशा सीड का संट्रीशन दिया ऑप जब कि हमें रखना कि सलूशन का यहां लग और एचायन का सलूशन का संक्वाइब हमें हैं आप इसीड तो रखना ही नहीं है एक आप सलूजन का फार्मूला यह होता है तो यह हो गया टोटल फार्मूला यह देखो इसका मतलब कोई भी एसीड हो और उसका पीएट पूछा जा रहा है इस ट्रॉंग एसीड का पीए तो बस यह फार्मूला है एचाएन आप सलूसन आगा है उसमें डाल दोगे आंसर आजयेगा इस अब मैं आपको कॉंसेट आपने समझ लिए तो कोश्चन करके दिखाता हूं आपको दो कोश्चन देता हूं पहलर में देखिए अब आप इन कोश्चनों को करिए और बताइए आंसर क्या आएगा कोश्चन नमबर वन तेन की पावर माइनस थ्री मोलर एस सीर पहला कोश्चन नमबर तू देखिए टैन की पावर माइनस थ्री मोलर एस थ्री यह देखो है एच्टू एपफोफोर ठीक है कोश्चन नमबर तीन टैन की पावर माइनस एट मोलर एस सीर यह देखिए अब इनका सबका पी एच निकालना है दो मिनट में आप निकाल दोगे आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं है कैसे अब बताओ यह कंसंट्रेशन किसका दिया है एस इड का दिया है तो एचाइन कंसंट्रेशन आप एस तो टोटल कंसंट्रेशन आप सलूशन कितना हुआ सौरी जो पढ़ाया है वहीं लगाओगे और कुछ नहीं लगाओगे एक कुरेसी हाई रहेगी कभी कोश्चन गलती नहीं होगा 10 की पावर माइनस 10 की पावर माइनस 7 प्लस एचाइन कंसंट्रेशन आफ एसिड और वह व कॉंसर्ट दिया था कि बच्के कहेंगे सर यह सब को जल्दी से कर सकते थे यदि आशीं कंसंट्रेशन 10 पिपावर माइनस 6 से बड़ा हो तो आप तेंदी पावर सेवन को निगलेट कर सकते हो स्यारा एचाइन कंसंट्रेशन क्या लिखा है 10 की पावर माइनस 3 लिखा है तो चैन की पावर माइनस 6 तो बहुत बड़ा तो आप इसको छोड़ दो तो है चैन आप सलूशन कितने आ गये चैन की पावर माइनस 3 आ आ गया कि नहीं आ गया आ गया तो पी एच कितना आ गया पीएच इक्वर्टू माइनस लॉग है चैन कंसंट्रेशन वैलू डाल दिया आपने तो कितना आ जाएगा 10 की पावर माइनस 3 पीएच इक्वर्टू कितना आ गया है अंसर हो गया कोई बच्चा है हो सकता है कि सर आपने लखड़ा ज्यादा फैलाया है यदि मैं डैरेक्ट करता तब भी तो आंसर 3 आता बेटा बात सही है इसका अंसर 3 आता मगर आंगे जो अच्छे कोश्चन है उनमें फस जाते और यह कोश्चन तो वह ऐसे भी नहीं पूचिएगा तुमसे इतना बैसी कोश्चन आंगे वाले कोश्चन फस जाते तो आप हमेशा यहीं कॉश्चन कुछ भी पूछ जाए अब इससे क्या रहा है आपको हमेशा एक ही कॉंसर लगाना है अब मैं थोड़ा सा डारेक्ट करूंगा ठीक है जड़ा देखा अब इसका पी एच निकालना था तो एचन सलूशन कितना होगा एचन सलूशन होगा 10 की पावर माइनस 7 प्लस यहां कितना लिखा है 2 इंटू 10 की पावर माइनस 3 समझ कैं कैसे किया है तो पसमाज़ प्लक कि नहीं को भाया जार अभी फार्मुला बताया यह देखें है clicks कि पावर माइनस 7 एन s बिखाम हो इनके एंस यह इन तुष में कंसंट्रेशन और percentage इसेट एक अ इसेड़मे कंसंट्रेशन आफ कितना है तें किपावर माइनस त्री यह देखो है वाइट टैन की पावर माइनस थ्री एम एस्टूस फोर का मतलब क्या है कि टैन की पावर माइनस थ्री मोलर कौन है एस्टूस फोर है एचायन थोड़ी नहीं अब बताओ एचायन की वैलू क्या है इच्छान की वैलू क्या है वह मेरे दोस्त टेन की पावर माइनस शिक से बहुत बढ़ी है तो मैंने इसको छोड़ दिया है अब हमारे पास पी एच इक्वल टू फार्मूला गया माइनस लॉग एचायन कंसंट्रेशन अब मैं बीच बीच में छोटी छोटी लाइने छोड़ रहा हूं क्यों क्योंकि मुझे लग रहा है वह आपको आती है अब इतना तो आता ही होगा आपको अब देखो लॉग नि हमेशा है कंसंट्रेशन को इस तरह से बना लिया करो है तो उसका देखो उसका पि एच तुम डारेक्ट लेक सकते हों यह जो क्लड़ यह उसको यहां लगा दो और यह लॉग के साल माइनस करने अगरे यह आयेगा सिंग turret अब यह पावर कितनी है तीन अब मैं डारेक्ट लिख दूँगा है ठीक है अब लॉग लगाया और यहां पर कितना लिखा है दो बस यह आगया भी एच्ट कि 3-2 क्या करना है हमेशा है कंसंट्रेशन को इस तरह से लिख लो जो माइनस में पावर है वह यहां गई माइनस लगाया यह चीज लॉग के साल लिख दी अच्छा अब हम तीचरे कोश्चन पर आए यह देखो 10 की पावर माइनस एट मोलर एस यह जब इसका पीएच पूछा जाता है तो बच्चे जल्दी में गड़बड करते हैं मगर आप गड़बड नहीं करोगे आप चाहिए जित्की जल्दी करो क्यों क्योंकि मैंने फार्मूला पहले से से रखा है अब आपने क्या लगाया एट चैंट कंसेंट्रेशन आफ सलूशन गटेन की पावर सेवन प्लस अचैन कंसेंट्रेशन आफ एसिड माइन तो आपका क्या हुआ रना सेवन प्लस 10 की पावर एट क्या निगलेट कर सकते हो नहीं यूई चैंक चैन तो नहीं कोई बात है तोटल है जायना अब सलूशन कितना आ गया अब इसको तो यह आ जाएगा 1.1 into 10 की पावर माइनस 7 कि समझ गये होगे 10 की पावर माइनस 8 कर लो और फिर 10 की पावर माइनस 8 common ले लो तो 10 प्लस 11 हो जाएगा फिर 10 की पावर 7 कर लिया अब प्याच दो पिएच कैसे लिखा जाता है माइनस में जो पावार है उसको लिखा माइनस लगाया और यह चीज लॉक के साल लिख दी यह आगया और इसका पिएच कितना आएगा 6.932 ऐसे सम्थिंग देखो आगे अंसर अब इसी चीज को लोग अलग तरीके से बताते हैं मैंने थोड़ा अलग तरीके से बताया है ठीक है तो आप ध्यान लखना मेरे वाले तरीके में एक खास बात है कि जब तुम गल्टी करोगे गल्टी होई नहीं सकती मतलब 10 की पावर पीएच वाला कोशन बच्चों से गलत बहुत होता है तो ध्यान लकना मेरी आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि आप ऐसे लगाओ क्यों क्योंकि आपने दो तीन साल से अलग तरह से पढ़ा होगा तो ऐसे लगाना थुड़ा सा अलगा है मैं तो ऐसे कर लेता था मग आप ऐसे लगा है यह कर लोगे तो पी एचार इस ट्रॉंग आइसे हम लोगों नीकालना शुखा दिया है कि अब चलते हैं केश नंबर टू केश नंबर टू के है पियाच आप स्ट्रॉंग बेस अब देखों पियाच आप स्ट्रॉंग बेस में कैसे करेंगे गौर सुनते जाईएगा है ठीक है डिट्टो सेम है सुनना क्या है मत्तब बस मान के चलों डिट्टो सेम है पी ओएच इक्वल टू माइनस लॉग और ओएच woo लॉचन का होगा है कि zwischen darf के चाइना पेस कैसे निकालेंगे तो सपोस करों यह देखो एक बेस और यह देख्या अ यह देखें हमने ये देश सफोस दिया ए जब यह इस ट्रॉव्ग है तो जब कैसे डिसोंसीएट होगा ऐसे डिसोंसीर होगा अज़ा कि मोगा होगा कि नहीं होगा तो हमेशा ध्यान लखो ओए चैन कंसंट्रेशन आप बेस कितना आएगगा and into concentration of base जैसे acid बे निकाला था डिट्टो सेम चल ला है बस कुछ भी चेंज नहीं है सब डिट्टो सेम होगा यह देखो अब चेंज क्या है गौर से समझो कुछ भी पूछा जाए पहले पी ओ एच कल्कुलेट करना है कल्कुलेट करना है जो बाते बता रहा हूं उनको बांध लोगे मतलब उनको ध्यान न कलकुलेट करोगे तो कोश्चन गलत नहीं होगा तो क्योंकि बहुत सारे में विभी हो फिसके बट्रोंब्लम यह उनको आता है पिर भी पहन्च क लिए करते और वह ऐसा क्योंकि इसमें नहीं वह सारी योता अश। अब को ध्यानी नहीं रखने बस आप बाते याद रखो हम बेस में मग भी पूछा जाए सबसे पहले प्लोब करों तो adversity is covering है घुद्याइश तो सबसे पहले हम पीएच करेंगे फिर टाल्क लैट करी वह करेंगे 2010 कभी गलतrat होगा हमें कुछ नहीं समझना पड़ेगा बच्चों ने का सर आप थोड़ा सा अपलाई करके दिखा दो थोड़ा सा हमको समझ में आ जाए कि आप क्या कहना चाहे रहे हो तो मैंने का वेरी गुड बिटा आपके लिए तो आए है हम अब देखो एक एक करके हम लोग कोश्चन बना रहा है पहला कोश्चन यह है अब मैं डारेक्ट थोड़ा ज़्यादा करूंगा ठीक है क्यों क्योंकि यार आप इतने टैलेंटेड हो कि इन बातों को तेजी से ग्रिप कर पाओ कि यह देखो बच्चों कि किसी ने कहा इसका पीच कल्कुलेट करो है वह मोश्टली पी सीक सलूशन तो सबसे पहले क्या गल्कुलेट करोगे तेव Vive फू किया रहा है उसके मतलब नहीं हम पी काल्कुलेट करें go कि प्यूज काल्कुलेट करो फ्यूज काल्कुलेट करने लिए क्या चाहिए ऑचाइन सलूशन ऑचा टाइए एन की पावार सेवन प्लस ओट ना बेस यही तुम ने पढ़ाया है तुम्हें तो बैया जो पढ़ा रहा हुँ बस वही लगाई ये गा नहीं तो फिर मेरे समध बताना कि सर वो कोश्चन आता था मगर गलत हो गया सिली मिश्टेक की वज़े से यह भूल गया वो भूल गया ठीक है अब ओए चैन की पावर माइनस 6 से बढ़ा है यदि 10 की पावर माइनस 6 से बढ़ा है तो हम क्या करेंगे उसको निगलेट कर सकते हैं यह देखो और यदि कोई बच्चा चाहे तो ना निगलेक्ट करें और अच्छा आणसर आएगा मगर कल्कुलेशन से बचने के लिए हम लोग निगलेक्ट करते हैं आप चाहो तो ना निगलेट करो और मस्ता आणसर आएगा हमने निगलेट कर दिया अब पी-वह कितना हो गया यह पा ऐसे तो पीएच इक्वल टू कितना आ गया नौ आ गया है यह देन पीएच कल्कुलेट करोगी और पीएच का फार्मूला कौन हैगा पीएच इक्वल टू फोर्टीन माइनेस प्यूएच अब बिल्कुल मस्तांसर आ रहा है जैसा आप चाहते हूँ ऐसा कोई कहानी की जरूरत नहीं है ठीक है अब इसका पीएच कितना आ रहा है नाइन प्यूएच कितना आ रहा है फाइफ अब देखो एक और कोश्चन किसी ने का जरा इसका निकालो देखेगा टैन की पावार माइनस एट मोलर ठीक है अब मैंने का इसका पीएच निकालो तो तुम आराम से निकाल दोगे तुम्हें कुछ नहीं करना अब मैं डारेक्ट लिखूंगा यार दोस्त ओह चैन सलूशन इक्वल टू 10 की पावर माइनस 7 प्लस 10 की पावर माइनस 8 इंटु 1 यहाँ पर कितना लिखा है 1 और यहाँ पर यह किसका कंसंट्रेशन है बेस का है तो 1 इंट् ए तैन पहर माइनस एट एट प्लस 17 और चैन कंसंट्रेशन की वैलू 10 की पावर माइनस 6 से चोटी है जब और चैन कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस 6 से बड़ा होता है तब वाटर को निगलेट करते हैं तो यहां निगलेट करने की जुरूत नहीं हुआ अगात है कि सौल कडिये आजाएगा तो पीवेच कितना आजाएगा सबसे पहले पीवेच निकालोगे किसी निकाल दिया तो दिक्कत आ जाएगी आप पहले प्यूअच निकालोगे मैंने आपको यह पढ़ाया है जो पढ़ाया है बनस वही करो यह देखो पी-एच इक्वल टू कितना आ गया 14 माइनस प्यू एच लगा दीजे 14 माइनस प्यू एच कर दोगे तो 7 प्लस 11.1 मस्त आंसर आगे जो पढ़ाया जा बस वो लगाना है और आपको कुछ नहीं करना है ठीक है आपफोकस रखना है वह कमनसेप्टी बढ़ा गया है उसी कॉश्टत सारे कोंशें हो जाएंगे अधर ऊबiemandकौ के लिए नाकौंशेब मैं तो फिर वह और है यह करना मैं जा है pertama यह करना है जब हर फिर चीज लग रही है तो देखो हम कभी अलग नहीं लगाएंगे हम लोग तो एक ही करेंग यार वह कोश्चन चैसा लिखाओ यह यह लोग मेरे दोस्त है ज़िए आप पीएज बताओ तो आप कैसे निकालोगे डारेक्ट चिपका रहा हूं को ओँए-क की सं सलूशनों 10 की पावर माइनस सेवेन इनटु टैन की पावर माइनस यहाँ पे टीन लिखाए इटी ठीक है हम इसको कि इस्ट्रॉंग सपोस करके चलना है यह क्योंकि यह अप्पो टरीग होता है कि बहुत स्ट्रॉंग नहीं होता है कि हमने इसको श्ट्रॉंग बेस सपोस करके किया है ठीक है अब बताओ यार कि डारेक्ट कर दूं कि यह कितना आ जाएगा अरे बहुत कोई जोड़ो तो सही तो हम इसको निगलेट कर देंगे बिल्कुल कर दोगे क्यों वह चैन कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस 6 से बढ़ा ह है तो निगलेट कर दिया बाटर तो पोच कितना आ गया पावर को लिखो माइनस लगाओ यहां पर जो है वो लिख दो पी एच कितना गया 14-4 कि सॉरी 14-3 प्लस लॉग यह तो पी-एच आ गया 11 प्लस लॉग 3 लॉग 3 की वैलू डाल दो गया आंसर आ जाएगा यह ठीक है अब ज़र देखिए केस नमबर नेक्स्ट पी-एच आप मिक्श्चर आप एसिड यदि एसिड का मिक्श्चर हुआ तो पी-एच कैसे निकाल हो गया इसको समझते जाएगा अएजिड का मिक्श्चर हुआ तो पी-एच कैसे निकालोगे और अचिड कैसे इस्ट्रॉंग एसिड तो जड़ा देखो मैंने यह सपोस्ट किया एक एसिड यह है एक एसिड यह है भाई इनही का तो मिक्श्चर लोगे है दो एसिड का ले लेते है वैसे तुम चाहो तो चार ले लो यह क्या है एसिड वन यह क्या एसिड डू अब बताओ हमारा रूल क्या है हमारा रूल एक ही है कि ही ओगेविए achen up solution चाहिए अब ओहै चैना up solution कितना होता है है met an up solution कितना हो पैस बढ़िए हैं Sergeab सब्सक्राइब है rock to आपी यहां पर कितना है N कि एन इंटू कि यह कि प्लस एम इंटू यह कि ऐसे निकालों एचाय ना गया पी एच का फार्मूला लगा दो कोश्चन खतम क्योंकि हमारा पीएच एकोल टू कितना है हमारा पीएच तो वह यह अच्छा यहां पर एक बद्यान नखिए गौर्च देखिएगा यहां पर हम लोग मिक्शर आप एसीड कर रहा हैं तो यह आपने टोटल अचाय निकाले है टोटल अचाय निकाल के जोड़के फिर वहां र बहुत आसानी से किये आपको देखो धीरे से बता देता हूं ध्यान दो कैसे निकालोगे यह होते हैं मोल तो मोल कैसे निकालोगे एन वन वी वन इसका कंसंट्रेशन इसकी मोलर्टी कितनी है एम वन वी वन प्लस एम टू वी टू डिवाइड़ बाइ टोटल वैलू वी वन प्लस वी टू यह अचाय ना आप सलूशन आया अब बस इसको जाके कहां डाल दोगे इसको जाके पी-एच मोले से डाल दोगे कि यह ठीक है है और जिसको फार्मुला ना याद रखना हूं तो मैं तो यह दक्रखां कि आरो मैं यह सब क्योंगे मोल निकालना आता है ऐसे फार्मुले याद करके तो हमारे लिए JULי मुशीबत हो जाएगी हर एक लिए किता फार्मुला याद रखोंगे तो मैं देखूना सिखाया है आपको निकालना क्या है page तोटल अचायन कंसेंट्रेसन के लिए क्या करना पड़ेगा दूनों के ऐचायन को एड़ करना पड़ेगा अब इस बात को मैं कोशन में करके दिखाता हूं जैसे आप इस बात को समझ सके देखिए हम लोग के पास फेंट कोशन है त्री मोलर एस इनको मिक्स कर दिया गया है और पूछा जा रहा है बताओ है प्यज कितना हो तो हम डारेक्ट निकाल देंगे इसमें इतना टफ काम कहा है तो क्या टफ काम है अब बताइए तो हमें क्या चाहिए है टोटल टोटल अचयन क्या होते हैं आया चयन कंसंट्रेशन आप अफने हर से समझन्ती आप डाय्रइट गया है ऒंग सुझाय नहीं सकते यह नहीं लिखिसकते हो प्र土 धिया जब दोनों को मिक्स करोगे तो कनसंट्रिते चेंज हो जायेगा क्योंकि वान् टास Yo यह जिस में मैं यह किसमे हाव 200 अब जब दोनों को मिलाद हो वे तो दोनों 300 अमल हिンタवल्म तो कंसंट्रिशन हो जाता है हमें यह कंसंट्रिशन रखना पड़ता उस जगह से कंसंट्रिशन नहीं सकते नहीं कि यह नहीं सकते हैं यह यह देखू नजए कि सिर्फो कि फिर तुमने 100 ml डाले कि से तो कोई बच्चा ऐसा ना करे कि 10 की पावर माइनस टू तो वन इंटू 10 की पावर माइनस टू वन इंकू 10 की पावर माइनस थि डाल दें इसी वजह से मैंने ये किया 220 मैं आप कि यह डाल दो आप डायरेक्ट आंसर आप कर आज आएगा एन की वैलु कितनी है one M कितना है 10 की पावर माइनस 2 V कितना है 100 ml प्लस N कितना है 1 V कितना है 10 की पावर माइनस 3 और यह कितना है V1 प्लस V2 कितना हुआ यह देखे आप डायरेक्ट डाल दिजिए अब इसको सॉल्व कर लिए तो सॉल्व करो जीरो से जीरो उड़ा दो देखो 10 की पावर माइनस 2 प्लस 10 की पावर माइनस 3 डिवाइड़ बाइ 3 200 मैंने क्या किया है 100 कमल ले लिए और 100 कमल ले लोगे तो यह कट जाएगा यह ऐसे आ जाएगा अब यार इसको और सॉल्व परो जब मेरे दोस्त इसको और सॉल्व परोगे यह आ जाएगा इसको 10 12 इंटू 10 की पावर माइनस 3 डिवाइड़ बाइ 3 तो 4 इंटू 10 की पावर माइनस 3 आया चिक करो मैंने इसको 10 की पावर माइनस 3 कर दिया तो यह कितना हो जाएगा 10 की पावर माइनस 3 करोगे तो 10 इंटू 10 की पावर माइनस 3 10 की पावर माइनस 3 कॉमन ले लोगे तब ट्वाला जाएगा तो फॉरी यार एक चीज यहां इती देर से गलल लिखी चली आ रही है हम लोग है चाहिन निकालना है ना वह चाहिन थोड़ी निकालना है कि यह देखो कि अब भस पिएच इक्वार्टू माइनस लॉग है अउप सालूशन प्यएच कितना आ जाएगा पावर कितनी है तीन आंगे कितना ए फ्वोर कि पावर माइनस आंगे कितना है 4 प्रोफ में ठीक है यह आंसर आगया हमारा तो जब भी दो बे दो इस्ट्रॉंग आइसीड मिला हो चाहा जैसे दो इस्ट्रॉंग आइसीड हो बस आप यह फार्मुला लगा दिएगा आपको कुछ नहीं करना है आपका अंसर दो सेकंड में आजाएगा आपको कुछ महनत करनी नहीं है उसमें कि नहीं आरह मैं ऐसा करें वैसा करें कुछ नहीं करना है जैसे यह देखो मैं कोश्चन और देता हूं जैसे यह है 100 ml 10 की पावर माइनस 4 ठीक है एस्टू एस्टू एस्टूएसोफोर मिक्स बिद्ध दो सो एमल एस्ट्रीवावर माइनस टू ठीक है यह दिखे इस तरह से कुछ भी दिया हो आप कुछ भी नहीं करना है कि एच्ट्री कि एस ओध्री यह देखो यह हमने स्ट्रॉंग सपोस्ट कर रखता है कि यह स्ट्रॉंग यह फिर ऐसे कर लो यह एक एसीड है और एक एसीड यह है और दोनों ही स्ट्रॉंग एसीड है लो यार अब पूछ रहा है इसका पीज बताओं इनको मिक्स किया तो हम क्या करेंगे है एचायन आप सलूशन इकोल टू कैसे निकालोगे एन डिरेक्ट लिक रहा हूं एम इंटु वी प्लस थ्री एम इंटु वी डिवाइड़ बाई वैलूम साओ प्लस दो सो अब सॉल कर लोगे जब सॉल करोगे तो यह आ जाएगा 2 इंटु 10 की पावर माइनस 3 6 इंटु 10 की पावर माइनस 2 डिवाइड़ बाई 3 अब मेरे दोस्त इसको सॉल करो तो 62 इंटु 10 की पावर माइनस 3 डिवाइड़ बाई 3 तो 3 क्या हुआ 2067 इंटु 10 की पावर माइनस 3 मैंने आपको कहा है कि हमेशा ऐसे लिखा करो अब पिएच कितना आ जाएगा पावर को पहले लिख दो माइनस लगा दो जो मल्टिप्लाइब में है वो लिख दो बस आंतर आगया ठीक है अब जड़ा देखो केस नंबर फूर पिएच आफ तू मिक्षर आफ इस्ट्रॉंग बेस अब यदि मिक्षर आप इस्ट्रॉंग बेस हो तो जैसे यह देखो तो जैसे यह देखिए प्यारे बच्छों एक हमारे पास बेस यह है अब दोनों को मिक्स किया गया है इसका कंसंट्रेशन एम वन वी वन एम टू वी टू अच्छा बेस की केस में मैंने क्या पड़ाया है सबसे पहले प्यो एच काउंट करोगे देन पी एच काउंट करोगे रूल याद रखना मैं नोट डाल के लिख रहा हूं कि बेस के केस में हमेशा एक ही काम हुगा पहले प्यो एच कि सेकंड नंबर पे पी एच काउंट करोगे पी एच काल्कुलेट चाहे कुछ भी पूचा जाए ध्यान लखिएगा प्यो एच पूच रहा है तो बाती खतम हो जाती पी एच पूचेगा तो पहले प्यो एच कल्कुलेट करना देन पी एच कल्कुलेट करना अब लगा दो उसी तरह से आ जाएगा डिक्तो वह एचान कंसंट्रेशन का फार् यह एम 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 वन भी वन अग्लास है एं एम टू वी टू अधिवाइड़ वाई वी वन वी टू वह एचान आ गया तो प्यूच आ जाएगा प्यूच आ जाएगा तो कॉस्टिन कितम हो जाएगा ठीक है कैसे करते हैं देखो आपको करके दिखा देते हैं एक कोश्चन यह है देखें यह है 500 ml 10 की पावर माइनस 3 मोलर एन वेच इसको मिक्स कर दिया है 400 ml 10 की पावर 3 मोलर बेरियम हाइड रॉक्साइड के साथ अब इसका पी एच पूछ रहे हैं वो यह देखें वो पूछेंगे हम बता देंगे है की नहीं प्यारे बच्चों अपने को कोई टेंसन दोड़ी नहीं है कैसे निकालोगे फार्मूला M1 है 10 की पावर माइनस 3 है 500 ml है कितना है 2 है 10 की पावर माइनस 3 है 400 ml है डिवाइड बाई 400 ml प्लस 500 ml हुआ है 100 करो यार हुआ है तो पांच इंटू 10 की पावर माइनस 3 आठ इंटू 10 की पावर माइनस 3 सो इदर और सो इदर से लिए और यह कितना हो गया 900 जीरो जीरो कड़ गया आठ और पांच कितना होता है I think 13 होता है तेरा डिवाइड बाई 9 इंटू 10 की पावर माइनस 3 कितना आएगा वन पॉइंट चार चार का मतलब नो से पैंतालेस पांच तो पूइच कितना आया किसी ने का सर पूछा पी एच गया है निकाल पूइच रहे हो ऐसा क्यों कर रहे हो तो हमने का ध्यान है न क्या कॉंसर्ट बताया है पूइच इकोल टू 3 माइनस लॉग 1.5 तो पूइच 14 माइनस पूइच तो क्या गया 11 plus 1.5 तो ठीच है नेक्स्ट इस ट्रोंग एसे डी अब कहानी में ट्विस्ट है मिक्शर ओप इस ट्रोंग एसे डी इस ट्रॉंग भेस अब कैसे निकालोगे तो देखो जड़ाए कि कुछ नहीं करना यार आपके लिए टफ नहीं है सबसे पहले क्या चेक करना है कि देखो हमने लिया इस तरह का एक एसिड और इस तरह का एक बेस कि इस कोश्चन के तीन केस होते हैं यादी मिक्श्यर आफ इस्ट्रॉंग एसिड इस्ट्रॉंग बेस ले लिया गया है तो मेरे दोस्ट इसके तीन केस हैं अब तीन केस में कौन सा केस आपके हाथ लगता है यह देखना है तो मैं तीनों केस का कॉंसर्ट बता रहूं हूँ कि देखिए है को और सो समझेंगा है जरा इसमें एचायन बताओ कितने हैं कि एचायन कितने होंगे एसेड़ के तो एसेड़ के अचायन होंगे एन इंटू एम इंटू वी है कि नहीं हो एचायन कितने होंगे कि बेस के एम इंटू एम टू वी टू मालिया बाइस का कंसंट्रेशन यह था इसका यह था तो यहीं तो बनेंगे बताओ अब आप बताओ गौर सुनिएगा मेरी बात को यदि कहीं पर एचायन ओफ एसिड बराबर है वह एचायन आप बेस के तो इसका मतलब वो सॉल्ट है इसका मतलब वो किया है सॉल्ट और सॉल्ट है तो उसका पिएज फिक्स है कितना होगा सेवेज यदि एचायन आप एसिड और वह चायना बेस बराबर है तो आपको कुछ करना ही नहीं यह वो सॉल्ड बना रहे तो उसका उठाके सीधा पीए साथ कर दो एक गेम खतम ठीक पहला केस नंबर वन जरा केस द्यान नको कब कब क्या क्या होता है केस वन केस टू केस थ्री कि इतनी बात समझ गया है एक चैन कैसे निकालोगे यह लिखे है और चैन कैसे निकालोगे यह लिखे से तो इसका मतलब यह क्या हुआ एसडिक सलूशन हो गया क्यों एसीड ज्यादा है तो रिजल्टेंट सलूशन तो एसडिक ही होगा और रिजल्टेंट सलूशन एसडे तो पीएच क्या होगा छे से साथ से कम पीएच की वैलू क्या होगी साथ से कम क्यों एसडे ज्यादा है तो सलूशन एसडिक होगा अब इसका पीएच निकलेगा कैसे तो एचायन ओप एसडिक पॉल टू देखो एचायन ओप एसड माइनस ओएचायन आप बेस डिवाइड़ बाई वीवन प्लस वीटू मतलब कहा जा रहा है जहां पर प्लस तुम लगा के आयदा अभी वहां पर बस माइनस लगा देना ना ऐगे पिछले फार्मूले में प्लस लगा रहे थे ना मैंसे इस फार्मूले में बस माइनस लगा देना है यह यह आया केस नंबर सिरी तो तुम अपने आप समझ गया होगी यदि ओए चैन आप बेस ज़्यादा हों तो कि तो सब को पता चल गया solution कैसा होगा basic होगा यह सारी बाते पूस्ते है solution कैसा यह भी पूस्ते है उसका pH क्या है पूस्ते है तो पी एच क्या होगा greater than 7 क्योंकि से स्वि涵ियन पोस्थ पोस्थ दिया प्याइच पूस्थ दिया तो पहले जब भी बेसिक सविवliesन का प्यूच क मिद निकलें रहे हैं आपको सीरियल की याद आ गई होगी मैं वह समय याद बार बार दिला रहा हूं और फिर भी देखना कोश्चन करते समय के लगटर दोगे फिर मेरे को भूस आएगा कि यार इतने बार याद दिलाने के बाद भी तुमने गरबड कर दिया है तो तो जादा से कम माइनस किया जाता है हमेशा यह बात हम लोग बच्पन से जामत है तो पार्मूला क्या जाएगा यह आजाएगा तो तीनों केस लिख दिया है कि गौर्द समझ पाए कि कैसे करोगे बात कमझ में आ रही है ना दोस्त देखो जब मिक्स्चर आप श्ट्रॉंग ऐसीड श्ट्रॉंग बेस आएगा तो मिक्शर आप श्ट्रॉंग आप इसके तीन केस बनेंगे ठीक है तीनों टेसों में तुम्हारा काम क्या है सबसे पहले हैं और रोजज ये निकाल को दे दिये माइनस ब्हेढ़र टूटल कॉया चा요 सब्सक्राइब के इसे टोशन होगा और क्या निकाल यॉसक्तanna गया तो प्योएच निकल गया और प्युएच निकालने के बाब कि प्याच पारो और भास समझेक पारो कैसे तो लोग तीन कोश्चिन करते हैं गौर से समझ ये तीन कोश्चिन आपके पहला अगर दूसरा तीसरा वह गुंती भी भूल गया यह अब क्या है कोश्चिन ज्यारा समझों 100 ml ठीक है 100 ml स्वरियर 10 की पावर माइनस तू मोलर स्चिन मिक्स बिद देखिये तो फिप्टी एमेल तू इन्टू टेन की पावर तू मोलर एने वेच पहला कोश्चिन दूसरा सेम कोश्चिन है 100 ml 10 की पावर तू मोलर स्चिन अब देखना अंसर सब के अलग अलगा रहा है ठीक है 100 ml ठीक टू इन्टू 10 की पावर माइनस तू मोलर एने वेच तीसरा 200 ml 10 की पावर 2 मोलर स्चिन अब इन सब का पी एच निकालना है इन सभी कोश्चिनों का पी एच निकालना है निकालो तो पहले हम क्या करेंगे स्ट्रॉंग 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 स टो इंटू टेन की पावर माइनस च्व कि बन आ गया का एच एन और यह हैं बराबर बराबर आए तो धूर्स पिएज किता हो गया है शाथ हो गया और यह कैसा हो गया और अच्छा अब यहाँ इसको करते हैं है जार निकाले तो देखो और कितना एंग वन है सॉंग दिंदण की पावर माइनस तो फील किया वन ऐसाए निकालो का वन या है यह पर वच पर वन ही ना तो है तू इटरिन की की पावर माइनस टू कितना आया Thai वे चैंड जयादा है it a chance сдел तो पाज से सलोशन यह बेसित सलूशन हो ठीक है प्याच कैसे आएगा ज्यादा आएगा निकालेंगे कैसे पहले श निकालेंगे क्योंकि solution basic है कैसे निकालेंगे बेस माइनस एसीड क्योंकि एम इन टू भी तो निकाली चुक्छे हो ना है कि नहीं बेस माइनस एसीड अपन टोटल वैलूम टोटल वैलूम कितना है भी ब्लस वी टूटो तो वन अपान 200 मतलब 5 इंटू 10 की पावर माइनस 3 कितना आ गया 3 माइनस लॉग 5 तो पी एच कितना आ गया 14 माइनस 3 माइनस लॉग 5 तो यह आ गया 11 प्लस लॉग 5 अब यह चीज निकाल चुके और यही चीज तो प्लस माइनस हो रही है देखो जब निकाल ली चुके हैं तो बस माइनस प्लस ही तो करना है किसको किस से माइनस करना है बस यह देखना है और जो ज्यादा होगा ज्यादा वाले से कम वाले को माइनस करके डिवाइड कर देना हेलुन अब इसमें आ जाओन में एच आयन निकाला हम तू इंट्वक हर माइनज तो बता कितना ह्या पटो को हूं Church की पावर माइनछi तू कितना अया वन एच यह जाद है किससे ओधन से ऑपन से तो एच एट पावर को होगा इसरी एक स्वालूज हम konnte कई होगा साथ से कम होगा baik τι के अब निकालोगे कैसे पहले है निकालेंगे कैसे निकालेंगे है थाइन माइनस ओए चैर डिवाइड़ वैलू रूल तो याद है न है Hong तो भाईया दोस्त है चैन कितना आ गया तो इसको दस कर लो उपर दस कर लिया तो 3.34 इंटू टेनेश्ट की पावर माइनस तो पी एच कितना आ गया तीन माइनस यह माइनस यह भेडो तीनो केस थे तीनो केस का एक एक कोश्चन करा दिया हमनों बस आपको ऐसे ही करना है ज्यादा कुछ करना ही नहीं है कि पी एच ऑफ सलूशन ऑफ डाइलूशन अब यह डाइलूट कर दिया जाएगा तो पी एच कितना आ जाएगा इसको भी बता देते हैं देखो गौर समझेगा कि डाइलूट करने पर क्या होगा देखिए सब्सक्राव में यह हमारे पास एसिड्ट था यह बेस था कभी दोनों में से किसी को भी डाइलूट कर सकता है तो था अब इसमें इन्होंने क्या के पानी मिला दिया अब पानी मिला दोगे तो क्या होगा ऐसट तो एसटी रहेगा मगर कंसंट्रेशन चेंज हो गया और वै कि वैलुम कितना हो गया वी वन प्लस वी टू पानी मिलाने के बाद आप वह इसकी मौलर्टी पूस्ते पूस्ते हैं जो हमारा स्लूशन आ रहा है दोस्त इसका पियज बता दो वह इसका पियज पोस्त तो बताओ कैसे निकाला दे कहानी यहां पर है तो देखो यार करना कुछ नहीं है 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 एचाइन कंसंट्रेशन आप सलूशन देखिए यह लिखा एम वन भी वन डिवाइड़ वाई टोटल वैलूम है बस है यह हमारा एचाइन आगया तो पी एच निकालना तो तुम्हारे लिए बाई हम कखेले और यह दी ओएचाइन होता तो डिक्टो यही फार्मूला ओएचाइन के लिए लगा देना कि अभाएगा हाज पात समझ पायक कौन क्या है तो ऐसा क्यों कि यह कुछ करना यह नहीं है यह क्या गए एन इंटू वीवन प्रमी विवन क्या कि मौल आप एचाइज जितने मोल अचाइन के यहां होंगे उतना की मोल यहां होंगे चाइज हूआं क्योंकि तुमने वैलू कर दिया नया कंसंट्रेशन आ गया कंसंट्रेशन आ गया तो पिया जाएगा बस अब किसी ने का सर्द रहा एक चिपका के बताओ तोस्चन तो मैंने का वेरी गुट बिटे अभी बता दे दें देखिये देखो बच्चो एवान लीटर 10T पावर माइनस 3 मोलर है एश्टू एसो फोर सलूशन डाइलूटेड तो टाइमस तो टाइमस देन कल्कुलेट पी एच ओफ रिजल्टेंड सलूशन यह कोश्चन पूछ रहे हैं कि एक एश्टू एस फोर का सलूशन है उसको डाइलूट कर दिया गया है पूल टाइमस तो बता उसका सलूशन का आंसर क्या होगा मनद पी एच क्या होगा तो यार दोस्त कैसे निकालोगे जैसे पताया है एंड क्या है दो वो क्या है टैन की पावर थ्री वन अब वीवन प्लस बीटू कितना हुआ यह वीवन है फोल टाइम डाइलूट किया तो इसका नद चार भी हो गया तो टोटल कितना हो जाएगा पांच अरे भाया यदि यह एक लीटर है पंटधा आ लुटस चाल लीटर्स फोला टाइम डायलूट कर दिया सथो टोटल कितना हो गया वीवन प्लस बी टू रिखने न sigue है तो इसको कर ले explored की पावर माइनस फॉर ठीक है तो यह आगया फॉर लॉग फॉर पीज की वेलु आ गए जो पावर में उसको यहां लिख दिया माइनस करके बोलेंगे यह तो जब भी कहीं डाइलूशन को कोश्चन आएगा ऐसे करना ही अपने को कुछ करना ही नहीं होता है ठीक है कि नहीं जैस एक एसे निकाल होगे हम सब को पता है कि एक ऐसे डिसोसियेट होते हैं पार्सली डिसोसी और जोटे है इसमें टार्म यूज होने लगेँ क्या ऐलफा का कंसंट्रेशन सी 00 ती इक्वल टू जिरो यह जब इकलूब्रियम आई तो c1- एल्फा c8 एकलूब्रियम ठीक है कि नहीं प्यारे बैच्चों आईसे तो ब्रेक करते हो तो एक चायन कंसंट्रेशन आया कितना एक चायन कंसंट्रेशन आप सलूसन आगया है सी एलफा तो यदि कहीं से एलफा की वैलू मिल जाये तो खेल खतम हो जाता है तो एलफा की वैलू आप लोग निकालते हो क्या एलफा इक्वल टू अंडरूट के ए अपॉन सी इफ यहां पर जैना ध्यार नकिएगा इफ एलफा लेस देन वन हो काफी छोटा हो तब सब्सक्राइब यह वैलू निकालते हैं जब इसको आप डाल दोगे तो मेरे प्यारे बच्चों पी एच का फार्मूला आजाएगा वन बाइटू पी के ए माइनस वन बाइटू सी यह देखें यह क्या है पी एच आप वी कैसिड है पी एच आप वी कैसिड कब नोट डाल के दिख रहा हूं नोट यह पी एच आप वी कैसिड का फार्मूला तब है जब एल्फा लेस लेस देन वान हो एल्पा वन से छोटा हो मतलब वन माइनस अलफा अप्रोच कल वन माना गया हो यह सपोस किया गया हो तब है और जर्नली यही पे आता ही है तो पी आच आप वी कैस पता है ना अरे भी यह पीके एक्वर्टू माइनस लॉफ के एए ठीक है ऐसे अंसर आजाएगा नेक्स्ट मिक्शर आप वी कैसी डैने स्ट्रॉंग एसीड अब देखो हमें पी एच निकालना मिक्शर आप वी कैसी अच्छा यह सारे पीए जो है ऐसे लिखे रहा है ना हम में लग रहा है इस मौल बनाएं इन सब को कैटल कर लो है कि यह सब के सब कैटल है चोंगे और वैसे तो यह बात आप जानते हो मगर अब मैंने देख लिया है तो लिख देता हो नहीं तो आप अपने आप समझ जाते यह बात इतनी नाजुक सी बात है कि हर बच्चे को आती है नेक्स्ट और कहां चला गया किस्ता पढ़ा दिया आपको आप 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 आफ यह देखो यार तो चलिए हम लोग कहां पर टहल रहे हैं मतलब कहां तक पहुंच गए हैं पढ़ाते पढ़ाते यह आ गया है है भी अटेश अटेशर ओंट पर यदी हैसा कहीं पर आए को कैसे करना है तो यहार ऐसे करना है देखो हमने माना airb हमारा एक वीक हैर है टीक है जिसका cholen परब्रहा च्रॉबच ट्रोंट दे जिसका concentration c2 है अब इसका h n equal to जो आएगा वो यह आएगा c2 plus under root c2 square plus 4 k1 c1 divided by 2 h n आ गया तो ph आ जाएगा ठीक है और यह k1 क्या है dissociation constant of weak acid strong acid का dissociation constant ठोड़ी लेते हो यह rare case में तुम्हारे पास आएगा और वैसे यह मान की चलो तुम्हारे यहां आएगा ही नहीं यह किस इसी वज़े से आजाए तो बस फार्मूले से क्या निकाल लोगे h n और फिट बैलू डाव दो लोगे प्याच और टू वीक एसीड इसकी भी प्रवर्वल्टी बहुत कम है आने की मगर यदि आ जाए तो बस तुम्हें कुछ नहीं करना है है एक आयन आप स्लूशन इक्वाल टू अंडर रूड कि एवं सीवन प्लस के टू लगा देदा है है अ कि अजाएगा तो फी एचार के दम क्या है आप जानते हो दिस शीचेशन बार तुझ आ सब्सक्राम सिट्रहएट कंसंट्रेसन अ अफ ऐसे डिजू अब जरह देखो, question पर आ जाते हैं, अब question की बारी, तो जरह देखो क्या है, calculate the poh of a solution at 25 degree centigrade that contains 1 into 10 की power minus 10 molar hydronium ion, क्या लिखा है, hydronium ion, तो यार इसने का है कि hydronium ion इतना है, यह देखो, कि इतना hydronium आया, अब पूछ क्या रहा है, ph पूछ रहा है, तो यदि h i n इतना है, तो o h i n कितना होगा, h i n into o h i n का multiply क्या होता है, 10 की power minus 14 के बराबर, तो o h i n निकाल लो, ठीक है, कितना आ जाएगा, साप दिख रहा है, 10 की power 4 आ जाएगा, अब यार o h i n 10 की power 4 आ गया, तो डारेक्ट लिख दू, ph कितना आ जाएगा, poh 4, क्यों, o h i n concentration equal to 10 की power minus poh, compare कर दिया, नहीं तो फार्मूला लगा लो, कोई आंसर है, ठीक है, बात खतम हो गए, और कोई बच्चा चाहे है, कि मालो कोई बच्चा कहता है, सर हमें तो पता ही नहीं था, और फिर, ph plus ph equal to 14 करके निकाल दो, तब भी अंसर से हम आएगा, next, equal volume of 3 acid, solution, ph equal to 3, ph equal to 4, ph equal to 5, are mixed in a vessel, what will be the h i n concentration of the mixture, वो कह रहा है, 3 equal volume है, एक का कंसंट्रेशन ये है, एक का कंसंट्रेशन ये है, एक का कंसंट्रेशन ये है, समझ पाए कैसे किया, अरे भाईया, h i n concentration equal to क्या होता है, 10 की power minus ph, प्यस दिये हैं, तो h i n concentration आ गया, इसका वैलूम भी है, इसका भी है, इसका भी है, इसका भी है, अब वो पूछ रहा है, final अच्छाएन कितना होगा, तीनों को मिलाओ, तो कैसे मिलाओगे, m into v, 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 divided by total value, v1, v2, v3, मैंने दो के लिए बताया था, और यहां दो से ज्यादा होगा, तीन होगा, तो तीन के लिए ऐसका इसका बताया था, अब इसको solve कर लो, वी से तो भी उड़ो गया, तो यह कैसे आएगा, यह आएगा, यह आएगा, 10 की power 5, 1 plus 10, plus, sorry, पुल्टा जोड़ी है, 100 plus 10 plus 1 divided by 3, 10 की power 5 common ले लिया, तो यह 10 into 10 की power 5 होगा, यह 100 into 10 की power minus 5 होगा, तो 10 की power minus 5 सबसे common ले लिया है, तो यह कितना हो गया, 111, divided by 3 into 10 की power minus 5, तो यह कितना हो जाएगा, 9, 9 का 2 हो गया, 7 की किस, 10 की power minus 4, तो pH equal to, अच्छा, अच्छान concentration पूछ रहा है, तो 3.7 into 10 की power minus 4 कोई है, यह है, आंसर आगे, बस समझ पाए, अरे दो strong acid के mixture वाला फार्मूला है, acid strong मिलाएगा है, तो M1, B1 मिला दिया, next, the hydrogen ion concentration of 10 की power minus 8 molar SCL, equal solution at 298 Kelvin, वो कह रहा है, hydrogen ion concentration बताओ, तो आपको पता है कि hydrogen ion concentration of solution कैसे निकाला जाता है, मैंने आपको क्या पढ़ाया है, 10 की power minus 7 plus, H ion concentration of acid, जोड़ दो यार, यह तो बहुत easy question पूछ रहे हैं, यह तो PS तक भी नहीं पहुंच रहे हैं, यह लोग आ गया, है कि नहीं, 1.1 इंटो 10 की power minus 7, क्यों, वो कह रहे हैं, the hydrogen ion concentration of 10 की power minus 8 molar HCl Equus solution at 298 Kelvin, तो यह आ गया, hydrogen ion concentration, कहां पर दिया है, मैच करा लो, 1.0525 इंटो 10 की power minus 7, next, what is the pH of resultant solution, when equal volume of 0.1 M, एनेवेच 0.1 M, 0.01 M, SClR, यह लिएन है, तीन केस बनेंगे, strong acid, strong base की case में, मैंने क्या पढ़ाया था, याद दास सही है, यदि याद दास सही है, तो वही चिपका दो, देखो, मैं एक बार तुमें दिखा भी देता हूँ, यह देखो, mixture up, strong acid, strong base, पहले है, और है निकालो, चेक करोगी क्या relation है, बराबर हैं, तो साथ, है जदा है, और है तो कैसे करोगी, अब यही काम करना है, यह देखो, अब हम क्या करेंगे, पहले हम निकालेंगे, हन, कितना हुआ, concentration कितना है, यह, और volume equal कह रहा है, तो V माल लो, तो 10 की power minus 2V हो गया, OHN निकाल लो, मेरे प्यारे बच्चो, OHN कितना है, 0.1 into V, तो यह 10 की power minus 1V हो गया, दूसरी बात, OHN ज़्यादा है, हन, तो solution कैशा होगा, basic होगा, pH क्या होगा, सास से ज़्यादा आएगा, पक्की बात है, अब आप देख लो, इतनी बात से ही, हमें पता चल गया, अलो, यहां तो बिना solve पर यह answer तक आ गया, समझ के कैसे, भाई, HN इतने आ रहा है, हो अचान इतने आ रहा है, solution हो गया, basic, solution basic हो गया, तो PS से ज़्यादा आएगा, अब सास से ज़्यादा कोई answer ही नहीं है, सिर्फ एक answer है, तो वही answer ही होगा, क्यों निकाले हम लोग, यह उनका question सही है, यह उनका question सही है, total value 2B, next, which of the following is true for any diprotec acid, diprotec acid, first dissociation constant, K1, second dissociation constant, K2, सबसे ज्यादा होगा फिर सेकेंड फिर थार्ड इस तरह से सो और किसी भी एक ऐसीट के लिए फिर से जादा फिर सेकेंड की फिर थार्ड की ऐसे ऐसा कहीं लिखा हो टिक कर दो कि वाट इस दा ओव चैन कि इन दा फाइनल सलूशन प्रिपेर बाइं मिक्सिंग ट्वंटी एमल आप जीरो पाइंट फाइंट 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 फिर देखो वहिए ऐसीड और बेस मिला जा रहा है सॉल्ट अब ओव चैन उन्होंने पहले ओव चैन सलूशन में पूछा है कि वाट इस दा फाइनल ओव चैन कंसंट्रेशन डारेक्ट निकाल दे तो पहले चैन देखो है चैन कितने हुए मेरे दोस्त पॉइंट जीरो फाइव इंटू ट्वंटी यह भी देखना यहां पर वन आ रहा है ठीक है मैंने कैसे लिखाया है वही लिखिएगा बीस पंचे समझा क्या आया हूं इंटू तू समझ गया क्यों आया है अरी यह देखो लिखाया है तो टू इंटू एम इंटू वी जड़ा कर दो या दोस्त यह हो गया साथ पार्ट का च्छे आया है तो ओए चैन ज्यादा है तो सलूसन बेसिक होगा वह खुद बता रहा है फाइनल ओ होंगे ओए चैन माइनस है अपन टोटल वैलूं टोटल वैलूं कितना है तीस और कितना है पचास है तो पांच डिवाइड़ बाइड़ पांच पॉइंट वन आ रहा है कोई आंसर और यह कैसे कर रहा हूं समझ रहा हूं ना यार देखों पीछे पूरा कॉंसेट चिपका चुका हूं तो आम मैं डारेक्ट कर रहा हूं यार हाना को ओए चैन के मोल माइनस है चैन के मोल अपन टोटल वैलूं फार्मला तो याद है ना बस वही लगा दिया at 25 degree centigrade the dissociation constant of a base boh is 1 into 10 की पावर माइनस 12 the concentration of hydroxyl ion in 0.01m aqueous solution of base would be दो को यार hydroxyl ion का concentration पूछ रहा है आपको दिया क्या है kb equal to 1 into 10 की पावर माइनस 12 c.01 molar ऐसे अब तुम से कह रहा है कि बस यार हमें ओए चैन का concentration बता दो कितना है इतनी सी बात पूछना चाहता है तो यार डायरेक्ट तो आपको फार्मूला अभी पढ़ा क्या है हो कि यदि बीग बेस है तो आंसर क्या होगा ओए चैन अरे जैसे वीक एसिड का वैसे बीक बेस का यह देखो अभी तुम पढ़ाया है यह दिखो जो पढ़ाया वह यह अचैन अच्छा यहां पर एचैन कंसंट्रेशन लिखना बूल गया डायरेक्ट यह लिग दिया यह देखो यह आता है तो यह जब है तो के यह जब होता है तो के भी होता है इसी फार्मूले में बस आप वायलू डाल दीजिए तो वायलू डाल दो तो देखो 1 इंटो 10 की पावर-12 इंटो 0.01 इसका मतलब 1 इंटो 10 की पावर-10 और-10 का मतलब हुआ 1 इंटो 10 की पावर-5 तो 1 इंटू 10 की पावर माइनस 5 हमारा राइट आंसर हो गया है चेक कर लो आउनाइजेशन कॉस्टेंट आफ एस्टीक एसिड इस 1.7 इंटू 10 की पावर माइनस 5 कंसंट्रेशन आफ एचायन इतना फाइंड आउट इनीशिल कंसंट्रेशन आफ मालेक्यूल देखिए आपको के दिया है आपको एचायन कंसंट्रेशन दिया है यह देखो आपसे सी पूछ रहे हैं तो यार अभी आपने पढ़ा है एचायन कंसंट्रेशन इकवर्टू के इंटू सी पस्ट वैलू डाल दीजिए और एचायन कंसंट्रेशन निकाल लीजिए ठीक है के इंटू सी डाल पर कर लोगे हैं नेक्स्ट अब जडरतेक्व यार प्यारे बिच्चो अब हमारा next topic आ गया है सौर्ट हाइड्डोलिसिस तो को सौर्ट हाइड्डोलिसिस में भी कोउष्टन आते है कैसा कोउष्टन आता है इस बाद को डिसकस करते है तो सबसे को पता है कि acid और बेस reaction करेंगे तो क्या बनेगा सॉल्ड बनेगा है कि नहीं अच्छा कितने तरह के साथ होते हैं चाइप आप सॉल्ड तो ज़्यार देखको ताइप आप सॉल्ड की यदि हम बत करें तो हमारे पास इतने तरह के सॉल्ड मिलें में इतने तरह साथ मिलेंगे जरा देखे कि यह देखिए प्यारे बच्चों कि इतने तरह के हमारे पास सॉल्ड मिलेंगे एक कि दो तीन और चार तरह की शॉल्ड कौन-कौन से सॉल्ड देखो आइसीड और बेस मिलने से सॉल्ड बनना है तो आइसीड कितने तरह के हो सकते वेशर लो वीग एसएड हो सकता है कि कितने तरह हो सकते हैं दो फोट पहला सउल्ट मिल सकता है कि जब आप इस ट्रउंग बेस से रियक्षन करम हैं हुआ ठीक है ना जैसे आपने क्या किया और आए वेच्ट की रियक्षन से करा आइप दूसरा हो सकता है कि जब इस्ट्रॉंग एसीड की रियक्षन आप वीग बेस से करो तो इस्ट्रॉंग एसीड और बीग बेस का एनच 4 कि एनच 4 और वीग बेस एसल टीसरा हो सकता है जब आप वीक एसिड की रियक्शन इस्ट्रॉंग बेस से करो और चौफा हो सकता है कि जब दोनों वीक हो ऐसा किसी ने का सर एक्जामपल दे दो तो एक्जामपल भी दे देते हैं पूरा लिख देते हैं फ्रेंग एसेट ःस्च एस्टरॉंग बेस आ एनिवएच तो सार्व बना अ सी दे इस्ट्रोंग इसेडस एसेट बना यकबेस नहौत ऐसरा आ को एंह यह यह थे वीकशेड एस्टिक एस्ट्थ시ением इस्ट्रॉंग बेस आनिव होड कीमण नवेस्ट यह देखो आभ वीक एसेड सो तेक एसेड वीक बेस एने हैं इस पोरो वेज ऊट क्या बना आमोनियम एसीडवर कि यह देखे हो तो सौट क्या होते हैं ऐसेड बेस रिएक्सिंट करते हैं इस वाट बनते हैं सौल्ड चार करने के हो सकते हैं अगली बाब हो सकता है किसी देखो सॉल्ड को काइसे पैचान निए और ऐना और इन है कि टेंगे तो दे दिया करो तो हमें तुरंत बेस मिल जाएगा और बेस को आप देख लोगे कि वीख है या स्ट्रॉंग क्यों बच्पन से देखना आता है और एनायन को दे दिया करो एचायन तो जब एचायन दे दोगे तो वो क्या हो जाएगा एसे तो हम सौर्ड का इंडिकेशन इस तरह से करें हम क्य क्या करेंगे कर पाइन को देढ़ेंगे उल्टा देना है प्लस κो मैनस- माइनस को प्लस दे दोगे वारतर का Hey थोका माइन πολύштंus को प्लस देदो दोगे, वाटर का तो क्या पता चल जा जाएगा दोस्त कि वह किस कैटेगरी का सॉल्ट है बच्च्चोंने का नहीं सर्ट थोड़ा साब बताओ तो मैंने का जरा बताना सोडियम कार्वोनेट किस कटेगरी का साल्ट है तो कटाइन कौन सोडियम कटाइन को यह दिया और निगेटिव आइन को क्या दे दिया प्लस आइन उल्टा देना एपोजिट प्लस को माइनस देना माइनस को टेना है वाटर वाटर जैसे सोडियम प्लस ता तो वाटर का oh en इसको मिला कार्बोनेट माइनस था तो वाटर का चाहन इसको मिला अब आप आप यह कार्बोनी कैसे ड़ी कैसे इसका मतलब यह सौड कैसा है यह सौड जो है इस ट्रॉंग बेस और वीक आसिट का सौड है तो इस तरह से आप सौड को एडेंटिफाइ करोगे यदि हमें कहीं जरूरत पढ़ी तो और बैटा पढ़ेगी तो जरूर है पढ़ेगी जरूर इसलिए ध्यान लखनेगा कि एडेंटिफिकेशन कैसे करते हैं सौड का यह कुछ कट अब नेक्स्ट माइंट है हाइड्योलिस क्या होता है रहina हैवाइज वाइज सौड कि हैड्योलिसिस करा होगे ना तो हाइड्योलिस भी तो पता प happiness क्या हो it कैसे हो मतलब होता है जव वाटर में एच और ओ गल्डि का बॉर येकसीन में ब्रेक हो जाए आ शर्टे डूरिंग रियक्ष enemies यदि डूरिंग रीक्षिन एच और और वेच के बीच अपने ब्रेक हो रहा है तो वह उइरो निसे बोला एगा फॉर इकजामपल जैसे यह देखो इसमें कौन से लिएक्षिन हाय जाइक आप मुझे बताई estou एक रेक्सन यह लिखिए है एक रेक्षन प्यारे बच्चों यह लिखिए है इस में तो इसमें हो अच्छ की बीच का बाउन ब्रेक हुआ है इसमें हो कि बीच काउन थोड़ी प्रेक क्वा है है यह हाइड्रेशन एसी टेटा अएन के चार वाटर आ गया है तो जब हरो लेको होता है तो है डिफिनीसल क्लियर हो गई salt क्यों होता है हट दो बाते दी अभ कहानी को, कहानी क्या घरा इस बात को समझो कि टाइब के escuch talked कि lah Sap contain the message होगी अब यह गल्चिक सोब की हो यह Colorado कि सुक्रिक एद इस कारने कि नहीं किश टियब के सॉड़ कि हईह टोल इस उती जह समझझें Weak Acid and Weak Base Conjugate Ion only participate in Hydrolysis Process. सब की Hydrolysis नहीं होगी मेरे प्यारे बच्चों Weak Acid Weak Base Conjugate Ion की Hydrolysis नहीं होगी मतलब किसी ने कहा क्या आएने की Hydrolysis होगी तो आएने की Hydrolysis नहीं होगी क्यों क्योंकि यह आएने मेंच का कांजूगेट है एने मेंच क्या है स्ट्रॉंग बेस क्या सी अलाएन की Hydrolysis होगी हम कहेंगे नहीं होगी क्यों किसका क्यों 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 यंदी आयन मैनस है तो उसको प्लस दे जो और यादि आयन प्लस है तो सिंपल जी बात है कि जैसे अमोनियम यहां कि हॉगी तो बच्चों का सर हमें कैसे पता चलेगा तो पहले मैं पैचानों बेश पैचानने के लिए क्या करना है क्या सोगी ही प्लस है कगी है उसकर फोटों कि यह देखुवा दो से बास समय पा रहे हो क्या 5-3 वीक बेस के कांजूगेट आयन सिर्फ हाइडडोलिश में पार्टिसिपेट टो इस स्ट्रांग एसीड श्ट्रांग बेस के कांजूगेट आयन नहीं करेंगे कैसे पहचान को माइनस दे दो प्लस को माइनस मुझे नहीं पता था कि होगी कि नहीं तो पहले मैंने देखा कि किसे कैसा याक्षन कैसे लिखेंगे तो यार दोस्त कुछ नहीं करना है माइन को प्लस दे दो है ऐसकी हाइडाश होगी की नहीं हमें नहीं पता था हमने इसका पहले बेस बनाए देखा कि यह नहीं इस पोर हैज 2 है का फिश्बाद है फिरSon2 रियर 50 किसकी हाइड़ोलिस करों किसकी नहीं किए बहुत इंपोर्टेंट है दियान लकिए किसकी आइड़ोलिस कर सी करोंगे मृक हुए आप यह आप ते कहाणी को आने बरहता है जब हाइड्डोलिसिस करेंगे तो होगा क्या तो जरा देखो होगा कितनी बाते किसी हाइड्डोलिसिस में आती है और हमसे पूछी जाती है तो देखो इस टेबल को आपको याद रखना बहुत जरूर यह अच्छे से कि देखें प्यारेक्ट कि इस टेबल पर आप नजर रखेंगे देखो यार हम लोगों को इतनी टेवल चाहिए कहां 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 क्या क्या लिखना है जरा गौर से ध्यान दीजिएगा ठीक है अपने काम की हम लोग बाते लिखेंगे एक मिनट प्यारेक्ट कि देखो प्यारेक्ट केवल में कहां कहां क्या क्या लिखना है सबसे पहले यह तो सॉल्ट है ठीक है कि कौन तो सॉल्ट होगा कैसा सॉल्ट होगा ठीक सॉल्ट पहले लिखा जाएगा फिर हम लोग लिखेंगे उसका क्या है फिर हम लोग लिखेंग क्देश झाले डिखेंगे हैं फिर लोग लीखेंगे एइच ति निखेंगu दिखेंगे पीएच पिर लिखेंगे नेचर असंसर चाहिए बात है जड़ा समझिएगा ऐसे पहला साउड कौन सा है है Как Pender करदा सॉल्ट है हमारा इस ट्रोंग एसट बइस की स्ट्रोंग एसल्ट इस ट्रोंग का सवय एक्जांपल एन Bet दोस्त आरे दोस्ति है क्या ह 걱정 होती है नहीं को आंद का कry extra last t क्या क्या है यह तो किसका है इसको प्रोटॉन दो माइनस को प्लस दोंगे तो इसका मतलब कि स्ट्रॉंग एसिद इस ट्रॉंग बेस हाइड डॉलिस में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो उनका पीएच क्या आएगा सेवेन और वो क्या होंगे नियुट्राल कि यह सेवेन वा तो नुट्राल वह न समझ पहेँ इस ट्रॉंग एस ट्रॉंग इस के के सौर्ड की हाइड्ड़ो लिशेस नहीं होगी क्यों नहीं होगी मैंने अभी पीछे concept दिया था इस ट्रोंग एसेट इस्ट्रोंग बेस हाइड डोलिसिस में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं और एंड यह जो यह इस्ट्रोंग आशीट इस ट्रोंग बेस का सॉल्ट है अब दूसरे आओ कि दूसरा यह देखो sodium acetate कैसा है weak acid strong base का salt है कि इस की hydrolysis होगे salt मेंदो आयन है तो क्या दोनों आयन की होगी या किसी एक आयन की नहीं होगी क्योंकि sodium ion क्या है नहीं का conjugate है वह strong base है citate आयन की होगी बिल्कुल इसको proton दो Tic Acid बना यह वीग acid का conjugate zone है इसकी होगी तो यह एक है little कि कितना आएगा कि मैं एक क्या होता है यदि आप लोगों को नहीं पता है तो मैं लिख देता हूं यह क्या होता है यह होता है hydrolysis constant जैसे dissociation constant वैसे ही hydrolysis constant कोई नए बात नहीं है और यह सारे equil superiority PARP यह क्या होता है जैसे degree of dissociation होता है वैसे ही यह होता है degree of hydrolysis इसको as a alpha treat करो यह क्या होता है जानते ही आफ 저le आफ देखो kH का फार्मूला क्या होता है। कह समझेंगा क्योंकि बच्चों को याद भी तो करना पड़ेगा जो वी को डबलु लिखो के डबलु के नीचे वह लिख दो जो भी खो कौन का है एसीड तो एसीड का distortion कि के-डबू लिखा और अपान में क्या लिखा जो-वी एस इट वीक है तो इसल्ट सिअसन कोश्टन और बेस बीक है तो वीस का डिसोसीर संब्रों है एक क्या होता है है कि यह निल्ट थो तो不figischer uton और से ये देखो एज की वैलू यह को वालु 0 Hy ate degree of hydraulic के लिए हरो आपॉन सी होता है जो L2 और है ख की अहीं को तो यह on गया पउन सी तो ह suck yourikk &c अब यह क्या बता रहा रहा है यह दी concentration जादा है तो hydraulic कम होगी यही जए करो यह बता रहा है सुरा चेक करो यह होगी तो यह बिटायक अपने काम की बात है तो डिट्टो अलफा की तरह होता है यह अलफा भी कहता था वह यह कह रहा है चलो कहानी को और आंगे बढ़ाओ पीएच कितना होगा इसका पीएच होता है क्या है पहले बताओ इस्ट्राउंग कौन है बेस यदि बेस क्या हों सास से जाधा तो इसमें बूक है क्या जुड़ेगा यह जुड़ेगा ऑफ कि और यह से घेंगी से बन प्लस हाफ पीएच्टे फ्लस हाफ लॉक कि प्लस हाफ लॉक सी disparity यहाद रखे और कुछ कुछ आपको याद रखने जरूरत नहीं इतके से आपका काम हो जाए जो बाते बताता जाओं वो अच्छे से रिवाइस करते जाएगा ठीक है अब जाने को पच्चो नेक्स्ट नमबर कि यदि हमारे पास सॉल्ट ऐसा हुआ कि इस ट्रॉंग एसीड वीग बेस कि इस ट्रॉंग एसीड वीग बेस मतलब एन एच पॉर सीयल तो क्या होगा मैंने आपको फार्मूला लिखने का कॉंसेट क्या बताया कि जो वी खो उसको लिखो अब वी कौन है बेस तो यहां पे क्या है के भी है एच का फार्मूला डिट्टो सेम है आप के एच अपान सी और के एच की वैलू क्या है के डबलू कॉरी यह देखो इसका मतलब यदि कंसंट्रेशन ज्यादा होगा तो हाइड्डोलिसिस कम होगी अब नेचर बताओ कैसा होगा सलूशन का सलूशन जो है सौर्ड का जो सलूशन है वह सडिक होगा क्यों इस ट्रॉंग कौन है एसिड और यदि सलूशन है तो पी एच क्या होना चाहिए साथ से कम तो यही चीज अब माइनस कर दो जो चीज आपने प्लस में कर रखी है वही सारी चीज माइनस में कर दो यह देखो सेवन माइनस हाफ पी के भी अब पी के भी लिखिएगा माइनस लॉक सी लास्ट एंट फाइनल कि इसको देख लो कि अब लास्ट एंट फाइनल जड़ा चेक करो बच्चो फोर्थ नमबर वीक एसिड वीक बेस दोनों ही वीक हैं तो मैंने क्या पढ़ाया था जो वीक होगा वो नीचे आएगा क्या वीक है दोनों तो दोनों नीचे आएंगे है एच इकवल टो अंडर रूट के एच कि अब जड़ा इस पार्मूले को अच्छे से देखो जो नीचे लिखा है यह वाला डिग्री आफ हाइड्रोलीशिस का करें डिग्री आप हाइड्रोलीशिस मętं सी गायव है इसका मतलब वीक आसींड वीक बेस की हायड्रोलीसिस कंसरण्टरेशन पे kidney करती वीक एसट वीक बेस की डिग्री आफौइड्रोलीशिस कंसर्ट्रेशन आपsh नहीं नहीं करती है देख लो यह इंपोर्टेंट पॉइंट है ध्यान नख्येगा पूछा जाएगा ठीक है इसलिए तुमारे लिए कुछ बना देता हूं थोड़ा सा इधर खिसका दू नहीं तो यह जो है ना तुम भाईया इधर आजाओ तुम भी इधर आजाओ थोड़ा सा तुम भी इधर आजाओ ठीक है ध्यान नख्येगा प्यारे बच्चो अब हेज कितना होगा सेवन प्लस हाफ पी ए माइनस हाफ पी नुसर कैसा होगा पता नहीं है क्यों कि नहीं हमें कैसे पता चलेगा अब इन दोनों की वैलू डिसाइड करेगी कि ना कि सलूशन कैसा मैं अगले पेच पे लिखते हैं देखो यादी पीएच इक्वल टू एक नट प्यारे बैचो पीएच इक्वल टू ग्रेटर देन सेवन कब आएगा जब हाफ पीके ए बड़ा हो हाफ पीके बीचे और यादी पीएच सेवन आ गया तो यह कैसा होगा बेसिक होगा अब पीएच लेज देन सेवन कब आएगा जब पीके छोटा हो पीके बीच के तो सलूसन ऐसे डिक आ जाएगा और यदि यह दोनों बराबर हो गया तो पीएच की वैलू कितनी आ जाएगी साथ तो न्यूट्रल हो जाएगा है बात समझ रहा है यह देखो अब यह दिए बड़ा हुआ तो सेवन प्लस आएगा यह बड़ा हुआ तो सेवन से कम आएगा और दोनों बराबर हुए तो सेवन आएगा तो तीनों चीजे पॉस्बिल है तो एक बात ध्यान नक्षना कि डिगरी आफ हाइड्डोलिस इस्ट्रॉंग एसीड इस्ट्रॉं अब यहीं फार्मूले अच्छे से अपलाई करने ठीक है अच्छे से फार्मूले पढ़ो लो अच्छा अगले पेज में आ अब यहां पर एक कॉंसर्ट चिपका देता हूं गौर्ष देखिएगा पी एच अब सॉर्ट हमें पी एच अपलट पर मैं प्रक्शंण कि पी एच अपल्ट कैसे कैसे निकलेगा कैhel से नीकलेगा इसके लिए दो बाते ध्यान नक्को है पिएच आप आपयम हमें किसका ज्यादा होता है सबसे ज़ादा pH of salt किसका होगा, basic salt का, यदि salt basic है, तो उसका pH सबसे जाधा होता है, आपको order लगा देता हो, देखो, basic salt का pH सबसे जाधा होगा, फिर किसका होगा, neutral salt का, फिर acidic salt का, acidic salt का pH सब से कम होगा, मतलब basic salt कब होगा जब strong base वीग acid हो neutral कब होगा जब दोनों strong यह कब होगा जब strong acid वीग बेस हो तो pH का order पूस्ते यह order of pH है salt में pH का order पूस्ते है तो pH का order निकालने के लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा नेचर यदि आपको नेचर निकल आएगा तो आप आराम से पी एच का और निकाल पाऊगे और यह अभी हम पीछे निकाल के लाएं ऐसा नहीं कि कुछ हम नया बता रहे हैं आपनी लोग तो लिख क्या है वो देखो यार बेसिक का सास से ज्यादा ऐसे डिक का सास से कम निउट्रल का साथ यही बात मैंने फिर से लिख दिये मैंने कोई नहीं बात थोड़ी लिख है आप इन्हीं फार्मूले को हम लोग अच्छे से अपलाई करते हैं देखो कि पहला कुश्यन इसको अच्छे से पड़िए which of the following salt give highest ps winter सबसे ज्यादा pH किसका होगा वाटर में बता भाई हाइस्ट पी अच्पूछ रहा है इस भ्यादा पीएच किस का होता यह kap Jeez सबसे ज़्यादा पिये basic salt का होता है तो basic salt देखो कौन को यह तो neutral है यह neutral है ठीक है यह basic salt क्यों किया दो अजया यह ट्रॉंग बेस और यह वी कैसे लिन करने इसका प्रॉप सबसे जाद आज यह इसको भी दे दो कटाय को क्या दो वह का दो वह यह चाय। यह इस ब्रॉंग ऐसिड है और यह वीक बेस इस यह इसका होगा बैशिक सॉल्ट पार यह बेशिक कर दो कि ऐसे कोशन खूब आते हैं द्यान नखना है पड़ो इसको कि एक्क्यूमोलर सलूशन आप दा फालोविंग सबस्टांस वेर प्रिपेर्ड सपरेटली वीच आप दीज विल रिकॉर्डेट दा हाइएस पीएच सबसे ज़्यादा पीएच किसका होगा बेसिक सॉल्ड रजा यह स्ट्रॉंग एसिड इस ट्रॉंग बेस है अरे यार बेरियम हाइड्र और एस सील को माइनस दो माइनस को प्लस को अब सबसे कम बेसिक हमें देखना बेसिक सॉल निकालना और यह देखो यह बेसिक होई नहीं सकता क्यों स्क्राइब होता है है यह और यह होता है यह यह भी विकार है यह अब कैसे पक्राद है वह पहरा हाई एस्ट पीएच किसका एक यह समय और सब के सब heating salt है को सबसे कम एसे डिक दिक साल्ट कौन होगा पूर्वलिम यह कोश्चन अच्छा ड्राकिया क्या खीक के सभी है और एसे डिक साल्ट क्यों कि सबका मालीक्यूल कौन है यह तो यह यह जैसे यह निशन प्राइब तो अब कैसे निकालो हमने आपको इस तो सबसे जदा होगा यह बस नूटरल यह यह बाइब कोई बेसिक है नहीं तो नूटरल सबसे जदा होगा आंसर आ गया जो पर लो लगा दो सेकंड में आंसर इसको पर लो भाई अब मेरे दोस्त बताना जरा यह कैसा सलूशन है क्या है क्वाइं टू मोलर सोडियम एसीटेट है अप्वाइंट वन मोलर एस्टी कैसीड और एचायन पूछ रहा है के भी दिया है एक्ट्वल में यह बफर का कोश्यन है तो जब बफर पढ़ाएंगे ना तब करिएगा इसको करो दा आयोजेशन पॉस्टेंट आप अमोनियम हाइड्र आप्साइड इस है अच्व नाइंट टो तो के यह क्या है कि अज़कर फार्मूला क्या है के डवलू अपन जो वी को वी कौन है अमोनियम को राइड माइनस को प्लस मिलेगा तो यह तो एसल हुआ इसका अब यह भी कहते नीचे क्या आएगा के डबलू की वैलू हम लोग जानते हैं 10 की पावर माइनस 14 के डबलू सौरी हां के बी की वैलू दी है अब याद डिवाइड कर लो के बी की वैलू दी है ना टो डिवाइड कर लोगे आंसर आजएगा इसको उपर ले जाओ वैसको यह हो गया दस इंट्टु 10 की पावर के नहों मिदू 10 आड़ कर लिया है दस पावर इसमें बन नहीं है तो यह आएगा फिर ठीक है डिवाइड कर लीजीगा आंसर हाजीर है पहुत पांच का मल्टिप्लाई करके देखने हैं पांते ही पंदरह पांच सते पैंतिस और तीस तीन पांच एकम पांच और तीन आठ एक बर और जोड़ दोगे तो आएगा अब जिना देखो यार अब हम लोगों को करना है बफर सलूशन देखो सबसे पहले बफर सलूशन में यह बताओ बफर होता क्या है बफर होता क्या है तो बफर देखो क्या होता है दोस्त बफर सलूशन क्या होता है यह हमारे पास कोई सलूशन है ऐसे ठीक है जरह बात को समझेगा इसमें क्या दिया एक ड्रॉप या फिर दो ड्रॉप एक ड्रॉप या दो ड्रॉप कितना होता है एक ड्रॉप को या दो ड्रॉप को कहते हैं एक एमेल या फिर दो एमेल strong acid और strong base मिलाएं किसी भी solution में यदि एक दो drop strong acid और strong base मिलाते हैं और pH does not change और उसका pH change नहीं होता है तो उस solution का नाम buffer solution रख दिया जाता है क्यों कि ये एक special property हो गई उस solution की उस solution की ये क्या हो गई एक special property किसी भी solution भी एक दो drop strong acid या strong base मिलाया जाए और उसका pH यदि change नहीं हो तो उस solution को हम buffer solution कहते हैं उस solution को हम क्या कहते हैं buffer solution कहते हैं यदि किसी solution में एक दो drop या एक दो ml strong acid strong base मिलाते हो और pH change नहीं होता है है तो ऐसे solution का नाम buffer solution रखता जाता है अब किसी ने का वो solution है कौन सा हमको कैसे पता चलेगा कि ये solution buffer है ये solution normal है क्योंकि normal solution में यदि एक दो drop strong acid strong base मिलाओगे तो pH change हो जाएगा और buffer solution मिला होगे तो चेंज नहीं होगा तो लोगों ने का यार यह बात तो ठीक है मगर हम कैसे पकड़ पाएंगे कि यह buffer solution है यह नॉर्मल solution है तब तो यह बताया गया जड़ा गौर समझो है यदि कहीं पे आपको weak acid और उसका conjugate iron मिल जाए इट्स conjugate iron सौल्ड यादि कहीं पे वीक ऐसी के आइन सौल का मिक्शर मिल जाए या फिर वीग बेस और उसके कान्जूगेट आयन का सॉल्ड का मिक्षर मिल जाए या फिर वीक ऐसीड और वीक बेस का मिक्षर मिल जाए इन तीनों में से कोई भी चीज मिल जाए तो वह बफर है बफर कंपोजीशन यह होता है है यह वीक एसीड और उसका कान्जूगेट साइल्ट वीकेशिट मतलब जैसे जा alltså ओ शका कान्जूगेत अइन कौन होता यह है और वीक बेस ऑस फिक एस फ्लस hunted और उसका कान्जूगेट आयन कौन होता है K मैं एनग कोर सिले मiph कांजूगेट आयन बफर है घीम एसना बّल्ध घ्ली कांजूगेट आयन कर एक ही ज़िक इसब बिल जाए तो बफ़र हैshelf पहचानने को खूब आता है तो ध्यान नखना फीख एसपर निकालना बहुत जरूरी तो बफर कमपोजीचन निकालना बहुत जरूरी तो बफर Phi कमपोजीचन क्या होता है बार मैं लिक रहा हूं ज्यड़ा ध्यान नकिये का क्यों क्योंकि यह Bitcoin important ha good important concept किसको भुफर बोलोंगे थेंदिज्जिय किसको भूफर बोलोंगे सबसे पहले वीक होना चाहिए था है सब्से पहले क्या होना चाहिए वीक होना चाहिए वीक एसिड और उसका कांजुगेेट आयन कांजुगेट आयन सॉल्ट वीक बेस उसका कांजुगेट आयन सॉल्ट या फिर वीक एसिड वीक बेस यह कहीं पर मिल जाएं तो यह बफर होते हैं बॉर एक्जांपल कि गौर्श मेरे से कहा एक यह बफर है देखो लो कि कार्वो बैसेड मस्तों चोड़ियम बाइल कार वनेट को क्या काहोगे बाफर यह वीक असीड हैए और गायनिक आयन सॉल्ट हुआ । तो यह क्या हो गया वफर हो गया इसी तरह से यह देखो नोग्यो एक एसिड और इसका वाइचर क्या होगा प्रोटान फाटाओ सॉल्ट बन गया यह यह इस है कि कि इसी तरह सी यह देखो वीक एसिड पासपोरस के आपसवा एसिड वीक एसिड होते है और उसका साट यह देखो बफर बन गया यह सब क्या है बफर सलूशन ठीक बफर सलूशन क्या होता है वीक एसिड और उसका कांजुगेट आयन वीक एसिड और उसका कांजुगेट आयन वीक बेस या उसका कांजुगेट आयन या वीक एसिड और वीक बेस का मिक्शर ठीक है ध्यान नक्खोगे यह बात यह बात ध्यान नक्खोगे आप लोग यह देखिए पहरे बच्चों इस बात को बहुत अच्छे से ध्यान लखिएगा ठीक है यह पूशा जाएगा आप से अच्छा अब कहानी को और आंगे बढ़ाते हैं कहानी को आंगे क्या बढ़ाते हैं बफर सलूशन को फर्दर दो पार्ट में डिवाइट कर दिया जाता है कि बफर सलूशन को फर्दर दो पार्ट में डिवाइट कर दिया जाता है कौन से दो पार्ट मेरे दोस्तों एक होता है एसडिक बफर एसडिक बफर एक होता है बेसिक बफर यह देखो एसडिक बफर है तो क्या सिच्वेशन है बेसिक बफर है तो क्या सिच्वेशन है जरा गौर से समझों एसडिक बफर किसको कहते हैं वीक एसड और उसके कांजूगेट आयन को एसडिक बफर कहते है पहला पर बेसिक बफर किसको कहते हैं भाईया बीग बेस और उसके कांजुगेट आयन को बेसिक वफर कहते हैं कि इसमें क्या बात आदें कांजुगेट आयन सॉल्ट कि किसी ने का ठीक है यार अब इसका पी एच कैसे निकालोगे यदि एसे डिक वफर है तो पी एच निकलेगा वह क्या होता है पी के ए लौग प्लास कंसंट्रेशन अप साल्ट अपन कंसंट्रेशन आफ एसिड यह साल्ट हो गया और यह अज़िए इनका कंसंट्रेशन रखना है यह देखू अब इसका कैसे निकालोगे तो यार बेसिक बफर है तो पी ओएच निकलेगा ना पी के वी प्लास लौग साल्ट अपान बेस इसका पी एच निकालना होगा तो क्या निकालोगे 14 माइनस पी ओएच इसका पी एच ऐसे निकालोगे यह हेंडर्सन एक्वेशन है तो जरह देखो बाफर को हम लोगों ने फर्दर दो पाल्ट में डिवाइट कर दिया इसलिक बफर बुटभ एसेडक बफर क्या वीक एसिडूसका का न्जूगेट आएन आएं बी सेडिक बफर का पी एच निकालने का फार्मुला पिएच इकवल टो पी के का फ्लेस लुक सॉ आप अ निकले गए ना यार दोस्त और फिर पिएच निकालेंगे इस तरह से ठीक है अब आंगे बढ़ते हैं अब जर्दे को एक बहुत बड़ा नोट कि गौर्ड समझेगा पिएच आफ कि वफर सलूशन अब डजनॉट कि चेंज ओन डायलूशन यदि हम सलूशन का डायलूशन कर रहे हैं तो पिएच आफ बफर सलूशन चेंज नहीं होगा द्यान लखिएगा कि इस बाप को ध्यान दाखिएगा कि पिएच आ और उब पफर सबूशन जो होता है वह चांज नहीं ओता है जब कि बाकी सारे मिक्शर को बफर का चांज नहीं होता है क्यों क्योवर की ये आसिडा और बेस का मिकशर है इसमें acid भी है बेस दोनों है तो प्याच आप बफर सलूशन डाज नौट चेंज ओन डाइलूशन करोगे मगर इसका प्याच चेंज नहीं होगा कोश्चन पूछा जाएगा देहर नखिएगा ठीक है इतनी बात आगे अब अगला पॉइंट है बफर रेंज इस बारे में क्या मतलब है है हूं फफर रेंज है को बफर रेंज क्या होता है आपको बताता हूं किसी बच्चे ने कहा कि सर आपने काए दो डॉप और एसिट मिलाओगी तो भीया चेंज नहीं हो तो बंनPs मनों हमने किनद्राप्म तब तक बफर रहेगा वह एक दो ड्रॉप मिलाने पर चेंज नहीं हो रहा है तीन ड्रॉप मिलाने पर चेंज होगा पांच ड्रॉप मिलाने पर छे ड्रॉप मिलाने पर आपको एक रेंज बनानी पड़ेगी ना कि इतने से इतना चेंज हो रहा है तो हम उसको बफर मानेंग तो वो रेंज क्या होती है वो रेंज होती है PKA-1 to PKA-1 यह देखो इतनी बड़ी रेंज है pH में एक कचेंड भाई PKA-1 to PKA-1 क्या है? pH-1 मतलब इसी चीज को आप यह लिखो यह लिखो कि salt upon acid या मेरे दोस्त salt upon acid का concentration गौर्स देखिए 1 by 10 से लेके 10 तक यह बफर रेंज है pH के फार्म में क्या है? PKA-1 to PKA-1 बफर रेंज है salt upon acid के concentration फार्म में क्या है? यदि salt upon acid का concentration 1 upon 10 से लेके 10 के बीच में है तो वो बफर है तो वो बफर है और इसी तरह base की बात की जाएगी तो salt upon base का concentration यदि 1 by 10 से लेके 10 के बीच में है तो वो बफर है और यदि इसको क्रॉस कर गया तो अब वो बफर नहीं रहेगा तब वो बफर नहीं रहेगा तो बफर रेंज क्या होती है? पीक ए माइनस वन पीक से ए प्लस वन ठीक है? salt upon acid का in term of concentration salt upon acid 1 by 10 to 10 कैसे निकालते हैं? तो आपको थोड़ा सा explain कर देता हूँ ज़रा समझें बफर रेंज बफर रेंज कितनी है? यदि salt upon acid का concentration गवर समझेगा? यदि salt upon acid का concentration इस रेंज में लाई कर रहा है देखो salt upon acid देखेगा? लाई कर रहा है 1 by 10 to 10 तो वो solution buffer होगा? solution क्या होगा? buffer होगा? buffer होगा और pH कैसे निकालोगे? pH equal to pka plus log salt divided by acid ठीक पहला concept समझ गए? यदि कहीं पर ये है तो ये आएगा अब बात number 2 गवर समझते जाएगा यदि salt upon acid का concentration गवर सुनिए salt upon acid का concentration 10 से भी ज़्यादा होगया तो मालो आपने निकाला और 1 by 10 और 10 के बीच में आया 10 से भी ज़्यादा आ गया तो क्या बोलोगे? तब उस solution को बोला जाता है salt hydrolysis तब ये salt hydrolysis का case हो जाएगा? क्यों? क्योंकि salt जरूरत से बहुत ज़्यादा है और जब salt जरूरत से बहुत ज़्यादा हुआ तो salt hydrolysis का case हो गया और कैसा salt hydrolysis का case है? वीक एसिड प्लस स्ट्रॉंग बेस तो इसका pH निकलेगा pH equal to 7 plus half pk plus half log concentration of salt ऐसे निकलेगा यदि salt upon acid का concentration 10 से ज़्यादा हो गया अब आप समझ गया हो गये यदि कम हो गया तो salt upon acid का concentration यदि इससे भी कम हो गया 1 by 10 से भी कम हो गया तब क्या करोगे अब मेरे दोस्त ये बात आपको बहुत आराम से आती है कैसे? जरा गौर से बताईएगा यदि salt upon acid the concentration 1 by 10 से भी कम हो जाता है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि acid बहुत ज्यादा है और acid बहुत ज्यादा है तो यह pure acid की तरह भी एप करेगा यह कैसा भी एप करेगा pure acid की तरह है और pure acid की तरह भी एप करेगा तो भाई यह पी एच का फार्मूला क्या बताया गया है पी एच इक्वल टू यदि आद दस तेज हो तो पी के एए माइनस वन बाई टू लॉग कंसंट्रेशन आफ एसिड यह अरे एच आयन इक्वल टू अंडर रूट के इंटू सी ही लगाया है डरना नहीं आपको लगे कि यार यह क्या सर ने चिपका दिया यह फार्मूला लिखा है इसी में लॉग ले लिया है और लॉग लेकर यह निकाल दिया है सब्सक्राइब कर दिया और यदि लोवर लिमिट को क्रास कर गया तो वह फेवर इस बात को ठीक है जब कोशन टब बनेगा तो इस जिगे से बनेगा नहीं तो ऐसा ही नॉर्मल कोश्चन आएगा तुम चिपकाते चले जाना चलिये अब जरा देखो यार कोश्चन भी कर ल यह है चलो स्टार्ट करते हैं हमारे पास पहला कोश्चन आया पड़ा के सुनाओ और आंसर बताओ बफर सलूशन है कॉस्टेंड एसीडिटी एंड एलकाइली सिटी बफर सलूशन का पी अच यह बात अभी मैंने चिल्ला के बताईए यह कॉस्टेंड क्यों होता है चेंज सलूशन आर ठीक है दे हैं लार्ज एक्सेज़ आप एचेन आदे हैं फिक्ट वैलू आप यह है जड़ा देको यह क्या कह रहा है इसको जड़ा समझें इस गिवन अन आयोनाइड एसिड और बेस और रियक्षन बिद एड़ेड एसिड और एलकली यह कह रहा है कि जब आप सलूशन बनाते हो सौरी जब आप सलूशन बनाते हो जैसे यह वफर है तो यह देखो इसके पास यह चीज है मैंने अभी बताया था कि एसिड और बेस दोनों होते हैं यह एसिड है और यह इसका कांजुगेट बेस है तो आप बेस डालते हो तो यह रियक्षन करके इसके ओ और यदि आप ऐसे डालते हो तो यह क्या करता है उसको हजम कर लेता है खा लेता है ऐसे अब बताओ एचाइन कहा गया खत्म हो गया है यह तो बच्पन की टॉफी वाला खेल हो गया है कि बच्पन में चॉकलेट आई तो बच्चा खट अंदर कहां है घर पर रुखती नहीं है चॉकलेट क्यों बच्चे खाड आलते हैं तो वह बिल्कुल बफर की तरह हैं ऐसी डाया हजम हैं डाला तो यह खा जाता है और यह स्लूसन में रुखते ही नहीं है तो पी एच कैसे चेंज हो ठीक है यह अब पोस्चिन को करो मेरे दोस्त अच्छे करिए यह बफर सलूसर इस पिपार इनविजत गंसें टरेशन आप अमोनिया होता है मताओ अरे बाईया बोलो ना कि अमोनिया बेस होता है आप टिंसं क्यो तो ले रहे हो यह देखू आइंड दा कंसंट्रेशन आफ अमोनियम आइन क्या हो गया इसका कांजूगेट सॉल्ट हो गया यह देखो कि दा इक्किलूब्रियम कॉस्टेंट के भी फार्द आमोनिया के भी भी गिवेन है अब पूछना क्या चाहते हैं कि वाट इस दपीएच वेसिक दफ़र तो पहले चरू यह नहीं है तो क्या चुक किया बेसिक बफ़र रहे ना तो पहले निकालो प्योंच निकलेगा फीजिक प्लस लॉग सॉल्ट अपॉन बैस चलो मेरे दोस्त पी के बी की वैलू निकालो किदर है यह तो मैं डारेक्ट लिख दूँ पाइब माइनस लॉग 1.8 समझपाय कैसे किया अरे यह पहले लिखो फिर लॉग के साथ यह लिखो सिखाया था ना लॉग लेना ठीक है प्लस पी के भी क्या होता है माइनस लॉग के भ पाइगी जैसे माइनस लॉग पी होता है वैसे के भी अब इसको लिख दो सौर्ट कितना है दोस्त वाइंट टू यह कितना है क्वाइंट थी अब यह हमारा आ गया पी ओएच और आपको पता है बेसिक बफर है तो प्यूएच निकलेगा पी एच नहीं हमको घुमाने की को कर रहे हैं तो हमने पी एच निकाला पी एच क्या होगा 14 माइनस पी ओएच जब भी बेसिक सलूशन का पी एच पूछा जाए तो पहले प्यूएच निकालो देन पी एच निकालो अब वैलू माइनस करो तो इसमें से माइनस करो तो पांच चला गया 9 लॉग 1.8 और यह क्य किसी की वैलू 1 नहीं आ सकती है इसी ने का क्यों लॉग 10 की वैलुटी और यह सब 10 से छोटे लिखे की यह सब 10 से छोटे लिखे है एक नहीं तो मेरे साथ से वैलू यह यह आएगी यह यह आएगी इन दोनों में कोई एक आएगी अच्छा, उन्होंने वैलू दे रख्ख लॉग 2.7 इक्वल 2.3 2.7 कौन आ रहा है लॉग 2.7 की वैलू दी है और मेरे हिसाथ से लॉग 2.7 कोई आ रहा है बिल्कुल आ रहा है देखो कैसे यदि मैं इस चीज को ऐसे लिखने हूं तो किसी बच्चे को बुरा तो नहीं लगेगा देखे लॉग की प्रॉपर्टी लगा दिए लॉग एम और यह लॉग एन तो लॉग एम अपाउन एन अपाउन करोगे तो यह नीचे आ जाएगा अब इसको सॉल कर लो यह यह कितना हो गया नौ फो यह हो गया उआम से अ 1पाउन टू पॉइंट सेवर्ण करम सॉल लॉग को यह का फावर ओपर लेगा है यह आपन और नौ से कम आ गया तो आठ लुग एनव से बास समघए कैसे किया समझी गया हूगि मैंने देखा कि एक लॉक की वैलु दिये इसका मदब इन दोनों का कुछ करना है इन दोनों का करना है लॉक की प्रॉपर्टी लगाई तो नेक्स्ट देख लो भाई यह क्या कोश्चन है इसको भी निफटा लेते हैं इसी कोश्चन आते हैं बस तुम बाते देहर नटना जो पढ़ाया गया है वाटी एचायन इन मोल पर लीटर आप सलूशन दैट इस पॉइंट टू मोलर इन को सोडिय में सिटेट एंड पॉइंट वन मोलर इस्टिक एसिट क्या है उसका साल्ट है रीक एसिड और उसका साल्ट है तो क्या हुआ बफर है बस सीधा फार्मूला पॉन ऐसे वैलू देख लो प्यारे बच्चों क्या दिये यह यह गला लिग गया पीक होगा पीके आप एस्टिक एसट डारेक्ट चिपका दूँ है ठीक है कि नहीं है प्लस वैसे ऐसे ना चिपका हो इसको और इजी कर दूँ देखो इसको भी तुम लिख लो लॉग एच किसी ने का सर आपने ऐसा क्यों लिखा क्योंकि वह एचाइन पूछ रहा है और जब एचाइन पूछ रहा है तो सबको लॉग में लिखो ना तो लॉग हटाना अलग होगा अभी एंटी लॉग उठाके ले लेंगे कि यहां तक कोई दिक्कत किसी बच्चे को कि बताओ बाई कोई दिक्कत ना मस्त है तो बस अब लॉग इधर उदर कर लो कर दूँ देखिए जैस्ट एक सेकंड में आनूसर आ जाएगा जब भी एचाइन पूछे तो लॉग लेलो अब देखो मैं डारेक्ट लिख रहा हू और इसमें तो तुम मेरे से भी ते जो अब डारेक्ट लिखने में यह देखो लॉग एंटू एंट किया अब लो तो लो यार एचन की वैलू आ गई क्या सॉर्ट कितना है भाईया कहां हो तुम पॉइंट टू एसिट बाबा किदर है पॉइंट वन के भी सॉरी इनके चक् के एक कितना है 1.8 इंटू 10 की पावर माइनस 5 अब जड़ा सॉल करो तो एचायन कंसंट्रेशन दोस्त कितना हुआ ठीक है 1.8 इंटू 10 की पावर माइनस 6 डिवाइड बाइड बाइड पॉइंट तो यह आ गया एचायन इक्वाल टू 9 इंटू 10 की पावर 6 समझ गया होगे कैसे किया इस पॉइंट को हटा दिया तो यह 10 की पावर माइनस 6 हो गया ठीक है तो यह कहां आ रहा है 9 इंटू 10 की पावर माइनस 6 यह आ रहा है कि मस्त आंसर है अपना है कि नहीं अब अगला कोश्चन भी कर डालो यार इसी बात पर इन्हें बफर सलूशन कंटेनिंग इक्वाल कंसंट्रेशन आप बी आयन एच बी दके भी फॉर इतना तब पी आच आप बफर यह तो बहुत ही सिंपल है मैं आपके लिए छोड़ दे है तो यह देखो हुआ है कि साल्ट अपॉन एसेड अब इनके कंसंट्रेशन एक्वाल है यह होगा ठीक है तो देखो यह टेन की पावर माइनस अच्छा यह देखे इधर यहां पर इन्होंने कोश्चन इस बार घुमाया है तो देखना पीछे वाले कोश्चन में भी क्या है कर दिया तक्या नहीं यह कोश्चन में गल्टी लिखी थी एक हैसिड का However P47 क दीआ तो देखो यह क्या यह क्या को यह क्या के भी दिया क्या अगल हमें थोड़ी होता हुद़ी होता है हमें यह थोड़ी चाहिए यह दिया है ऐसे है इसकी वैलू दिये 10 की पावर माइनस 10 और जबकि हमें वैलू किसकी चाहिए इसकी चाहिए तो बच्चों ने का सर कैसे निकलेगी यह कोश्चन अच्छा बनाया है अना 2010 वाले भाईया बहुत तेज थे अब कैसे निकलेगी तो तुम मार खा जाओगे अभी पढ़ाया था सबसे पहली क्लास मनलब सुरुआत जब चैप्टर को किया है सबसे पहली क्लास को जब अभी शुरुआत की ना ठीक है तो सबसे पहले बताया था कि कांजुगेट एसिड और बेस का मल्टिप्लाइ के डबलू के बराबर होता है कि एक्ट्र में क्या होता है एक एक डिड़ गंटे के तीन-चार फ्लॉट में रिकॉर्ड करते हैं फिर जोड़ देते हैं एक घट्टा बोला नहीं जाता है अब के निकालो तो कि एक वैलू कि यहां पर मुझे लगा था ऑपरेटर वाली मिश्टेक है अगर यह ओपरेटर वाली मिश्टेक नहीं है यह तो अब भी मैं सोच रहा था कि दोनों के कंसंट्रेशन इसी है आपको देदू आपको देता तो आप गलत अंसर निकाल देते देखो यह बास समझ पाए क्या हुआ यह के भी दिया था बी आयन का और यार फार्मूला तो के वाला होता है पी एच इक्वाल टू पीके प्लस लॉक्स प्राबर होंगे अब यह वैलू डाल दो तो जब तुम सारी वैलू डाल दोगे तो यह फोर आ जाएगा पी एच इक्वाल टू फोर आ जाएगा कल्कुलेशन इजी दिये मगड़ कॉंसेप्ट वाल मदब कॉंसेट अच्छा मस्त दिया है ठीक है बास समझ पाए कैसे किया कि बताओ देखो कि यह आंसर आया है नेक्स्ट अब जड़ा देखो या विच आप फालोविंग प्यर कंसिस्ट एब फर इन में से कौन बफर है यह तो तुम देख के ही पकड़ लोगे टैलेंटेट ठेरें वीक एसीड और उसका कांजूगेट आयन बफर है यह एनिवेच है कि ये तो सरुंग एसीड्ल भेस है आच लोगी स्ट्रॉंग इसट्रॉघ इस च्रॉंग वेश चल्रॉंग आशरी स्ट्रॉंग एसीड्य इस्ट्रॉंग इस पर एक चैनल टुल वीक एक सिरन लина कि यह भी देख लो सलूसन आप पॉइंट वन नार्मल अमोनियम हाइड्र ऑक्साइड एंट फॉइंट वन नार्मल अमोनियम को राइट है पिएच इक्वल टू 9.2 फाइंड आउट दा के वी फॉर इस अब यह जरूर हम मोंबर्क में देंगे आपको देखो पी एच दिया ह है तो तुम क्या कर दोगे फॉर्टीन माइनस पी ओएच और प्यूएच की वैलू क्या लिख दोगे भाई पीएच दिया ना अच्छा तो प्यूएच निकाल लिया प्यूएच कितना आ गया 14-9.25 तो मेरे दोस्ति यह कितना आ जाएगा है 4.75 अब यार आपको स्रीफ फा अब यह कोश्चन और छोड़के कहां जाएंगे तुम्हें यार कि यह देखो ठीक है पी ओएच दिया है 4.75 पी के भी निकालना है अब बहुत इसलिए मैं कर देता हूं मैंने सोचा था कैल्कुलेशन होगी तो आपको दे दूंगा अब आपको क्यों दूंगा है आप क्लेशन खुब हो अब जब क्लकुलेशन इजी है तो क्यों दूंगा लो वैलू आ गई टिक कर लो कहीं दिक रहा होगा यह देखो बच्चो ठीक है समझ रहे हो कैसे करना है कुछ नहीं करना है बस फार्मूले वे वैलू डालनी है और छोटी मोटी बाते हैं जो कॉंसेट बताया है बस वह अप्लाई कर देना दो मेर्ट में आ जाएगा लास्ट और फाइनल कोस्टिन ए फिजीशिश्ट विपेर ए बफर सलूशन एट पी एच इकवल टू 3.58 डाट इफिशेंटली रशिस्ट चेंज इन पी एच एट कंटेंग अली स्मॉल कंसंट्रेशन अब बफर एजेंट विच वन आप द फालोईंग वीक असीड जरा यह देखो गौर समझें यदि इस वैलू को किसी तरह जीरो कर दिया जाए तो पी एच और बफर हमेशा कॉस्टेंट रहेगा और सबसे ज्यादा बेस्ट यूज रहेगा क्यों चेंज होगा ने और इस वैलू को जीरो करने का मतलब क्या है इन दोनों के कंसंट्रेशन एक्वल लेना क्योंकि लॉग वन की वैलू जीरो आईगी तो ऐसा कौन है जितना पी एच है 3.58 3.58 यह सबसे बेस्ट यूज हो सकता है क्यों जब आप एक्वल कंसंट्रेशन लोगे तो उसकी वैलू एक कॉस्टेंट आ रही होगी और कॉस्टेंट से ज्यादा रिजिट तो कुछ नहीं हो सकता ना वो कहारा ऐसा कॉन सा कंसंट्रेशन लिया जाए कि पी एचा बफर सरूशन रजिस्ट रहे मतलब चेंजी नहीं तो सबसे बस बेस्ट क्या हो सकता है यह दोनों हमेसा इक्वल रहे है और जब एक्वल रहेंगे तो उसकी वैलू हमेसा कॉस्टें आईगी ना तो कॉस्टन से ज़्यादा फिक्स वैलू कौन सी हो सकती है ठीक है प्यारे बच्चो तो चलो आंगे बढ़ते हैं नया टॉपिक क्योर अब जरतेखो यार प्यारे बच्चो अब क्या है इस बात का हम लोग डिस्कसन करेंगे जरते को सॉल विल्टी प्रोड़ उन सॉल्ड के लिए है जिनकी सॉल्विल्टी वाटर में ना के बराबर होती है मतलब ऐसे सॉल्ड को हम लोग इस प्रिंगली सॉलिबल सॉल्ड कहते हैं इस प्रिंगली सॉलिबल सॉल्ड मतलब जिनकी सॉल्विल्टी ना के बराबर है देखो जब हम ऐसे सॉल्ड को इसमे soluble salt soluble salt springly soluble salt का मतलब होता है क्या होता है very very less soluble very very less soluble मतलब इनकी solubility बहुत बहुत कम होती है जिसको आप ना के बराबर कह सकते हो जिसको आप क्या कह सकते हो कि यार यह solubility ना के बराबर है, ऐसे sod की solubility की बात हम यहां करते हैं, तो solubility क्या होता है, सबसे पहले थोड़ा सा solubility के बारे में बता दे, तो देखो मेरे दोस्त, solubility क्या होता है, solubility होता है, total amount of, amount of salt dissolved in 1 litre of solution at equilibrium, equilibrium का मतलब saturated condition, किस पे? saturated condition at equilibrium at constant temperature, temperature भी हम constant रखते हैं, तो solubility होता है, इसको represent किया जाता है, मेरे प्यारे बच्चों S है, तो solubility क्या होती है, एक लीटर solution में कितना solute, या कितना salt dissolved है, saturated condition, saturated condition का मतलब समझते होना, जब soluble होना बंद हो जाए, जब soluble होना बंद हो जाए, ये soluble है, और ये insoluble है, इनके बीच में जब equilibrium आ जाए, तब, इसको कहते है, saturated condition, saturated condition का मतलब होता है, soluble और insoluble के बीच में क्या आ जाना, equilibrium आ जाना, ये देखो, ये condition, saturated condition बोली जाती है, इस condition को saturated condition बोलते हैं, कितनी बात समझ गया है, हमने दो बात है discuss की, solubility product में किसकी बात करेंगे, springly soluble salt की बात करेंगे, मतलब जो ना के बराबर soluble होते है, solubility क्या होती है, एक लीटर में salt का कितना amount dissolve है, उसको solubility कहते है, अब amount लिखा है, इसका मतलब इसकी unit क्या होगी, ग्राम पर लीटर होगी, ठीक है, और equilibrium किसके किसके बीच में आती है, insoluble salt और soluble salt के बीच, अब इस बात को थोड़ा सा आंगे बढ़ाते हैं, गौर से समझेगा मेरी बात को, अब धीरे धीरे point चालू हो रहा है, देखो ये एक salt है, और आपने प्यारे बच्चों ये equilibrium बनाई है, ऐसे, देखते जाईएगा, ठीक, जब कहीं equilibrium आती है, तो क्या आता है, equilibrium constant, कैसे लिखा जाता है equilibrium constant, ऐसे लिखा जाता है, यदि मैं ऐसे लिख दूँ तो कोई बच्चा बुरा तो मानेगा नहीं, कि मान जाओगे, तो मान जाओगे, तो फिर टेंसन हो जाएगी, मार खा जाओगे, इसमें कौन सी बड़ी बात है यार, अब जरह देखो, ये एक equilibrium constant है, और ये भी value लगभग constant रहेगी, किसी ने का क्यों, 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 अभी आप चिल्ला के बोल के आयो, कि solubility constant क्या है, अब दो कॉस्टेन को मिला के हमें एक नया कॉस्टेन लिख देते हैं, जिसका नाम होता है, कि ESP, solubility product, तो अब आप समझ गये होगे, क्यों, क्यों कि पूरे lecture में तीसरी बार बता रहा है, कि solubility product एक equilibrium constant है, और यदि ये equilibrium constant है, तो इसकी value क्या होगी, सिर्फ टम्प्रेचर पे डिपेंड करेगी क्यों स्वालिविल्टी प्रोडट्ट एक तरह का इकलुबियम कॉस्टंटी है बस उसको कपड़े दूसरे पहना दिए गए क्यों क्यों कि प्राउसेस दूसरा चलना है एक ओणली डिपेंड अपान टम्प्रेचर ही कहा है कि नहीं करती है सिर्फ टंपरेचर रडिपरेंड करती है मेरे दोस्ट है यह बात को आंगे बढ़ा लेते हैं इतनी बात किलियर हो गई कि सौल्बल्टी प्रोडट्ट क्या है वानिटी प्रोडट्ट एक इकलूब्रियम कॉस्टेंट है जो यह है अब solubility product represent क्या करता है, तो देखो, क्या represent करता है, गौर समझेगा, यदि किसी की solubility ज़्यादा है, तो उसका solubility product भी ज़्यादा होगा, क्यों, solubility का multiply to है, तो अब हम क्या discuss करने जा रहे हैं, अब हम चाह रहे हैं, डिसकस करने, relation between, solubility and solubility product, solubility और solubility product में क्या relation होता है, इस बात को discuss करने जा रहे हैं, देखो, हमने एक ऐसा salt उठाया, गौर से देखिए, ऐसा, अब जब ये पानी में गया, तो जरह बताना, क्या आएगा, M, A की पावर N, प्लस N, B की पावर N, माइनस की, सही break किया है कि नहीं, बताओ, सही break किया है कि नहीं किया है, इसके नंबर कितने है, M, इसके उपर पावर क्या आएगा, इसकी टोपी उसके सर से पावर आती है, अब इसकी solubility S मानो, इसकी 00, T equal to 0 कर, ये कौन सा पार्ट है, solubility वाला पार्ट है, solubility पार्ट मतलब जो पार्ट soluble हो रहा है, initial value नहीं है, हम सिर्फ वो पार्ट लिख रहा हैं, जो पार्ट soluble हो रहा है, तो सारा का सारा सारी बूल होगे, ये कितना आया, MS, ये कितना आया, NS, अब KSP निकालो, KSP क्या होता है, आपको पता है, अभी आप लिख क्या है, वो equilibrium constant लिख दो, किसी ने का सर, KSP कैसे लिखा जाता है, तो मैं तो कह रहा हूँ, बस equilibrium constant लिखना जामते हो, बस वैसे लिख दो, तुमको किसने का है कि KSP अलग तर ऐसे लिखा जाता है, बस नीचे वाली value गैप कर देना, ठीक है, अब value डाल दो, इसकी value कितनी है, ये, MS की power M, ठीक है, N, S की power N, तो ये क्या है, M की power M, dot N की power N, S की power M, प्लस N, ये एक journal form आया है, solubility और solubility product में relation का, journal form, चेक कर लो आप, solubility और solubility product relation का एक journal form आया है, ये देखो, है, अब इसमें आप क्या कर सकते हो, किसी भी तरह के molecule की solubility direct निकाल सकते हो, M और N की value के basis पे, M और N की value के basis पे मतलब, आपने इस type के, आपने इस type के salt की, solubility ये निकाली है, याद कैसे रखोगे, M की power M, N की power N, जो यहाँ लिखा है, यह M लिखा है, तो M की power N, यह जो N लिखा है, तो N की power N, dot, और इन दोनों की power का sum, solubility के उपर, यह देखो, यही तो निकाला, चेक करो, M की power M, N की power M, और इसका sum, किसी ने का सर, हम याद कैसे कर पाएंगे, तो याद करना ही है, यहाँ की power, जो यहाँ लिखा है, इन दोनों की power, solubility के sum, किसी ने का है, इसका KSP लिखके दिखाओ, तो जो रबताना, इसका KSP कैसे लिखा जाएगा, यहाँ पर कितना लिखा है, वन, यहाँ पर कितना लिखा है, वन, और इन दोनों का sum, तो 1 प्लस 1, तो क्या आएगा, स्रिप S square आएगा, अच्छा किसी ने का यह लिख दो, तो इसकी solubility product लिखके दिखाओ direct, तो देखो, यहाँ पर कितना लिखा है, 1, 1 की power 1, यहाँ कितना लिखा है, 2, 2 की power 2, जितना लिखा हो, और इन दोनों का sum, उसके साथ, तो मेरे दोस्त कितना आगया, यह आगया, अब किसी ने का जा रहा है, इसको लिखके दिखाओ, यह देखिए, अब इसकी KSP लिखो, यहाँ कितना लिखा है, 2, 2 की power 2, यहाँ कितना लिखा है, 3, 3 की power 3, और S के उपर दोनों का sum, तो कितना हो गया, 4 और 27 पावर 5, इनका multiply कर लो, 7, 4, 28 की 2, 8, 8, 2, 10, यह आगया, तो हम इस तरह से किसी का की KSP लिख सकते हैं, डायरेक्ट, चाहे तो, और किसी ने का, याद कैसे रखना है, तो याद रखना ही नहीं है, जो यहाँ लिखा है, उसकी power लिख दो, जो यहाँ लिखा है, इसकी power लिख दो, और S के साथ इन दोनों का sum लिख दो, ठीक है कि नहीं, बस इतना लिखना है, और यह दिखो आता चला जा रहा है, मज़े से, क्लियर है, क्लियर है, लिख लोगे किसी का की KSP अचानक, बच्चों ने का, येस सर, सेकेंडों में लिख लेंगे, तो मैंने का, बस गेम हो गया, कोई भी question आएगा, हम लोग माख्त कर लेंगे, अब हम बताते हैं, आपको question करना, या फिर एक question पूछ लेते हैं, जीद कर रहे हो तो, इसके लिख के आप दिखाऊगे, गल्लात मतब कर दियो, ध्यान नक ना, इसकी आपको लिखनी है, ये देखो, क्या है, silver chromate, अब silver chromate की आप लिखके बताओ, KSP क्या आएगा, KSP और solubility में रिलेशन, इसकी पावर, 2 की पावर, 2, अब यह chromate आएउन के उपर कितना लिखा या, 1,1 की पावर, 1, और दोनों का सम, कितना आएगे, आगे बस अब जरा कुछ खास बाते जो आपके दिमाग में हमेशा बैट जानी चाहिए जो सॉल्विल्टी होती है आलवेज लेस लेस देन मन होती है आलवेज विल्टी की वैलू 1 से बहुत छोटी होती है और ksp की वाईलू one से बहुत छोटी होती है ध्यान रखियेगा सब्सकारथी कूछ अर यदि वाईलू में आप स्कॉायर करते चार रहे तो बैलू और छोटी होती चली जाएगी अहल से यह दी रूट से ज्यादा बड़ी होगी जब टेट्रा रूड लगा दोगे तैन यादि Roots बढ़ तो Tony बढूती चली जाएगी एक च्छन में केसफी के अंधर लगांगकी केसपी के रूट की जरौत पढ़ती है याíz रूट बढ़ाओगे तो वैजु बढ़ती चली जाएगा कीव क्यों क्यों कि ये दोनों वैलुं यह मैस्मेटिकल बात याद रखिएगा बहुत ज़्यादा काम आती है घर नखिए मेरे इसाथ से सबसे इंपॉर्टन बात यही है यह हमारे लोगों के काम बहुत आएगी कोश्चन करने में क्या सॉल्बिल्टी की वैलू आलवेज लेस देन वन होती है और वन से चोटी बढ़ाओं तो वैलू बढ़ती चली जाएगी मैं इसके साथ से इतनी बात आपको याद रखने है काम आएगी अपने कैसे काम आएगी अभी बताओंगा अब चलते हैं कोश्चन के कैसे कैसे है तो चलो पहले कि सबसे पहले आपको एक कोश्चन पूस्ता हूं देखो यार दोस्त है कि सॉल्बिल्टी कैसे निकाली जाती है क्या पूछा जा सकता है तो पहला कोश्चन उस पर कि कैसे पूछा जा सकता है पहला कोश्चन पूछा जा सकता है कुछ ऐसे देखो काल्कु कि एजी सियल है इन वाटर है इन वाटर है और केस्पी आपको दिया है वान इंटू 10 देश्ट की पावर माइनस 14 है ठीक है इसी के पैलर में दूसरा कोश्चन दोनों कोश्चन एक साथ करूंगा जैसे हम समझ पाएं कि कब-कब क्या-क्या लगाना है काल्कुलेट कि एक पालबिल्टी ओप एजी सी एल इन देखो वाटर तो निकाली चुक्यों 0.1 मोलर एन एजी एल सलूशन यह या फिर 0.1 मोलर कर दोनों में डोनों में डिफरेंस क्या एए एक डिफरेंस यह हैं कि यह वातर में पूछी गई थी और यह कॉमन आयन में पूछी गई है देखो दोनों कोशनों को करा कैसे जाता है कि हम कोश्चन करने बैठे कि हमें क्या लिखाना है सॉल्विल्टी निकालनी है तो भाई या फार्मूला क्या हुआ के अस्पीक इसके नीचे कितना है वन इसके नीचे कितना है वन दोनों का सम यहां आप चाहो तो डायरेक्ट एक स्कॉरल लिख सकते थे प्रैक्टिस हो जाती तो डायरेक्ट लिख सकते हो अब हमें सॉल्विल्टी निकालनी है तो बस अंडर लगा दो के स्पी में हमने अंडर लगा दिया तो सॉल्विल्टी की वैलू आ गई वन इंटू टेन रेश्ट की पावर माइनस पूर माइनस सेवन किसमें आई वाटर में यह किसमें आई दोस्त वाटर में आई ठीक अब जरह कॉमन आयन में समझो कैसे निकाली जाती गौर से समझे यहां पर क्या लग रहा है यहां पर प्यारे बच्चों इस बात का विसेज ध्यान लखना की आप से सॉल विल्टी किसी ऐसे सॉलवन में तो नहीं पूछ रहा है जो आयन कॉमन हो रहा है यहीं वाटर में स्युकालने का मैसं अब कॉमन आयन में कैसे निकाली जाती है देखो वो बताता हूं कि कॉमन आयन में कैसे निकाली जाती है देखो यार दोस्त एक बात हमेशा ध्यान लखो केमकल इकलूब्रियम वाले चैप्टर से चिल्ला के बता रहा हूं क्या कि यदि सलूसन है तो सलूसन में हमेशा जब इ लिखा जाता है हुआ इक्लू ब्रियम में हमेशा कौन सा कंसेंट्रेशन लिखा जाता है टो टल टो टल है तो जड़ा बताना हम इस सलूशन में डालना है कि तो जब सॉल्विल्टीस की स् यह कितना एक इस जीरो यह कितना और फॉय्ट वन एड टी इक चॉइंत पॉइंट वन लिखे टोटल निखा जाता है आइनों का माली पॉर्ई को किसके किसके नहीं है उससे पॉई लेन देना नहीं है एक्लूब्रियisierung पर बार बार बता रहा हूं इसको धियान दखना, एक्लूब्रियम पर अल éénज, हाल्वेज टोटल कंसंट्रेशन लिखा जाता है, वो आयन किसके हैं, किससे नहीं हैं, उससे कोई मतलब नहीं है, सबको जोड के लिखा जाता है क्योंकि वो सब एक ही कंटेनर में पढ़े हैं जीरो एस एस प्लस वन एक इकलूब्रियम ठीक है अब के एसपी का फार्मूला लगा दिया तो के एसपी का फार्मूला आ गया यह देखो अब वैलू डाल दो अब हम लोग अज़ोन करत किसी ने का कैसे निकालेंगे तो मैंने उसको बताया ऐसे निकालेंगे और भात को समझाते हैं गौहत स gelecek वांघ्जीम हम क्या करेंगे KSP equal to S square plus 0.1S I think यही दिखाए ना एक बार देखने दो मुझे पीछे जाके यह बिटा इसको हम बराबर कर देंगे ऐसे 0.1S किसी ने का सर आपने इतना महान काम क्यों किया तो अब जरक गौहर से सुनिएगा अभी आप लोगों ने चिला के बताया था कि वह सॉल्विल्टी जो होती है लेस लेस देजन वन होती है वन से बहुत छोटी होती है और वो तो इसका स्क्वाइर है तो स्क्वाइर तो पता नहीं कितना छोटा होगा स से और वन से तो इसलिए हमने मैथमेटिकल मैठ को इजी करने के लिए स्क्वाइर वैलू क्यूब वैलू माइट निगलेक्ट कर दिया करो एस स्क्वाइर एस क्यूब है तो इसको निगलेक्ट माल लिया करो तो तो सॉलिविल्टी की वैलू कितनी आ गई एस पी अपाउन पॉइंट वन यह थी पॉइंट वन से डिवाइड कर दिया अब सॉलिविल्टी कितनी आ गई अब जड़ा एक बात समझों हो है उसी हम अग जाँ कि की उसी हे ए गच्यग वाटर में सॉलविल्टी ने 9वार मायन टीपॉछ और हो सी ए खोपा एल स्एयल की टाँसार अम में इस ए इनकिएम की प्रेजंस में सॉलविल्टी डिकरीज कर जाता है हूझ है इन प्रेजंस आव प्रेजंस ओफ कॉमान आयन इस ओल्विल्टी ओफ इस ओल्ट डिक्रीज़ इस ओल्विल्टी ओप सॉल्ट क्या हो जाती है डिक्रीज कर जाती है क्यों इक्कुलूब्रियम बैक्वर्ड डिरेक्शन में सिफ्ट हो जाता है कोई रॉकेट साइन्स नहीं है बहुत इजी है तुम्हें तो आता ही है बताओ सिया लाइन का कशन्ट्रेशन बढ़ा उगे तो तो इधर जाएगा पीछे तो जाएगा को आपोस करना हमारा काम है लाश्ट क्लास में पढाया है वन सॉट केम कल इक्लूब्रियम में तुमने तो बिरोधी हैं तुमारे अम उल्टा करेंगे तुमने बढ़ाया हम कम कर देंगे और कोंजाब करने के लिए किधर जाना पड़ेगा बैकवर्ड डारेक्शन में जाना पड़ेगा हो तो सीफट और गया यादि कोई बच्चा काए कि सब्सक्रांगे मालनो हूं आ ऐसा नहीं तो इतना टफ काम यदि तुम सभ्रक्राइब दोस्त इसता टभ सम नहीं कर पार तो आपको एक क्लू देता हूं यदि कॉमन में की भूक Pil體फ तो हमेशा फार्मुला लगा लगा देना के किस पी ऑफ कॉन संट्रेशन ऑफ कॉमन ऑन common salt या common iron यह फार्मूला लगा दीजिएगा आपका अंसर निकल आएगा चलिए मैं एक बार इसको थोड़ा सा सही कर लेता हूँ मतलब अच्छी जिगह पर लिख देता हूँ यहां से रफ कर देता हूँ कि यह दिमान लो किसी को लग रहा है कि सर हम यह सब नहीं कर पाएंगे तो उसके लिए फार्मूला है मगर यह फार्मूला कभी-कभी गलत भी हो जाता है मगर मेडिकल में परफेट काम कर जाएगा क्योंकि आपके चुक्ष्चन बहुत चोटे चोटे आते हैं कॉमान आयन कंसंट्रेशन कि ओफ कॉमन आयन बस आप यह फार्मूला लगा दोगें सॉलल विल्टी आ जाएगे और नमानोंचेक कर लो के अस्पी अपन कंसंट्रेशन आप कॉमन आयन ही तो लिखा है कब करोगे जिसको निकालना ना आता हो कि सर कौमनायन में निकाल नहीं पाते हैं हमसे गलती हो जाती है यदि कोई बच्चे कहते सर में से निकाल नहीं पाते हैं तब यह लगाना क्यों कि 90 परसंट केसों में फिट बैठ जायेगा यह जो आपके यहां आने वाले है नाइंटी क्या नाइंटी नाइंटी से लगाईए लिए लोग इस नहीं आ पाता है विचारा कहे रहा हम कर देते बार बार गलत कर देते तो और इसे लगा देगा तब भी आंसर आजएगा ठीक है कि चलो अब आंगे बढ़ते हैं एक नट रुख जाओ भी है अब आपको कुछ और बाते बताते हैं नोट डाल के जरा इनको दिमाग में बैठाल के रखिएगा ऐसे कोश्चन पेपर में मिलेंगे खुब नोट अब जरह देखो यदि कहीं आपको और लगाने कहा जाए अरें और आप सॉल्विल्टी है हमारे पास कोश्चन ऐसा आ रहा है अरेंज है अरेंज है और और ऑफ है सॉल्विल्टी और ऑफ गिवन सौर्ट है ऐसे कोश्चन खुब पूछे जाएंगे तो बात आई आप कैसे करोगे तो आपको देखो करने का मैथड बताता हूं दो सिकंड में ऐसे कोश्चन आ जाएंगे बस कॉंसेप्ट को पकड़के रखिएगा जो बताने जा रहा हूं देखो पहला केस नंबर वण यदि सौर्ट जैसे हमारे पास दिया है एक्स एवाई एजड और इनके केस्पी दिये हैं केस्पी वन केस्पी टू केस्पी त्री जरा समझेगा तो अब कॉंसेट को जरा समझेगा क्या लिखने जा रहा हूं ठीक है देखना केस नंबर वण नंबर ओफ आयनस इन इच इच इस इक्वयल यदि नंबर ओफ आयन अलंब आयन सभी सो उल्टों के विखन आयन के नंबर इक्वयल है तो हमेशा ध्यान नख्विंगा इचल वेबस सॉनविल्टिंग आड यह होगा जिसका कैस्पी ज्यादा हुश की साल बिल्टी ज्यादा बस इतना जिसका कैसी ज्लॉटि ज्यादा उस्की हैं सॉल विल्टी ज्यादा हुथी के ऑन सॉरी ए MOD02 जिसका केस्प्य जादा होगा उसी की सॉल्भिटी जादा होगी यदि नमबर आफ आयन सेम यह नमबर वन अब केस्ट नमबर टू क्या बना सकते हैं वो वो आपको परिसान करने के लिए केस नमबर टू ऐसा बना सकते हैं ज़रा देखो क्या यह बात तो समझ पाए उन्होंने तीन पॉर्ट दिये का इनकी सॉल्बिल्टी अरेंज करो तो तुम सबसे पहले करो नहीं तुम पहले चेक करो तीनों सॉल्ट एक जैसे हैं एने सील इसे देता है तो इसमें तीन तरह के कोश्चन आते हैं किया गौर समझों यदि नंबर आफ आयन नंबर ओफ आयन इन इस सॉल्ट वो अलग अलग है वो क्या है डिफरेंट है डिफरेंट मगर केस्पी को लें बट केस्पी आफ इच सॉल्ट इस इक्वल मगर केस्पी आपस में बराबर है तो क्या होगा सॉल्विल्टी का ओडर तो सॉल्विल्टी किसकी ज्यादा होगी जिसमें आयन ज्यादा होंगे इस सॉल्विल्टी ज्यादा नम्बर ओफ आयन ज्यादा इन सॉल्ट में आयन ज्यादा होंगे उसी की केस्पी ज्यादा हो यह केस नंबर टू जब क्या किया जाए केस्पी को लो मगर माली क्यों अलग अलग हो जैसे सॉरी जैसे उसने मेरे से यह कह दिया जड़ा देखो ठीक है ध्यान दीजिएगा कि AGCY Mgcl2 Kcal3 बताओ किसकी ज्यादा होगी सबके कैसपी फॉल है कि आयन वहां इसमें 4 फींठक चेञाँ पीकذacking है तो जिसके यहां जएदा उसके सॉलबिल्टी आद़ा है उसको यह कह रहा हूँ है बात स screenshots आदग आ उसके ज्लू करने मैं जूर्धी नहीं है वह mathematically अपने आप प्रूब्ड है इसमें थोड़ी सी मैस्क लगा दिये मैंने और आंसर अपने अब बन गए मैनत करने की कोई जूरूत नहीं है मैस्क का यूज कर लिया है तो अपने आप सेट है कुछ नहीं करना है अब केस नंबर तीन यादि दोनों चीज एक साथ बय्येबुल आ जाए तब भईया सॉल करना पड़ेगा case number 3, case number 3 क्या है, अब number of ions भी variable है, number of ions in each sword, हर एक sword के ion भी क्या है, different है, और KSP भी डिफरेंट है, तब आपको solve करना पड़ेगा, and KSP of salt also different, यदि दोनों चीज़े difference है, तो बच्चों आपको solubility निकालने के लिए question को solve करना पड़ेगा, कैसे, जैसे पीछे पढ़ाया है, n की power m, n की power m, solubility की power m plus n, तो अब इसमें क्या करना पड़ेगा, इसको तो solve करना पड़ेगा, ठीक है ना, solve करना पड़ेगा, या फिर solve करो, इतना ना लिको, इतना बड़ा solve करो, तब आपको solve करना पड़ेगा, और इसके खुब question पूछे जाते हैं, ध्यान ने कियेगा, यदि आयन से में, तो भी बिना solve करें, question हो जाएगा, जिसके KSP ज़्यादा, उसकी solubility ज़्यादा, यदि solubility से में, तो फिर जिसके आयन जादा उसकी solubility जादा सिंपल सी बात है जिसका जो जादा उसरी कि solubility जादा आयन जादा तो solubility जादा अब दोनोगे वरियेब८ कर दिये जाएंगे तो बता देते हैं कि सेलेक्टिव प्रेसिपिटेशन क्या होता है तो इससे पहले एक और हैडिंग पढ़ा देता हूं फिर इसको पढ़ाता हूं पीछे आजाता हूं हो आप सेलेक्ट्टिव प्रेसिपिटेशन से पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं आइनिक प्रोडक्ट क्या है इसको ज़रा गौझ से समझों देखें आपने जैसे chemical equilibrium में question ratio पढ़ा था याद है कि भूल गए है याद होगा ना यार उसी तरह से dicto ionic product होता है मतलब यह एक salt है यह देखो और इन में इस तरह की equilibrium है इक्लूब्रियम से पहले या बाद में equilibrium आने से पहले या बाद हमने क्या किया ion के concentration का product निकाल दिया गौर समझेगा यह निकाल दिया तो इसको ionic product कहते है कि एक टी क्वल्टू जीरो से लेके टी क्वल्टू इन्फनाइट तक कि मतलब reaction स्टार्ट होने के जश्ट पहले से लेके reaction खतम होने तक यदि हमने आयनों के concentration का product निकाल दिया तो वह आयनिक प्रोड़क्ट बोला जाता है और जब यही बात equilibrium पे निकालते हैं तो इसको KSP बोल दिया जाता है बिल्कुल वही है जैसे वहां पे था जब इसी चीज को आयनों के multiply equilibrium पे निकालते हैं तो उसका एक specification कर दिया जाता है उसका एक अलग नाम रख दिया जाता है जिसको हम बोलते हैं क्या equilibrium constant मतलब KSP आपकी भासा में KSP तो आपकी बासा में द्यान लखेगा KSP equilibrium constant है आयनिक प्रोड़क्ट question ratio है सब कुछ सेम है इसी को कह सकते हो saturated situation saturated ठीक है condition पहले यह समझ पाए दोनों में difference क्या है जो KSP होता है वो equilibrium में निकाला जाता है saturated situation में निकाली जाता है saturation आने से पहले saturation आने के बाद या saturation पे concentration आयनों के concentration का multiple निकाल दोगे तो आइनिक प्रोड़क्ट बोला जाएगा और उसी आइनिक प्रोड़क्ट को KSP बोल दिया जाता है जब saturation आ जाता है तो जैसे वहाँ पर वो direction बताता था वैसे यहां पर भी यह direction नहीं बताता है मगर हमें यह direction की जरूरत नहीं होती तो हम इसको दूसरी तरह से यूज करते हैं कैसे यूज करते हैं ऐसे यदि किसी solution का आइनिक प्रोड़क्ट ज्यादा है और KSP कम है इसका मतलब इसका मतलब कि वो जो salt है वो precipitate बनाएगा precipitate form क्यों precipitate बनाएगा क्यों सचुरेटेड है अब saturation से ज्यादा डाल दोगे तो क्या होगा dissolve नहीं होगा और डिजाल नहीं होगा तो precipitate के फाम में दिखेगा क्यों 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 कि वैलू कभ निकलती जब सचुरेशन आ जाए और KSP से भी ज्यादा है तो इसका मतलब precipitate बनेगा अब dissolve को होगा नहीं dissolve नहीं होगा तो क्या आएगा प्रेसिविटेट आएगा अधिए आएगल प्रोड़क्ट की वैलू के असपी से कम है इसका मतलब क्या है अभी यह सालीबूल है इस सालीबूल है अनुआ एड प्रेसिविटे नहीं फार्म होगा मतलब डिज नौट प्रेसिपिटेट के डसनाट फार्म क्योंकि आप जामते हो कि तक वह सॉलिबुल होता है इस पी तक अभी पहुंचा ही अब तो विचारा पीछे इसकी वैलू कम है कि एस पी तक पहुंचे अउसके बाद जब जादा होगा तब प्रेसिपिटेड फार्म ओंगा तो यह क्या होगा प्रेसिपिटेड नहीं फार्म करेगां कि यहेंदी दोनों बर्ढाबर आ गए तो हैं तो इसका मतलब यह कहां आगा है संटार्म पर श्केष्याबर शान फ Cinnamon तो यहींत क्लीवरं पर अदो मतलब इसकी बाद फ्रेसिपिटेड हो ए इस्टार्ट श्तार्त है यह प्रेसिपिटेड श्टार्ट के अन नहीं यह देखो तो यह बहुत पूछा जाता है कोश्चनों में कैसे पूछा जाता है इसका एक एक जामपल मैं ज़रूर देता हूँ गौर सो समझेगा इस बात को ध्यान लखना यदि आइनिक प्रोड़क्ट के स्पी से जादा है तो प्रेसिपिटेड फाम होगा आइनिक कोश्चन बता देता हूं कि कोश्चन आ कैसे सकता है कि अना देखो कैसे आ सकता है कि देखो एक ही कोश्चन को मैं दो तरह से करके दिखाता हूं जैसे आपको पता चल जाए करते कैसे दिखिए गौर समझेगा मैंने कहा के अस्पी दिया है आपको सी ए एफ तू का ठीक है क लिख दिया 1 x 10 की पावर माइनस 14, if, देखते जाहिए, if 10 की पावर 8 मोलर C A, ठीक है, C A, NO 3 का होल ट्वाइस, mix bill, equal volume of 10 की पावर माइनस 4 मोलर NAF, तो अब आपको बताना है कि C A F 2 का precipitate farm होगा की नहीं होगा, यह बताना है, अब यही कोश्चन फिर लिख दिया मैंने, देखिए, डिट्टो सेम, KSP वही है, KSP of C F, 1 x 10 की पावर माइनस 14, ठीक है दोस्त, अब मैंने का, mix किये गए, if, 10 की पावर माइनस 8, सॉरी, 10 की पावर माइनस 8 मोलर कैल्सियम नाइट्रेट, mix with, 10 की पावर माइनस 8 मोलर, NAF, अब बताना है, के SP farm होगा की नहीं, बिद इक्वल वैल्यूम, बिद एक्वल वैल्यूम, अब जरा देको, दोनों कोशनों को, हम एक साथ करते हैं, देखिए, क्या निकालोगे, आइनिक प्रोड़क्ट, जब भी ये बात पूछी जाया है, कि, काम होगा की नहीं, तो आइनिक प्रोड़क्ट किसका निकालोगे, जिसका KSP दिया हो, जिसका KSP दिया हो, उसी का आइनिक प्रोड़क्ट निकालना, क्योंकि बच्चों को ये भी तो टेंसन होगी, कि आइनिक प्रोड़क्ट निकाले किसका, कि अकिसका कि किए किसका तो तो क्या निकालोगे आप कैल्सियम आयन पैंस बंस खांशकर लगी है तो वाइलू जड़ा थोड़ी सेंज कर लो नहीं तो दोनों में एक ही जैसा अंसर आएगा और मैं चाहता हूं कि दोनों में अलग अलग अंसर आए यह जैसे आप इसको को डिफ्रेंसियेट कर आप करूं लेनां बताने जा रहा हूं दोनों के इकवल मिलाय है है तो दोनों को क्या करोगे दोज से डिवाइड में बच्चों ने का सारय है अब इस बात को दोम समझी नहीं काएं तो मैं sujet हो इदर जरा बताओ में यह था में में यह हो दोनों को मिला दिया है हं तो किता हो गया तो भी एमल वायूम चार्ण होगा तो इसलोगा तो कंसेंट्रिसन चींज है है आगा तुमने मेन में डबल कर देना वी और तो वी मिलाया तो तो कंसंट्रेशन आदा हो गया नहीं तो जितना वायलूम है उससे डिवाइड करोगे नीचे यदि अलग अलग वायलूम होते तो वी वन प्लस वी टू से डिवाइड करते दोनों में ध्यान लखिएगा बच्चे जल्दी में क्या करते वैलूम से जाएंगे और जब भी दो सलूसन मिला जाएंगे तो वालून बढ़एगा यदो नीचे चुम्त हो जाएगा हो हमेशा ध्यान द्यान नक्ना नीचे डिवीजन किसका लगाना है तो डोनों के कंसंट्रेशन में टोटल वैलूम से डिवीजन लगा देना है बस सिंपल सी बात है अब इसको करो तो जब इसको करोगे तो 10 की पावर माइनस 8 divided by 2 10 की पावर माइनस 8 divided by 4 तो यह आ गया 16 अब इससे एक बात तो तुम समझ गये हो कि KSP की बैलू जादा है आनिक प्रोडक्स कंफर्म है कि नहीं बात और यह दिक KSP की बैलू जादा है तो इसका उनला प्रेसिपिटेट डर्स नौट कॉंट प्रेसिपिटेट फॉर्म नहीं होगा इसका सी एफ कि यह एसपी की वैलू 10 की पावर माइनस सोल आ रही है अवो 10 की पावर माइनस 14 है तो वह वैलू बहुत बढ़ी है ठीक है कि नहीं प्रेसिपिटेट फार्म नहीं होता अच्छा यही कोश्यन यहां लगाओ अब हमने फिल लगाया कैसे लिखा कंसंट्रेशन ओफ कैल्सियम आयन कंसंट्रेशन ओफ फ्लोराइड आयन का स्कॉर है ठीक है कि नहीं ऐसे अब वैलू डालो तो इसकी वैलू कितनी है 10 की पावर माइनस 8 डिवाइड़ बाई 2 क्यों वैलूम डबल हो जाएगा ना इक्वाल मिला रहा हो नहीं तो टोटल वैलूम से डिवाइड करना बार बार बोलना ध्यान कना गलती यहां पर बच्चों से होता है यह कितना है 10 की पावर माइनस वन डिवाइड़ राइड़ बाई 2 कि अब बताओ बच्चों क्या हुआ है टैन की पावर 8 divided by 8 तो यहां पर क्या यह के एसपी ज्यादा है आइनिक प्रोड़क्ट कम है तो इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब हुआ प्रेसिपिटेट ओफ क्यों कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि आपने के एसपी से ज्यादा डाल दोगे तो प्रेसिपिटेट जरूर आएगा क्यों के एसपी लास्ट बॉर्डर पॉइंट है जहां पर चीज प्रेसिपिटेट आएगा तो ऐसा कोश्चन पूछा जाता है कभी ये फॉर्म देगा तो आपको क्या है बस आयनिक प्रोड़कर निकाल के एसपी का निकालते हैं इसका इस इंक प्रोड़क्ती निकालते समय बस बात तृविजन लगेगा तो मैं के वैदूबिचन कर दिवीजन लगेगा अब आजाओ selective precipitation पर यह है क्या बताता हूं पहले तो समझाता हूं कि यह है क्या देखो हमारे पास यह solution है ठीक है ना प्यारे बेख्चों कि यह मिक्स्चर है इसमें क्या-क्या है मैंने का 0.1 molar न a.1 molar न बी आ और इसमें उपर से डाला जा रहा है एक्सेज में और हमेशा एक्सेज में डाला जाता है जो चीज उपर से डाली जाते है एक्सेज में डाला जा रहा है एक्सेज में डाला जा रहा है एक्सेज जब डाला जाएगा तो एजी आयन इससे रियक्शन करेगा और क्या बना लेगा एजी सील का प्रेसिपिटेट एजी आयन इससे भी रियक्शन करेगा क्या बनाएगा एजी बी आर का प्रेसिपिटेट एजी आयन इससे भी रियक्शन करेगा क्या बनाएगा एजी आई का प्रेसिपिटेट किसी कर जरए बताओ सबसे पहले किसका प्रेसिपृटेट आएगा इसमें यही सबसे पहले किसका आएगा तो कैसे हमें एद आब अच्छे से नोड तुनिये अधर था था कांसेट सुने कि कॉइंट नमबर वन नोट नमबर बन यादि साल्ड का आयन के नमबर सेम है लिए यादि नमबर ओफ आयन इन इस सौल वो और सेम है देखो यदि number of iron in each side सभी आइनों के नंबर सेम है जैसे देखो सेम है ना वन रेस्यों वन रेस्यों वन वन बेस्यों तो बस कुछ नहीं करना है सबसे पहले precipitate कौन फार्म करेगा जिसका के एस पी सबसे स्मॉल होगा its smallest की के एस जिसका के एस पी सबसे चोटा होगा वह सबसे पहले होगा क्यों के चोटा होने का मतलब उसकी सौलविल्टी सबसे कम है लास्ट में कौन करेगा आं अब यार इतना तो समझी गय होगे उल्टा होता जिसका के एस पी सबसे वड़ा होगा है कि नहीं मैक्समम केस्पी वैलू मैक्समम केस्पी वैलू जिसकी केस्पी वैलू सबसे ज़्यादा होगा बात क्लियर होगे एक कॉंसेप्ट के लिए है अब दूसरा समझो अब मान लो नंबर आफ आयन सेम नहीं है नंबर आफ आयन्स इन इच सॉर्ट डिफरेंट है तब कैसे करें करें तब कैसे करें तब क्या करोगे सॉल्विल्टी निकालोगे किस मैथट से किस मैथट से इस मैथट से एक में रुप जाओ मन एम एन एम समझ गया होगे मैंने अभी पीछे पढ़ाया था इस से जिसकी सॉल्विल्टी सबसे कम होगी वह केस्पी सबसे पहले फॉर्म करेंगा प्रेसिपिटेट पहले किसका आएगा फर्स्ट प्रेसिपिटेट फॉर्म मिनिममम सॉल्विल्टी वाला सॉल्ट जिसकी सॉल्विल्टी सबसे कमाएगी उसका प्रेसिपिटेट सबसे पहले फॉर्म होगा बस यही दो बाते पूछी जाती है या तो ऊपर वाला केस आता है या बच्चों याला केस आता है इन्हीं दो में से कोई एक केस आता है और कोई भी केस पेपर में नहीं आता है अब दोनों में से कोई भी केस आ जाए यह केस आ गया तो बीना देखे ही कर देना यह केस आ गया तो यह पुराना कोशन हो गया प तुम पीछे निकाल क्या हो भाई निकालना तो आता ही है इस फार्मूले से बात खतम हो जाएगी ठीक है है और इसी को कहते हैं सेलेक्टिव प्रेसिपिटीशन कांसप्ट याद है फूद पढ़ो कोश्चन पर चलो बच्चो सारे कॉंसेट पढ़ा दिया है अक्तिधा कोश्चन पर आजाओ कं सेंट्रेशन आप सिल्वर ढ rozum in the saturated सलूसमम आप ची तू सी टूबॉवेशन इतना है को अलुटी प्रो दटाय निकाल गों इन इफ इल्वर के नीचे कितना लिखा है लो दो कि पावर दो गुचले को नीचे कि तह डिखा ए मन 1 की पावर 1, solvity 2 plus 1, तो कितना आ गया? value डाल दो, solvity की value कितनी दी है? concentration of silver iron, जो silver iron का concentration होगा, वही तो solvity होगी. ओ, concentration of silver iron दिया है न, silver iron का आधा. question में घुमार आए, देखो ये, solvity S की value इतनी आएगी, क्यों? देखो, गौर से जारा समझना, बच्चों. silver oxylate है, कैसे break होगा? ऐसे break होगा. होगा की नहीं? बच्चों ने का नहीं, ऐसे नहीं break होगा, यहाँ पर प्लस वन आना है, मैंने का बिल्कुल सही. अब बपाओ, यदि solvity S है, 00, तो 0, 2S, S. इसका मक्लब यदि silver iron का concentration दे रहा है, तो 2S की value दे रहा है, तो S की value क्या होगी? इसकी आधी होगी न. बाइ, वो कहा रहा है, silver iron का concentration इतना है, concentration of silver iron in a saturated solution of AG2, बदब silver oxalate is, तो silver iron का concentration इतना दे रहा है, तो हमारे साथ से silver iron का concentration कितना है? 2S, और उसके साथ सिल्वर iron का concentration कितना है? 2.2 into 10 की power minus 4, तो S की जिगाय रखने के लिए क्लिए क्या करोगे? 2 से divide करके रखोगे न, क्योंकि ये 2S की value है, बस solve कर दो, यहाँ क्यूब लगा है, तो आप समझ गए कितना आना है? 1.1 into 10 की power minus 11 आ गया है, देखो कहीं दिया है, बच्चों ने का यार सर नहीं दिया है, एक बार देख लो कहीं calculation mistake, 2 की power 2, 2 कहां से आया, अच्छा, silver की power 2, ऑफजिलेट की power 1, 2 plus 1, ठीक है, अच्छा बच्चों हाँ, गलती समझ के कहा हूँ, यार यह multiply होंगे, मैंने किये ही नहीं, यह आठ हुआ, आठ से कट गया, दो आ गया, और इन पर क्यूब कौन लगाएगा, यह भी तो तीन बार लिखे जाएंगे, है कि नहीं, यह तो हो गया बारा, तो यहां से क्या आया, 1.1, अब इनको multiply भी तो कोई करेगा, तो answer क्या आएगा, जितना मैं समझ पा रहा हूँ, दो दूनी चार, और चार, तो यह वाला आएगा, यह वाला आएगा, कर लोगे यार, कि मुझे करना पड़ेगा, हतियार निकालना पड़ेगा, अभी तक नहीं निकाला है, अब लास्ट में हतियार निकलवाओगे, हां, निकलाओ भाई, नहीं तो बच्चे कहेंगे, साल नहीं किया, करो भाई, 1.1, multiply, 2.2, multiply, 2.2, बरावर, 5.3, 5.3 into 10 की पावर, minus 12, answer आगे, next, वे, चाद दो हो गए, एक मिएट, हां, अब इसको पढ़ो, यार दोस्त, जल्दी से, the solubility of AGCL, bis solubility product, 1 into 10 की पावर, minus 10, in 0.1 molar, NACL solution, अब जरह गौर से देखो, किसमे solubility पूछी जा रही है, NACL में, common iron लगा की नहीं, यह देखो, इस्तफाद की बात है, यही question मैंने कराई दिया है, solubility of AGCL, bis solubility product, 1.1 into 10 की पावर, minus 10, in 0.1 molar, NACL, अब जिसको कुछ नहीं आता है, उसके लिए मैंने बताया था, क्या लिख दोगे, ksp upon common iron concentration, तो लिख दो भाईया, sorry, मैंने का था, आपके में इतना टब कोश नहीं आता है, आप direct कर देना, आप cancer आ जाएगा, यह देखे, तो 1.6 into 10 raised की पावर, minus 9, answer आगया, ठीक है, next, इसको प्रड़ो यार, the ksp of silver chromate, silver chloride, silver bromide, silver iodide are respectively this this this, which one of the following salt will precipitate last in, agno3 solution is added to the solution containing equal mole of nacl, nabr, naai और na2 co3, अब वो सबसे last में precipitate कौन बनाएगा, यह पूछ रहा है, सबसे last में कौन बनाएगा, जिसका ksp सबसे ज़्यादा होगा, सबसे ज़्यादा ksp किसका दिया है, इसका दिया है ksp सबसे ज़्यादा, है, बस यही बनाएगा, बच्चों ने का सर, आयन तो अलग अलग है, आयन बढ़ने से solubility और बढ़ती है, आयन बढ़ने से solubility बढ़ती है, एक तो ksp सबसे ज़्यादा दिया है, उपर से आयन ज़्यादा है, तो सबसे लाश्ट में ksp कौन बनाएगा, जिसका ksp सबसे बढ़ा होता है, सबसे बढ़ा ksp कौन है, तो किसीने का सर, agcl का है, मगर agcl से ज़्यादा इसकी value आएगी, क्यों? क्योंकि इसमें power 3 है, वैसे मैं निकाल देता हूँ, इतनी बात तो हम लोग समझ गए ना, कि या तो agcl बनाएगा, या यह बनाएगा, पहले यह बताओ, इतनी बात clear है, भाई, इन्हीं दोनों के ज़्यादा है, इनके तो सबसे कम है, इन तीनों में तो compare आराम से हो सकता है, इन तीनों में तो compare आराम से हो सकता है, वन ratio 1 के हैं, और वन ratio 1 में सबसे ज़्यादा KSP किसका है, agcl का, 1.8 into 10 raise की power minus 10, तो इसका मतलब इन दोनों से पहले तो यह बनाएगा, मतलब इसका सबसे last बनेगा, इन तीनों का compare करें, अब इन आपके लिए मैं solubility निकाल की कर दे रहा हूँ, 1 की power 1, 1 की power 1, 1 plus 1, तो कितना आया, s2, तो बैटा, इसकी solubility कितनी आएगी, s equal to under root KSP, under root KSP कितना है, 10 की power minus 10, इसका मतलब solubility कितनी आए, 10 की power minus 5, अब इसको आओ, इसका KSP लिखो, 2 की power 2, 1 की power 1, 2 plus 1, 4 s3, s equal to कितना है, root 3 है, KSP कितना लिखा है, 3, root कितना है, 3, KSP कितना लिखा है, 1.1 into 10 की power 12 divided by 4, अब आप इतना तो समझ गया है, कि 10 की power minus 4 में आएगा, क्यों, root 3 है, अब root 3 है, तो उपर की value 10 की power minus 4 में आएगी, हाना, और ये 1.1 है, तो मेरे ही साथ से ये value ज़्यादा बढ़ी आएगी, और ये value बढ़ी आएगी, तो जिसका solubility ज़्यादा होगी, उसका precipitate last form होगा, ये देखो दिया है, मैंने, concept ये लिखा है, तुमारे सामने ही लिखके दिया है, ये देखो, इसकी solubility कम होगी, लास्ट किसका form होगा, जिसकी solubility ज़्यादा होगी, simple सा, common सा, बस मैंने यही concept लगा दिया है, ठीक, solubility, next आजाओ, pH of a saturated solution of, B, A, OH का whole twice is 12, what is the value of solubility product, अब देखो यार, इसकी solubility product पूछ रहा है, इसकी solubility product कैसे निकलेगी, 2 की power 2, 1 की power 1, plus 2 plus 1, सही है कि नहीं? तो यह आगया, 4S क्यों, बस S की value मिल जाए, खेल खतम है, तो जर बताना, barium hydroxide कैसे break होगा? बच्चों ने का सर यार, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ऐसे break होता है, तो मैंने का जर बताना, इसकी solubility S, 0, 0, 0, 0, 0, S, 2S, तो मेरे इसाब से OHN का concentration कितना है, 2S है, और प्यारे बच्चों उनके इसाब से कितना है, 10 की power 2, कैसे? कैसे? देखो, pH दिया है, यदि pH 12 है, तो pH कितना होगा? 2, और OHN कंसंट्रेशन क्या होता है? 10 की power minus pH, और यह सब बाते पीछे अभी पढ़ा क्या है? तो OHN कंसंट्रेशन 10 की power minus 2 आया है, और हमारी साब से OHN कंसंट्रेशन कितना है? 2S, बराबर होगा, तो S की value कितनी आ गई? 10 की power minus 2 divided by 2 का cube, 10 की power minus 6 divided by 2, अब यह देख लो, तो यह कितना आ जाएगा? 5 into 10 raised की power 7, बात समथ के कैसे किया? नेक्स्ट, इसको देख लो, यार क्या कहना चाहता है? The solubility product of springly, soluble salt, AX2 is इतना, its solubility is, solubility निकाल लोगे? कैसे? यह homework में मैं दे दे रहा हूँ, क्योंकि बिल्कुल सिंपल है, डिरेक्ट लिख दूँ, 2 की power 2, 4, और दोनों का sum 3, अब KSP दिया है, सिर्व यार, रूड ही तो लेना है, तो रूड तो लही ले लोगे, हाना? क्यूब रूड लेना है, 4 से डिवाइड कर दिया, कितना आ गया? आठ इंटू 10 की power minus 12, यह point इसको यहाँ pass कर दिया, point को, अब यह तुम समझ गया होगे, 8 का cube 2 होता है, 12 का cube 4 होता है, यह देखो, यह सब समझ तो पा रहा हो ना, मैस तो समझी रहा होगे, basic मैस है, बच्चो वानी, हमसे ज़्यादा जानते हो, the solubility product of AGI at 25 degree centigrade is this, the solubility of AGI in 10 की power minus 4 normal solution of AGI, देखो common iron लगा, किस solution में solubility पूछ रहा है, किस solution में पूछ रहा है, चेक करके देखो, 10 की power minus 4 normal KI में, तो बस निकाल दीजिए, चाहो तो आप उस फार्मूले से भी निकाल सकते हो, जो मैंने पढ़ाया था, अरे यार, क्या पढ़ाया था, केस पी अपन, कंसंट्रेशन ओफ, कॉमन आया, केस पी कितना है, कंसंट्रेशन ओफ, कॉमन आया, कितना है, देख लो, 1 इंटू 10 देश्टी पावर, 12, एए, कॉमन आयल वाला कोश्चन तो दो मिनिट पे हो जाएगा, तुम्हारे यहां जो आता है, वो सब इस से हो जाएंगे, इस फार्मूले से, अब कोई रहे गया है, आयार रहे गया है, इसको भी खल लो यार, Solubility of MX2 type electrolyte is this, find out the KSP, अब KSP डारेक्ट निकाल दोगे, कितना हैगा, डारेक्ट लिखना सीख गया न, यार सीख गया होगे, इतने दिनों में, इतने दिनों में मतलब इतने घंटों में, कित्ती देर से पढ़ा रहा हूँ, है, यह देखो, प्यारे बच्चो, समझ पाए कैसे किया, आरे भया, Solubility दी है, और KSP पूछ रहा है, और पावर कितनी है, देखो, यहाँ दो है, तो दो का दो, दो का दो, इसक्वाइर चार, और पावर तीन है, तो यही आए, यह तो समझे न, कैसे लिखा, अब यहार, बस कुछ मच करो, देख लो, मैच करा लो, कौन सांसर सही है, अब मैच हमी को कराना पड़ेगा है, 125 इंटू 10 की पावर, माइनस पंद्रा, तो 125 इंटू 5, 4, 500 होता है, तो 5 इंटू 10 की पावर, माइनस 13, देखो भईया, कहां लिखा है, यह लिखा है, दोस्त, ठीक है, तो समझे रहो कैसे कोश्चन है, बस ऐसे कोश्चन करती चले जाए, अब आप सोचो, आइनिक एक्लूब्रियम कितना मैंने रिकॉर्ड किया, या कितनी देर से चला है, कि जब मैंने चैप्टर स्टार्ट किया था, रिकॉर्ड करना, तब आपके पेपर की डेट नहीं आई थी, नीट के पेपर, अब जब खतम करने जा रहा हूं, तो आ गई है, 12 सितंबर, अब समझ जाओ, यदि डेट आ गई है, तो अब जाग जाओ, एक बार फिर अपना जोज, पूरा, एक साथ लगा दो, ध्यान लखिए, ये तीन महने, दो महने, क्या चला है, जुलाई, जुलाई, अगस सितंबर, ओ माई गॉड, दो महने है, और दो महने के आसपास है, या उटसे भी कम है, मतलब ये 50 दिन, आपकी पूरी जिंदगी को बदल सकते हैं, अब तुम्हें डेसाइड करना है, कि पूरी जिंदगी महनत करना है, पूरी जिंदगी बिना फ्यूचर के जीना है, या 50 दिनों में अपना फ्यूचर बहुत ही लगभग खतम है क्या वचाए एलक्ट्रो कमिष्टी अटॉमिक इस्टेक्चर सर्पिस मतलब लगभग खतम है फिजिकल कमिष्टी खतम कर रखी है आपका काम है पूरी जान लगा के कोश्चनों को खूब करना जितना करपाऊ कि किसी तरह सारे सब्जेट को रतो आर पचास दिनों में उस लेबल को एकिव करो जिससे तुम सटेक्ट्ट रहने के कि रहा जाएं घंते परना यह तुम जानू और है ये तुम दहने भुट्री तुम्हारी यह तुमारी सुबर पढ़ने में अच्छा फिल करती है रात में कि भूब उखने में सबसे जब बघॉड़ना सबसे अच्छा होता है इसका मतलब केंट decesam के दीडिवल नहीं बनाके देंगे मैं सब्जेक्ट का सकते कि देखो क्या चीझ पढ़ने क्या है तुम्हारे पढ़ने का नहीं बना सकते हैं और यदि हम बना रहे हैं तो इसकी क्यों घब्रस तरहुया है हमें क्या पता तुम्हारा नेचर कैसा है तुम्हारा मन सबसे जацию कब पर संतोर होता है यह तो तुम जानते हो इसलिए द्यान नको अफ वाओं में मज्दियो अपनी अकल लगा खुद पर जरा जहांको काबिल हो तुम टाइंटेबल भी बना सकते हो सब्रेक्ड भी हो सकते हो को थागurat बमेंदर को क्या आई और तुम तेबल कर सकते हैं को आनदर सकते कैसे प्ढड़ने यह मैं बताओ फिजिक्स कैसे पढ़नी हो अलग सर्वताओं। करोगे और सलेक्षन भी civilized करोगे हम नहीं हम तुम्हें aja नहीं करा सकते हैं तुम महनत का तो ध्यान लगा दो फिर उठो जोस में और एक बार फिर यान लगा कि खेल लो फिर जो होगा देखा जाएगा उसमें कोई दिक्कत नहीं है कम से कम यह तो हमाई पास नहीं रहेगा कि हमने जान नहीं लगाई इस चीज का पस्तावा तो जिंदिकी बर नहीं देंगे क्यार थोड़ी और जान लगा देते तो आज डॉक्टर होते हैं ऐसा कुछ नहीं रहेगा तुम्हें यह पता रहेगा मैंने दोखो पूरी जान लगाई तो दिक्कत नहीं है कि अपना बेस्ट अफर्ड दिया था इसलिए बेस्ट अफर्ड दे रहे हैं ठीक है पानी पी पीके मैं पढ़ा रहा हूं बाकी टीचर तो ऑनलाइन पढ़ाते हैं उनको त तो खुब जीनिताल नागा के पढ़ाई करिए ठीक है नेस्ट क्लास में फिल्म लेंगे तब तक के लिए इतना ही कहेंगे और जिन बच्चों ने अभी तक लेक्चर नहीं देखे हैं ठीक है वह अब जगे हैं तो वन सॉट वीडियो पढ़े हैं हर चैप्टर के वन सॉट वीडियो और अराम से उनको कम्प्लीट करो तीन से चार गंटे के वीडियो उसमें सब कुछ पढ़ाया है कोई चीछ छोड़ी नहीं है और प्यू आई क्यू लगभक 70% तक प्यू आई क्यू सारे करा दिया है क्लास में ठीक है तो नेक्स्ट क्लास में फिल्म लेंगे और बेस्ट पर फूटर